हाय गाइस, सो मैं अभी ये रिकॉर्ड करने वाला हूँ, लाइव ही है video, but, uh, it's three twenty five A M right now, और मुझे पता है कि <clears throat> थ्री ट्वेंटी फाइव पे आप लोग सब लोग सो रहे होंगे, लेकिन आ, क्या है कि रात को लाइट, आपकी लाइट तो सही चल रही है, फिर उजाला क्यों नहीं हो रहा? सब सही है। हाँ, क्योंकि आपका क्या होता है ना कि रात में Electricity यहाँ पे कंटिन्यू आती है और दोपहर में आपको पता है Electricity, अ, कट बहुत ज़्यादा होता है यहाँ, इस वजह से मैंने चूज़ किया कि रा-, रात में ही रिकॉर्ड करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आज इसको कंप्लीट करें हम, ठीक है। और बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, I know questions मैंने ज़्यादा ले रखे हैं और शॉर्ट थियरी है, आपको दोनों में ही बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। एक बार मैं और क्रॉस चेक कर लूँ कि अपनी आवाज़ तो ठीक आ रही है या नहीं आ रही, ठीक है। सो चलो गाइस, सो शुरू करते हैं और बीच-बीच में मैं चेक करता जाऊंगा। तो गाइस कहानी ये है कि हम CurrentElectricity के शॉर्ट थियरी और क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं, इंतज़ार करते रहो कि कब तक कंप्लीट होगा, लेकिन कंप्लीशन का देखो, एक तो हम चार्ज फ्लो के बारे में बात करेंगे, ठीक है, और इंपॉर्टेंट करंट पैरामीटर्स के बारे में बात करेंगे जिनसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। Resistance, dependency and variation with temperature पे हम बात करने वाले हैं, ओके। एंड कलर कोड हमारा एग्जाम ने निकाल दिया है, तो इसलिए कलर कोड पे हम कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि NEET ने निकाल दिया है, ठीक है। और हम बात करेंगे सेल पे, ईएमएफ और इंटरनल रेजिस्टेंस और combination of cells, Kirchhoff laws, KVL और KCL, circuit analysis techniques, combination of resistors, Wheatstone bridge, cube resistors, infinite ladders, thermal effect of current, जिसमें कि हम एनर्जी और पावर के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में? एनर्जी एंड पावर, इसके बारे में बात करेंगे। दूसरी चीज maximum power transfer theorem, concept of power rating, galvanometer to ammeter and voltmeter, और फाइनली मीटर ब्रिज। क्योंकि NEET ने पोटेंशियोमीटर भी निकाल दिया है, इसीलिए मैं डिस्कस नहीं करूंगा पोटेंशियोमीटर के बारे में भी, ठीक है।
सो ना पहला कॉन्सेप्ट आप समझो, इसमें कॉन्सेप्ट ही नहीं बहुत सारी चीजें हैं। चार्ज फ्लो, अब पहली बात तो ये समझो कि अगर चार्ज फ्लो देखना है आपको तो आप एक चीज आप समझो, यहाँ पे हम पहले करंट को डिफाइन कर लेते हैं। जो करंट होता है ना, करंट वो होता है D Q by D T, the rate of flow of charge. इसको बोलेंगे हम क्या, the rate of, rate of flow of charge, rate of flow of charge. ये इंस्टेंटेनियस करंट भी होगा, समझ में आई। फॉर एग्जाम्पल अगर I as a function of time और ये, आ, I as a function of time इस तरह से ये दे रखा है। खैर अगर आपको Q as a function of time दे रखा हो तो आपको इंस्टेंटेनियस करंट निकालने के लिए आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। लेकिन अगर I की एवरेज वैल्यू निकालनी है तो आप सीधा delta Q upon delta T भी कर सकते हैं, या फिर Q net flow, Q net जितना फ्लो होता है और अपॉन बस टाइम, टी टाइम में मान लो क्यू चार्ज फ्लो हो रहा है तो बस ये कर देंगे। अगर आपको मान लो I as a function of time पता है, जैसे यहाँ पे टू साइन फिफ्टी पाई टी पता है, I as a function of time three T square पता है आपको, ठीक है, तो आप कैसे निकाल सकते हैं चार्ज फ्लो अगर नेट निकालना है तो आप इंटीग्रेशन I D T और टी वन से टी टू आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। ये बेसिकली एक और चीज होता है, area under, area under I T graph, area under I T graph, only I T graph दे रखा है तो उसका एरिया अंडर द कर्व निकाल दो और वहाँ से आपको टोटल चार्ज फ्लो पता लग जाएगा, ठीक है। तो ये तो यहाँ से इंपॉर्टेंट बात हो गई। अब आपको इसकी यूनिट की बात बताऊँ तो यूनिट क्या होती है करंट की, करंट की यूनिट आपको पता होना चाहिए एम्पियर होती है, ठीक है, एम्पियर करंट की यूनिट हो जाती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट करंट पैरामीटर्स में आप बहुत ध्यान दें क्योंकि इन पर क्वेश्चन बन जाता है। सबसे पहले हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी की बात करें, ड्रिफ्ट वेलोसिटी को हम डिफाइन करते हैं E into capital E tau upon M, जहाँ पे small E is the charge on electron 1.6 into ten raise to minus nineteen coulomb. Capital E आपका हो जाएगा electric field, tau is the relaxation time और M is the mass of electron, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। आई को हम एन ई ए वी डी से भी डिफाइन करते हैं, जहां पे N is the number of free electrons या नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स या फिर number of energy carriers per unit volume बोला जाता है, ठीक है। ई यहाँ पे वो पता ही है आपको 1.6 point six into ten raise to minus nineteen और A is the area of cross section और V D is the drift velocity. यहाँ पे अगर मैं मान लो कोई आपका रजिस्टर है, रजिस्टर या फिर कोई भी रजिस्टर है, ऑफ कोर्स ही बात है, रजिस्टर है इस तरह से, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, ए है, और यहाँ पे करंट इस तरह से फ्लो होगा आई, समझ में आई। यहाँ पे बैटरी हमने लगा दिया है, अगर मैं यहाँ जीरो वोल्ट बोलता हूँ तो यहाँ पे वी वोल्ट हो जाता है, यहाँ वी वोल्ट हो जाएगा तो यहाँ पे आपका जीरो अब यहाँ से यहाँ तक हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल इलेक्ट्रिक फील्ड होता है इधर की तरफ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर इधर की तरफ होता है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ होने की वजह से इलेक्ट्रॉन इधर ट्रेवल करता है एंटी क्लॉकवाइज, और इलेक्ट्रॉन जब एंटी क्लॉकवाइज ट्रेवल कर रहा है इसका मतलब मेरा पॉजिटिव चार्ज क्लॉकवाइज ट्रेवल करेगा, ये हम मान सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है मोबिलिटी। मोबिलिटी को हम drift velocity divided by E बोल सकते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड, या फिर हम ई ई टाउ अपॉन एम अगर हमने वी डी रख दिया तो यहाँ पे मोबिलिटी का formula E tau upon M भी हो जाएगा। और एक और मोबिलिटी का फॉर्मूला मैंने सेमीकंडक्टर में भी बताया था, खैर सेमीकंडक्टर आएगा उसमें भी बता देंगे, ठीक है। करंट डेंसिटी, जिसको करंट डेंसिटी बोलते हैं, करंट डेंसिटी का फॉर्मूला है J is equal to I by A, current flow per unit cross sectional area, current flow पर, per unit cross sectional area, current flow per unit cross sectional hello area को हम क्या बोलते हैं, जे भी बोल सकते हैं, जो कि करंट डेंसिटी के नाम से जाना जाता है। आई को हम जे डॉट ए वेक्टर भी बोलेंगे, इसको हम ये भी लिख सकते हैं जे ए कॉस थीटा। अब ध्यान दें, अगर आपको कोई पूछता है कि जे वेक्टर क्वांटिटी है, करंट डेंसिटी वेक्टर क्वांटिटी है जिसकी डायरेक्शन करंट की डायरेक्शन में होती है, लेकिन करंट को हम वेक्टर क्वांटिटी नहीं बोलते, करंट को हम स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं भाई, एक और फॉर्मूला आपका आ गया, E is equal to resistivity multiply by J भी बोल सकता हूँ। E is equal to resistivity multiply by क्या बोल सकता हूँ मैं, J भी बोल सकता हूँ, जहां पे रो इज द रेजिस्टिविटी, ठीक है। ये सारी चीजें हैं। करंट डेंसिटी की यूनिट एम्पियर पर मीटर स्क्वायर हो जाएगी। तो ये इससे डिटेल्स आपको समझ में आनी चाहिए। नेक्स्ट हम स्लाइड पे जाते हैं और भी इंपॉर्टेंट चीजें समझते हैं। रेजिस्टेंस को टोटली हम जो डिफाइन करते हैं वो डिफाइन करते हैं small M upon N E square tau, जहां पे ये जो सेगमेंट होता है, ये वाली वैल्यू जो होती है वो रेजिस्टिविटी में आती है, मतलब rho resistivity is equal to हमारी M upon N E square tau हो जाएगी, ठीक है, जो कि बेसिकली ओनली मटेरियल पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है? एक तो मटेरियल पे डिपेंड करती है और भाई टेम्परेचर पे भी डिपेंड करती है, क्योंकि टेम्परेचर अगर इंक्रीज करेंगे तो टाउ की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी, और टाउ की वैल्यू डिक्रीज होगी, और कंडक्टर के केस में एन लगभग चेंज नहीं होता। तो इन केस ऑफ कंडक्टर अगर मैं बात करूं, कंडक्टर के केस में अगर मैं बात करूं तो कंडक्टर में आपकी टेम्परेचर बढ़ाने की वजह से हमारा टाउ क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, इसलिए रेजिस्टिविटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, रेजिस्टिविटी बढ़ जाती है। और सेमीकंडक्टर के केस में, सेमीकंडक्टर के केस में सेमीकंडक्टर के केस में एक काम होता है, टेम्परेचर बढ़ाने पे टाउ में ज़्यादा चेंजेस नहीं आते, लेकिन एन यहाँ पे क्या हो जाता है भाई साहब, एन इंक्रीज हो जाता है, इसलिए रेजिस्टिविटी की वैल्यू क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। ये टेम्परेचर डिपेंडेंसी भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। नाउ अगर मैं सिग्मा डिफाइन करूं कंडक्टिविटी, तो कंडक्टिविटी आपकी कुछ और नहीं होगी, वन अपॉन रो हो जाएगी, ठीक है। यूनिट की बात करें, रेजिस्टेंस क्या होगा फिर, रेजिस्टेंस हम यहां से ये डिफाइन कर सकते हैं, resistance is equal to rho L by A. Resistance हमारा रो एल बाई ए से डिफाइन हो जाएगा, ठीक है भाई। बहुत ध्यान से समझना, इसमें मजाक नहीं है। आर हमारी क्या होगी, रेजिस्टेंस हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ भी होगा और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी होगा। If temperature increases resistance also increases. भाई टेम्परेचर अगर इंक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस हमारा क्या होता है, इंक्रीज होता है कंडक्टर के केस में, क्योंकि वहां पे रेजिस्टिविटी क्या होती है, इंक्रीज होती है, समझे। दूसरी चीज यहाँ पे मैंने बताई दी है आपको, क्योंकि ये ऐसा हिसाब किताब है, इसको मैं एक्सप्लेन ऑलरेडी आपको कर चुका हूँ। For small variation in temperature, अगर स्मॉल वेरिएशन इन टेम्परेचर हमारा, अगर मुझे रेजिस्टेंस देखना है, final resistance is equal to क्या हो जाएगा, resistance initial is multiply by one plus alpha delta T, जहां पे alpha is the thermal coefficient of thermal resistance, coefficient of thermal resistance यहाँ पे अल्फा हो जाएगा। ऐसे ही हमारा rho at T2 temperature is equal to rho at T1 temperature bracket one plus alpha delta T, जहां पे अल्फा क्या है, coefficient of, coefficient of thermal resistance, thermal resistance, thermal resistance, ठीक है। ये सारी चीजें हैं, आपको ये याद रखनी पड़ेंगी। फॉर सेमीकंडक्टर्स कहानी उल्टी हो जाती है, उनको भी मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि भाई सेमीकंडक्टर के लिए टेम्परेचर बढ़ाने पे जो रेजिस्टिविटी होती है वो कम हो जाती है, रेजिस्टेंस कम हो जाता है, समझ गए। और टेम्परेचर इंक्रीज करने पे बेसिकली जो न-, आ, जो क्या कहते हैं, एन, एन क्या होता है, number of free charge carriers का वैल्यू इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। लेकिन ये चीज़ क्या करती है, एन का जो बढ़ना है वो डोमिनेट करता है टाउ के घटने पे, समझ में आ रही है। इसीलिए हम मेनली क्या मानते हैं कि टेम्परेचर बढ़ाने पे सेमीकंडक्टर्स में एन की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ती है, टाउ में ज़्यादा चेंजेस आते नहीं है, तो रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी कम हो जाती है। इस तरह की ये कहानी है। I hope आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि इससे बताने से पहले एक चीज़ ये और देख लीजिए कि मान लो कि यहाँ पे रेजिस्टिविटी है, ये किसके लिए रेजिस्टिविटी है मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ क्योंकि आपको यहाँ पे दिखाई, दिखाई नहीं दे रहा होगा। ये कॉपर के लिए है, कॉपर के लिए, ये कॉपर के लिए है, कॉपर के लिए, समझ में आई? कॉपर का हम रेजिस्टिविटी, यहाँ पे रेजिस्टिविटी ले रहे हैं किसकी, कॉपर की, और किसके versus time, sorry temperature versus हम ग्राफ बना रहे हैं। तो भाई रेजिस्टिविटी इस तरह से इसकी क्या होती है, इंक्रीज होती है, ठीक है। नाउ अगर मैं ये एनसीईआरटी से लिया है मैंने, यहाँ पे देखिए रेजिस्टिविटी अगर मैं बात करूँ किसकी, अगर मुझे रेजिस्टिविटी बात करनी है, अगर आपको पक-, पता हो नाइक्रोम, नाइक्रोम एक्चुअल में किस में यूज होता है, जो बेसिकली बल्ब के फिलामेंट्स वगैरह में यूज होता है। तो नाइक्रोम की रेजिस्टिविटी अगर देखें, रेजिस्टिविटी का मतलब रो, ठीक है, रेजिस्टिविटी देख रहे हैं हम और कुछ नहीं देख रहे, तो रेजिस्टिविटी देखें यहाँ पे रो नाइक्रोम की, तो वो टेम्परेचर के साथ में कांस्टेंट वेरिएशन होता है, उसका टेम्परेचर इंक्रीमेंट कांस्टेंट, अ, इंक्रीमेंट होता है। अगर टेम्परेचर डिपेंडेंसी हम सेमीकंडक्टर के केस में देखना चाहते हैं तो सेमीकंडक्टर की रेजिस्टिविटी टेम्परेचर बढ़ाने के साथ साथ में क्या होती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। इस तरह से कहानी होती है भाई आपकी। यहाँ पे हमने कॉपर के लिए लिया, यहाँ पे हमने किसके लिए लिया, नाइक्रोम के लिए लिया। समझ में आई या नहीं आई? का-, ये लिखा हुआ है आपको मैग्नी-, मैग्नीशियम, अ, एंड, अ, कंस्टेंट, ये एक्चुअल में वो मटेरियल्स हैं जो बेसिकली फिलामेंट में यूज़ होते हैं, बल्ब के फिलामेंट्स में यूज़ होते हैं, वो मटेरियल्स हैं, उनके लिए इस तरह से, सेमीकंडक्टर के लिए इस तरह से, और ये क्या कहते हैं आपका, आ, कॉपर के लिए इस तरह से। तो कोई भी ग्राफ आपको पूछा जा सकता है भाई सेमीकंडक्टर के लिए, कॉपर के लिए, और वो मटेरियल जो कि फिलामेंट्स में यूज होते हैं नाइक्रोम वगैरह, उनके लिए किस तरह से होगा, तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या लिखा हुआ है, ये नाइक्रोम लिखा हुआ है, नाइक्रोम, नाइक्रोम की रेजिस्टिविटी वर्सेस किसमें, टेम्परेचर में, हमने टेम्परेचर किसमें है, केल्विन, उसमें हमने क्या है ग्राफ ड्रॉ किया जो कि लीनियर ग्राफ बनता है, समझे। ये नेक्स्ट, अब हम एक चीज आपको समझाना चाहते हैं, इससे पहले क्या समझाना चाहते हैं वो समझो आप। देखो एक चीज इंपॉर्टेंट चीज उसको समझते हैं। मान लो हमारा रेजिस्टेंस कितना आ गया, रेजिस्टेंस आ गया रो एल बाई ए। इसको बहुत ध्यान से समझें, इसमें कहानी क्या है, कहानी ये है कि मान लो आपका ये आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, ठीक है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपका ये हो गया, और इसकी जो लेंथ हो गई वो लेंथ ये हो गई। अब मुझे एक बात बताओ कि area of cross section multiply by length, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका वॉल्यूम, ये हो जाएगा आपका वॉल्यूम हो जाएगा। समझ में आ रही है? एक बार मुझे मोबाइल को वो कर दूं, साइलेंट पे डाल देता हूं, ठीक है। हाँ भाई, तो हमारा, हम क्या कह रहे थे आपसे, एक बार और क्रॉस चेक कर लूं कि हमारा रिकॉर्डिंग लाइव सही तो चल रहा। हाँ, तो देखिए कहानी क्या है, कहानी को समझें बहुत ध्यान से कि यहाँ पे वॉल्यूम हो जाएगा। अगर मैं वायर को स्ट्रेच करता हूँ या कंप्रेस करता हूँ, अगर मैं वायर को स्ट्रेच करता हूँ, स्ट्रेच, स्ट्रेच कर देता हूं, मतलब खींच देता हूं, खींच देता हूं, खींच देता हूं। अगर मैं खींच दूंगा तो उसकी लेंथ तो इंक्रीज हो जाएगी, लेकिन एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन वॉल्यूम क्या रहेगा मटेरियल का, वॉल्यूम मटेरियल का सेम रहेगा, वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आएगा। तो भाई ऐसे केसेस में देखो दो चीजें हो सकती हैं कि आर को हम दो टर्म्स में लिख सकते हैं, रो एल बाई ए। ए को मैं लिख रहा हूं यहां से, यहां से देखो ए को मैं क्या लिख रहा हूं, ए को लिख रहा हूं मैं वी बाय एल। तो यहां से ये वैल्यू आ जाएगी rho L square divided by V. अब मैं अगर खींचातानी कर रहा हूं, खींच रहा हूं, वायर की लेंथ इंक्रीज कर रहा हूं, या फिर, अ, कंप्रेस करके उस वायर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ा दिया और लेंथ कम कर दिया, तो यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा और रेजिस्टिविटी कांस्टेंट रहेगी क्योंकि मटेरियल सेम है। तो यहाँ पे मैं सीधा बोल सकता हूँ कि आर जो होगा वो directly proportional to L square हो जाएगा उस केस में। समझ में आई? अगर R, uh, directly proportional to L square हो जाएगा तो delta R upon R is equal to मैं लिख सकता हूँ आपका two into delta L upon L. तो अपन ये भी लिख सकते हैं भाई delta R upon R is equal to multiply by, multiply by hundred is equal to two into delta L upon L into hundred. यहां से ये क्या चीज है, this is the percentage change, percentage change in resistor, percentage change in resistor, ठीक है। और ये क्या है, ये है two into percentage change, percentage change in length. समझ में आई? लेंथ। आपको एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को यहाँ पे देखने की फिर जरूरत नहीं है, अगर आपको ये पता लग गया वायर की खींचातानी के बाद ये सब कुछ हो रहा है तो ठीक है। ये सारी चीजें मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई आपको मसला होगा। आपको समझ में आ रही है ये बात, ठीक है, ये वाली बात समझ में आ रही है। एक बार मैं चेक कर लूं भाई, सब दिख तो सही रहा है, एकदम सही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब ये देखो, ये तो एक फॉर्मूला बन गया आपका, ठीक है। अब दूसरी चीज, तो इसका मतलब यहाँ पे लेंथ बढ़ाने पर रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। और किस परसेंटेज के हिसाब से बढ़ेगी वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। नाउ नेक्स्ट केस होगा इसका, उसको और समझें कि भाई ऐसा अगर रेजिस्टेंस को हम एक और तरीके से लिखा जा सकता है। रेजिस्टेंस होता है आपका रो एल बाई ए। अगर आपको एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन या फिर रेडियस में अगर कोई वायर की रेडियस में कोई चेंजेस दे रखे हैं तो उस हिसाब से कैसे लिखेंगे, रो इंटू एल, एल को हम क्या लिख सकते हैं, एल को यहां से वी बाई ए लिख सकते हैं, वी बाई ए लिखेंगे और वी बाई ए लिखेंगे तो एक ए नीचे है तो ये हो जाएगा, आ, rho, आ, rho V upon A square. यहां से हम क्या बोलेंगे, यहां से हम सीधा एंड सीधा क्या बोल सकते हैं, ये देखो यहाँ से हम सीधा बोलेंगे भाई आर की value inversely proportional to A square होगी, और यहाँ से हम अगर लिखना चाहें delta R upon R into hundred तो इज इक्वल टू हो जाएगा minus two into delta A upon A into hundred. मतलब ये है कि यहाँ पे एक चीज बोलेंगे कि अगर मैंने एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को इंक्रीज किया तो रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। माइनस साइन ये शो कर रहा है, और इसको लिख सकते हैं percentage change, percentage change in resistor, resistance, percentage change in resistance, resistance is equal to minus two into percentage change in area of cross section, area of cross section, ठीक है, ये लिख सकते हैं। दूसरी चीज आप समझने की कोशिश करो कि अगर मैं एरिया को, एरिया पाई आर स्क्वायर भी होता है, अगर वायर क्या है, वायर आपका अगर सिलेंड्रिकल है, वायर आपका अगर सिलेंड्रिकल है, सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल, अगर वायर सिलेंड्रिकल है तो एरिया होगा आपका कितना, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर। तो उस केस में कहानी क्या हो जाएगी, उस केस में बहुत ध्यान से समझना कि जो रेजिस्टेंस होगा वो inversely proportional to one upon R raise to four होगा, ठीक है, one upon R raise to four. यहां से हम क्या लिख सकते हैं, यहां से लिख सकते हैं delta R upon R into hundred is equal to minus four delta small R upon small R into hundred. तो उस केस में हम लिख सकते हैं कि percentage change in resistance capital R is equal to minus four into percentage change in change, percentage change in, uh, radius. समझ में आई? तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट को याद रखेंगे, इस कॉन्सेप्ट से हम बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बनाएँगे। एक बार देख लो विजुअल्स इसके, ये बहुत ही ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है। आई डोंट थिंक सो कि इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम होगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करेंगे हम सेल्स की, ठीक है। हम किसकी बात करने वाले हैं नेक्स्ट, हमारा सेल्स की बात करने वाले हैं नेक्स्ट। आई होप आपको सब कुछ दिखाई दे रहा हो, आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है। चलो भाई अब देखो, दूसरी चीज हम बात करेंगे सेल और ईएमएफ एंड इंटरनल रेजिस्टेंस। देखो क्या होता है, एक जो सेल होता है उसका एक तो ईएमएफ होता है और एक उसका इंटरनल रेजिस्टेंस होता है। अब बात यह है कि इसमें अगर करंट, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है कि उसके बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ करंट फ्लो कर रहा है, तो बैटरी सोर्स की तरह बिहेव कर रही है। किसकी तरह?
सोर्स की तरह बिहेव कर रही है, मतलब ये बैटरी यूज में आप ले रहे हैं, उस टाइम पे जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब ये हुआ कि बैटरी के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है पूरा, जो बैटरी बाहर जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट करती है वो आपकी जनरेट करती है कितनी, प्लस माइनस, यहाँ ये हायर पोटेंशियल ये लोअर पोटेंशियल, मतलब ए का पोटेंशियल माइनस बी का पोटेंशियल आपका जो आता है वो E M F minus I R आता है। मतलब पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू ऐसे केसेस में, पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू ऐसे केसेस में लेस देन ईएमएफ आती है। लेस देन क्या आती है, ईएमएफ आती है, लेस देन ईएमएफ आती है, ठीक है। दूसरे केस में अगर बैटरी लोड की तरह बिहेव कर रही है, बैटरी लोड की तरह बिहेव करने का मतलब जैसे हम बैटरी मोबाइल की चार्ज करते हैं, समझ में आई, जैसे कोई भी बैटरी हमारी चार्ज हो रही है, इन्वर्टर की बैटरी चार्ज हो रही है, जब बैटरी चार्ज होती है तो वो बैटरी लोड की तरह बिहेव करती है, और जब बैटरी लोड की तरह बिहेव करेगी तो कहानी ये होगी कि बैटरी के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ई प्लस आई आर, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू यहाँ पे ग्रेटर देन क्या हो जाएगी, ईएमएफ हो जाएगी। समझ में आ रही है। लेकिन बैटरी क्या है, चार्ज की, आ, चार्ज की, आ, चार्ज हो रही है, बैटरी चार्ज हो रही है, लोड की तरह बिहेव कर रही है। अल्टरनेटिव में देखो ध्यान से, यहाँ पे मान लो ये capital R resistance, external resistance लगा हुआ है, और ये आपकी क्या है, बैटरी है, ये आपकी क्या है भाई, बैटरी है। तो आप बात समझने की कोशिश करें कि हमको ये पता ही है V is equal to I R. अगर नहीं पता तो आप ये ध्यान रख लो कि I R is the, uh, Ohm's law. ये क्या होता है भाई, ये होता है Ohm's Law. Ohm's Law की खास बात क्या होती है कि रेजिस्टेंस की वैल्यू जब कांस्टेंट होती है तभी हम Ohm's Law लगा सकते हैं। और यहाँ पे क्या होगा, V directly proportional to I होगा। और V क्या है बेसिकली, V कुछ और नहीं है, पोटेंशियल डिफरेंस है, potential difference across the resistor. तो मान लो अगर इस रेजिस्टर के अक्रॉस में पोटेंशियल डिफरेंस देखूं तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे अगर पोटेंशियल ए है तो यहाँ भी ए होगा और यहाँ भी कितना होगा, बी होगा। तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो V A minus V B होगा, और V A minus V B की वैल्यू हमें पता है कितनी होती है, V A minus V B. अगर ये बैटरी सोर्स की तरह बिहेव कर रही है तो ई माइनस आई आर होता है। तो इसको V A B is equal to हम इसमें जाने वाला करंट मल्टीप्लाई बाय इसका रेजिस्टेंस लिखेंगे, इसमें जाने वाला करंट मल्टीप्लाई बाय इसका रेजिस्टेंस लिखेंगे। तो यहाँ पे वी ए बी की वैल्यू जैसे ही मैंने E minus I small R रख दिया, तो यहाँ से हमको कैलकुलेट करके जो हमारा वी ए बी मतलब एक्चुअल में जो करंट की वैल्यू आएगी, ये देखो यहाँ पे एक्चुअल में आई की वैल्यू इन्होंने रख दी है E upon R plus R. चलो वो भी करके देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो यहाँ पे देखिए हमने क्या किया है, V A B is equal to I R, यहाँ पे करंट की वैल्यू कितनी कर दी है, करंट इज इक्वल टू जो ई एम एफ है, ई एम एफ कितनी, E upon resistor external plus internal. तो यहाँ पे जैसे ये वैल्यू रखेंगे तो आई की वैल्यू तो E R upon R plus R आएगा। अब देखो दूसरी चीज, अगर मैं वी ए बी को क्या रख दूं, वी ए बी को अगर मैं रख दूं ई माइनस आई आर, V A B E minus I R B तो है। तो यहाँ से जब तुम करंट की वैल्यू निकालोगे, किसकी वैल्यू, करंट की वैल्यू, तो करंट की वैल्यू यहाँ से जब कैलकुलेट करोगे आप तो करंट की वैल्यू वही आएगी, कितनी, E upon capital R plus small R. तो कोई मसले वाली बात नहीं है। ऐसे मान लो कि जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो कुछ और नहीं है, एक बस एक्स्ट्रा रेजिस्टर आ जाता है, उससे कोई और चेंजेस नहीं होते। देखो दूसरा एक और जो थर्ड केस है जो कि इंपॉर्टेंट होगा वो मैं यहाँ करा रहा हूँ कि अगर करंट की वैल्यू जीरो है, अगर करंट की वैल्यू जीरो है मतलब सर्किट में कोई करंट नहीं है, ओपन सर्किट है। ओपन सर्किट क्या है भाई, ओपन सर्किट। ओपन सर्किट के केस में, ओपन सर्किट के केस में जो वी ए बी होगा आपका वो हो जाएगा ई एम एफ के इक्वल, मतलब जितना potential difference across the battery, potential difference across the battery is equal to E M F हो जाएगा, ठीक है। ये इसका थर्ड केस हो गया। आगे बढ़ते हैं अपन, अ कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स की हम थोड़ा बात करते हैं भाई। कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स में सीरीज में कॉम्बिनेशन हो सकता है सेल्स का और पैरेलल में कॉम्बिनेशन हो सकता है सेल्स का। मान लो सीरीज में कॉम्बिनेशन देखना है तो ये ई वन और ये आर वन, इसका, ई टू ई एम एफ और are to इसका क्या है भाई, रजिस्टर, रेजिस्टेंस, इंटरनल रजिस्टर है, ठीक है। और ई थ्री और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, आर थ्री, समझ में आई। तो अब इसको अगर मुझे ई इक्विवेलेंट और आर इक्विवेलेंट में देखना है तो ई इक्विवेलेंट को हम सीधा ये लिख सकते हैं भाई, ये देखो ध्यान से, जो बैटरीज मान लो कि हम इधर की साइड वाले को पॉजिटिव ले रहे हैं, E one plus E two minus E three क्यों किया, क्योंकि इसकी पोलैरिटी क्या है, ऑपोजिट में है। देखो इसका पॉजिटिव इधर है, नेगेटिव इधर है, इसका पॉजिटिव इधर है, नेगेटिव इधर है, लेकिन इसका नेगेटिव इधर है, इसका पॉजिटिव इधर है, दैट इज वाई मैंने इसको माइनस ई थ्री लिया है। आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर इक्विवेलेंट तो तीनों के तीनों सीरीज में जितना करंट, जितना करंट are में जाएगा, जितना आर थ्री में जाएगा उतना ही are to में, उतना ही आर वन में, करंट सेम होगा, इसलिए आर इक्विवेलेंट सीधा सीधा ऐड कर देंगे, समझे। दूसरी चीज पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर बैटरीज लगी हुई हैं, जैसे कि मान लो एक बैटरी ये रही आपकी ई वन और यहाँ पे इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, आर वन, ठीक है। हाँ भाई ये देखो, अब बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करें, ये देखो ई वन इसका आर वन, लेकिन ये मैंने उल्टी लगा दी है, इसका माइनस इधर है प्लस इधर है, इसका प्लस इधर है, इसका माइनस इधर है, ये मैंने उल्टी लगा दी है, उल्टी लगा दी है तो देखो क्या होगा। पहले बात ध्यान से समझो, इसका इक्विवेलेंट निकालना है इक्विवेलेंट, तो उसका फॉर्मूला है E one upon R one. अगर ये सीधी लगी होती, सीधी लगी होती मतलब इसका प्लस इधर, इसका माइनस इधर, इसका भी प्लस इधर होता, इसका माइनस इधर होता, तो फॉर्मूला बनता E one upon R one plus E two upon R two plus E three upon R three अगर तीसरी बैटरी भी होती, और plus E four upon R four upon one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. ऐसे इस तरह से आपका क्या हो जाता, ये इक्विवेलेंट ईएमएफ आता। ध्यान से समझने की कोशिश करो, यहाँ पे यहाँ माइनस प्लस हो सकता है, यहाँ पे माइनस क्यों हुआ, क्योंकि ये बैटरी उल्टी लगी हुई है, दैट इज वाई यहाँ पे माइनस हो गया, लेकिन यहाँ माइनस नहीं होगा, यहाँ पे तो प्लस ही आएगा, नीचे नीचे हर जगह प्लस आएगा, नीचे हर जगह क्या आएगा, प्लस आएगा। और अगर आर इक्विवेलेंट निकालना है तो आर क्या है, पैरेलल में है, तो सीधा one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three and so on, ठीक है। Here we took एज समझना ध्यान से, इस डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव लिया है, दैट इज वाई हमने क्या किया है, इस तरह से कहानी को लिखा है। अगर ऑपोजिट डायरेक्शन को हम पॉजिटिव लेते तो हमारा ये minus E one minus E two ये प्लस ई थ्री हो जाता, और ये क्या हो जाता, ये minus E one upon R one plus E two upon R two हो जाता, अगर हम प्लस वाले को इधर वाले पॉजिटिव टर्मिनल, इधर वाला नेगेटिव टर्मिनल को हम पॉजिटिव मानते तो, ठीक है। ये सारी चीजें हैं। अब इसमें एक और चीज बहुत ध्यान से समझो जो कि मैं समझाना चाहता हूं आपको, कि देखो अगर ऐसा हो जाए सीरीज में ही, सीरीज में ही अगर N equal batteries, N equal cells को अगर मैं सीरीज में लगा दूं, तो उस केस में बहुत ध्यान से समझो, एन इक्वल सेल्स को सीरीज में लगा दूं और ध्यान से समझो सेम डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में लगाए हैं, सेम डायरेक्शन में हमने लगाए हैं, तो आपका ई इक्विवेलेंट जो हो जाएगा, ई इक्विवेलेंट उस केस में हो जाएगा एन इंटू ई, ठीक है। ये जो एन इक्वल सेल्स लगाए हैं उनका ई क्या ईएमएफ और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, आर है, और आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, आर इक्विवेलेंट आपका हो जाएगा एन इंटू आर, ठीक है। अब सीरीज में ही लगा रहे हैं, लेकिन नेक्स्ट केस सीरीज का क्या है कि भाई एन सेल्स हैं, एन सेल्स में से M cells are in opposite polarity, opposite polarity, polarity अगर एन, तो ई इक्विवेलेंट इस केस में क्या होगा, ध्यान से समझें, तो ई इक्विवेलेंट इसका हो जाएगा n minus two M into E और आर इक्विवेलेंट सेम रहेगा कितना, एन आर। ये ध्यान से समझें इन केसेस को, ठीक है। दूसरा एक केस होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन का। पैरेलल का आपको पैरेलल, पैरेलल कॉम्बिनेशन में एन इक्वल सेल्स, इक्वल सेल्स है, ठीक है, और एक का कितना ई एम एफ ई और इंटरनल रेजिस्टेंस आर है, तो सेम डायरेक्शन में ही लगाते हैं इनको जनरली, तो सेम डायरेक्शन में आपने लगा दिए, ये एक ही केस कराऊंगा इसका मैं, तो आपका ई इक्विवेलेंट जो हो जाता है वो एक सेल के ईएमएफ के इक्वल ही हो जाता है, एक सेल के ईएमएफ के इक्वल हो जाता है। और अगर आपको आर इक्विवेलेंट चाहिए तो वो सीधी सीधी बात है, वो आर बाई एन के इक्वल हो जाता है। ये आपको याद रखना है। इसके डायग्राम्स अगर मैं बनाना चाहूँ तो आई डोंट थिंक सो कि किसी को कोई प्रॉब्लम होगी। देखो डायग्राम्स और देख लो इनके। देखो डायग्राम्स में क्या है कि इन जो सेम डायरेक्शन में लगे हैं वो इस तरह से लगे होंगे। देखो ये इसका इंटरनल रजिस्टर, ये इसका इंटरनल रजिस्टर, ये इसका इंटरनल रजिस्टर, तो इस तरह से ऐसे ऐसे करके कितने लगे होंगे, एन सेल्स लगे होंगे, ठीक है। लेकिन डायरेक्शन क्या है सबकी, सेम है, plus minus plus minus plus minus इस तरह से। लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें भाई ये होगा कि मान ले एक ये लगा है और एक ये लगा है और एक ये लगा है अब सोचो एक ऑपोजिट में लगा है, एक कैसे लगा है, ऑपोजिट में लगा है। तो इस तरह से इसमें भी एन टोटल सेल्स होंगे, बट एम, जैसे यहाँ पे टोटल सेल्स चार हैं, उसमें से कितना ऑपोजिट में लगा है, एक ऑपोजिट में लगा है, इसका मतलब ये ऑपोजिट वाला एक और इसको खा जाएगा, तो नेट आपका टू ही आएगा, फोर भले ही है। एन कितना, एन की वैल्यू इसमें कितनी है, एन की वैल्यू चार है, एन की वैल्यू कितनी है चार, लेकिन एक ऑपोजिट में लगा है तो two into M, two into one, तो चार माइनस टू इंटू वन, चार माइनस दो मतलब टू ई इसका ई इक्विवेलेंट आएगा, आएगा अभी, क्योंकि एक ई एक ई को खा जाएगा, बचेंगे कितने, ओनली दो ई बचेंगे। समझ में आई? इस तरह से कहानी है, प्लस माइनस, ये प्लस माइनस, ये प्लस माइनस, बट यहाँ पे माइनस एंड प्लस। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिंपल सा आपका ये है कि भाई एक बैटरी ये रही और एक बैटरी ये रही, और ऐसे ही कितनी बैटरीज लगी हैं भाई, एन बैटरीज लगी हैं, ठीक है, एन सेल्स लगे हैं, एन सेल्स। तो यहाँ पे अगर इनका ई इक्विवेलेंट निकालना है, ध्यान से समझें कि इनका ई आर मतलब ई क्या है, सेम है सबका, आर इंटरनल रेजिस्टेंस भी क्या है सेम, इनका भी ई क्या है, ई सेम है, और आर भी क्या है इनका भाई साहब सेम है, ठीक है, आर भी क्या है सेम है। तो ध्यान रहे, ये भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस पर क्वेश्चन आ सकता है, तो मुझे नहीं लगता किसी को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। नाउ किरचॉफ लॉ, केवीएल और केसीएल को समझते हैं। केवीएल से भी क्वेश्चन आ सकता है, केसीएफ से, केसीएल से भी क्वेश्चन आ सकता है। इसको जंक्शन रूल बोलते हैं, इसको लूप रूल बोलते हैं। देखो ध्यान से समझने की कोशिश करें कि यहाँ पे अगर करंट मान लो कुछ आ रहा है, ध्यान से समझो, करंट इसमें से क्या कर रहा है, एंट्री कर रहा है, यहाँ तक करंट आ रहा है, यहाँ से करंट क्या है, जा रहा है, यहाँ से करंट क्या है, जा रहा है। तो मान लो जाने वाले करंट को नेगेटिव मान लो, आने वाले को पॉजिटिव मान लो, तो दो, सबका सम किसके इक्वल होगा, जीरो, क्योंकि जंक्शन पे कोई चार्ज बन नहीं रहा है, जंक्शन से कोई करंट, करंट जनरेट नहीं हो रहा है, जंक्शन पे नेट करंट क्या होना चाहिए, जीरो। मान लो इधर से चार एम्पियर आ गया, चार एम्पियर में से एक एम्पियर इधर गया और इधर कितना गया, मान लो यहां से आपका फोर एम्पियर आ गया, यहाँ पे फोर एम्पियर में से वन एम्पियर इधर गया और इधर कितना गया, मान लो थ्री एम्पियर। तो देखो क्या लिखेंगे, आने वाले को प्लस ले लिया प्लस फोर, जाने वाले को माइनस ले लिया, जाने वाले को माइनस ले लिया, तो नेट कितना हो गया जीरो। मतलब कहेंगे I towards the junction is taken positive, I junction की तरफ आने वाले करंट को पॉजिटिव ले लो, यहाँ पे अगर आ, लिया है हमने पॉजिटिव तभी ऐसा हमने लिखा है। तो बेसिकली क्या कहेंगे अपन, जंक्शन पे आने वाला करंट नेट या फिर जाने वाला करंट नेट क्या होगा, जीरो। मतलब ये कहने की बात है कि जंक्शन पे नेट करंट क्या होता है, जीरो होता है, जंक्शन से कोई करंट बनता नहीं है और नहीं जंक्शन से जनरेट होता है। केस केवीएल क्या होता है, केवीएल कुछ नहीं होता भाई, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। मान लो ये आपका क्या लगा है, एक सेल लगा है जिसका ईएमएफ कितना है भाई साहब, ई टू है, समझ में आई, और इसका ईएमएफ कितना है भाई साहब, ई वन है। इनके इंटरनल रजिस्टर्स दे नहीं रखे, ये आर वन है, ये are to है। बस आपको इस लूप में एक एरो बनाना है, एक एरो क्लॉकवाइज मान लो बना दिया। अब बस आपको क्या करना है, क्लॉकवाइज एरो की डायरेक्शन में ये मान लो कि मेरा करंट है। अगर करंट की वैल्यू भी क्लॉकवाइज ही है तो देखो जब भी रजिस्टर में करंट की एंट्री होती है उस डायरेक्शन को पॉजिटिव और जहां से करंट निकलता है उस डायरेक्शन को क्या, नेगेटिव। यहां पे भी करंट ऐसे एंटर करेगा इसमें भी, तो यहां प्लस और यहां से निकल रहा है तो नेगेटिव, ठीक है। यहां पे माइनस, यहां पे प्लस, इस तरह से आके इसमें करंट ऐसे एंट्री कर रहा है तो यहां पे प्लस और यहां पे माइनस। रजिस्टर की एक खास बात होती है भाई, रजिस्टर के लिए आपको पॉजिटिव टर्मिनल रजिस्टर का कहाँ होगा या नेगेटिव टर्मिनल कहाँ होगा रजिस्टर में, वो तभी पता लगा सकते हैं आप जब करंट की डायरेक्शन पता हो। अगर करंट की डायरेक्शन नहीं पता तो आप ये पता नहीं लगा सकते रजिस्टर में कि प्लस कहाँ होगा माइनस कहाँ होगा। अगर मैं कहूँ कि करंट इस डायरेक्शन में तो सीधा आप प्लस यहाँ लगा दोगे माइनस यहाँ लगा दोगे। आप बताइए मुझे कि अगर पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस रजिस्टर में बताऊं तो कितना होगा पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस रजिस्टर। अगर उसकी रेजिस्टेंस कितनी है, आर है, तो सीधा आई इंटू आर क्या हो जाएगा, potential difference across the resistor. अगर मैं इधर से इधर मूव करूंगा तो पोटेंशियल में कितना ड्रॉप आएगा, क्योंकि प्लस से माइनस जा रहे हैं तो ड्रॉप कितना आएगा पोटेंशियल में, I R से ड्रॉप आएगा, I R से कम हो जाएगा, I R से माइनस हो जाएगा। अगर यहां पे एक्स है, एक्स अगर पोटेंशियल है इस जगह पे, तो इस जगह पे जो पोटेंशियल लिखा जाएगा वो कितना लिखा जाएगा, एक्स माइनस आई आर लिखा जाएगा। समझ में आई? बैटरी में कोई परवाह है ही नहीं, क्योंकि बैटरी का छोटा टर्मिनल नेगेटिव और बड़ा टर्मिनल पॉजिटिव, तो बैटरी में कोई ऐसा मसला होता नहीं। अगर मुझे लूप में लिखना है, लूप का नाम मैंने दे दिया ए बी सी डी ए, इस लूप में अगर मुझे चलना है तो देखो किस तरह से मैं चलूंगा। यहाँ पे ध्यान से देखो कि मैं यहाँ से चलना शुरू कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखो इधर से इधर गया, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करें मैं कैसे चलने की कोशिश कर रहा हूँ। एक्चुअल में क्या है कि इसको थोड़ा सा अपन ऐसा करते हैं, आ, गलत लिख दी, गलत नहीं है कुछ भी, लेकिन मैं अगर क्लॉकवाइज चलने की कोशिश कर रहा हूँ तो उसको लिखने का एक तरीका है, वो मैं लिख रहा हूँ। अब ध्यान से समझें, पहले इस चीज़ को मैं मिटा देता हूँ जिससे कि कोई प्रॉब्लम ना हो आपको, ठीक है। ये मैं मिटा रहा हूँ आपका, ठीक है। अब देखो इसमें हम अब मिल के लिखते हैं, अब मिल के लिखते हैं, देखो क्या लिख रहे हैं मुझे बताइए। मैं शुरुआत ए से कर रहा हूं तो प्लस से जब माइनस जाऊंगा तो यहां पे पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, आई इंटू आर वन, ठीक है। तो माइनस आई आर वन, समझ में आई? प्लस से माइनस जा रहा हूं तो मुझे माइनस करना पड़ेगा, माइनस आई आर वन. यहाँ पे प्लस से माइनस जाऊंगा, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, आई आर टू, तो यहाँ पे होगा माइनस आई आर टू. और यहाँ पे माइनस से प्लस जा रहा हूं और लेकिन ऐड कितना हो रहा है पोटेंशियल डिफरेंस ई वन, तो प्लस ई वन. और यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया, प्लस से माइनस जा रहा हूं तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना लिखूंगा, आई आर थ्री, तो माइनस आई आर थ्री, ठीक है। और यहाँ पे माइनस से मैं प्लस जा रहा हूँ, माइनस से प्लस जा रहा हूँ, समझना मैं मेरी बात, माइनस से कहाँ जा रहा हूँ, प्लस जा रहा हूँ, तो माइनस से प्लस गया तो कितना हो गया यहाँ पे प्लस ई टू।
अब ध्यान से समझो, हम शुरू कहाँ से किए थे, यहाँ पे शुरू किए थे, तो मान लो यहाँ का पोटेंशियल था जीरो वोल्ट, तो बेसिकली पहले लिखा जाएगा जीरो वोल्ट, प्लस फिर माइनस आई आर वन, प्लस, फिर माइनस आई आर टू, फिर प्लस ई वन, और इस तरह से minus I R three plus E two, और फिर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, कहाँ पहुँच गए, फिर से जीरो पे पहुँच गए, इसके इज इक्वल टू जीरो। तो इस तरह से यहाँ पे करंट की वैल्यू निकाली जाती है। यहाँ पे करंट की वैल्यू आ जाएगी I is equal to E one plus E two upon R one plus R two plus R three. इस तरह से हमारा किरचॉफ वोल्टेज लॉ लगता है। इसमें जो होता है, ध्यान से समझो, अगर कोई पूछे कि केसीएल किस पे बेस्ड है, जो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है आपको, KCL is based on charge conservation, KCL is based on charge conservation, charge conservation, ठीक है। और अगर आपको कोई पूछता है कि केवीएल किस पे बेस्ड है, तो केवीएल को आप बोलेंगे it is based on, it is based on energy, energy, energy conservation, energy conservation. ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है एग्जाम में कि भाई साहब KCL is based on charge conservation but KVL is based on energy conservation. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रहे। आगे बढ़ते हैं, सर्किट एनालिसिस मोर टेक्निक्स, अब इनको समझने की कोशिश करते हैं भाई साहब। अब देखो क्या है, यहाँ पे क्या है कि आई जो ये होगा, यहाँ पे बैटरी लगी हुई है, ये आर वन है, ये आर टू है, यहाँ पे ये प्लस है, क्योंकि करंट अगर मैंने क्लॉकवाइज मान लिया, इसका मतलब क्लियर है कि यहाँ पे प्लस लगाएँगे, यहाँ माइनस, क्योंकि करंट की एंट्री इसमें ऐसे है, इसमें भी यहाँ पे करंट की एंट्री ऐसे है, तो इस तरह से समझ में आई। अब देखो ध्यान से समझने की कोशिश करो क्या हो रहा है। यहाँ पे जो बात होगी वहाँ पे बात यह है कि करंट की वैल्यू क्या रहेगी, करंट की वैल्यू दोनों में सेम रहेगी क्योंकि दोनों सीरीज कॉम्बिनेशन में है। ध्यान से समझने की कोशिश करें, ठीक है। अगर मुझे करंट निकालना है तो करंट मैं सीधा निकालूँगा, इनका आर इक्विवेलेंट मुझे आना चाहिए, जिसको मैं सिखाऊँगा अभी चल के, V upon R one plus R two, समझ में आई, ये करंट की वैल्यू आ जाएगी। अगर मुझे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है भाई इसके अक्रॉस, किसके अक्रॉस निकालना है, आर वन के अक्रॉस, तो आर वन के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस वी वन कितना हो जाएगा, वी वन हो जाएगा करंट इंटू आर वन, ठीक है। और करंट की वैल्यू आ गई V upon R one plus R two, इसलिए क्या करेंगे सीधा आपका V upon R one plus R two into R one. ऐसे ही वी टू अगर मुझे निकालना है तो वी टू हो जाएगा करंट इंटू आर टू, तो इस तरह से ये V upon R one plus R two into R two इस तरह से आ गया। दूसरी चीज इसमें बहुत ध्यान देने की बात यह है कि भाई साहब यहाँ पे आई क्या होगा, सीरीज कॉम्बिनेशन में इक्वल होगा, मतलब सेम होगा रजिस्टर्स में, और V directly proportional to R होगा, मतलब जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा इनके अक्रॉस, मतलब आर वन के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस और आर टू के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, ये सीधा का सीधा किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। किसके अक्रॉस, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा? इनके रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। जब यहाँ पे अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगे हुए हैं, पैरेलल का मतलब होता है इन दोनों रेजिस्टर्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों के अक्रॉस क्या है, सेम है। यहाँ पे जो करंट की वैल्यू होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होती है, वन अपॉन आर, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होती है, आर। यहाँ पे करंट का डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से चलता है, अगर कोई पूछे तो डायरेक्टली आप निकाल सकते हैं कि मान लो आई नेट करंट है आपका, नेट करंट अगर आई है और ये आर वन है, ये are to है, तो सिंपली आपको क्या करना है, अगर इसमें आर वन में जाने वाला करंट निकालना है तो I R two upon R one plus R two. अगर आपको आई टू निकालना है, आई टू निकालना है तो सीधा I R one upon R one plus R two. ये मैंने डायरेक्ट फॉर्मुलाज लिख दिए हैं करंट की डिस्ट्रीब्यूशन का, तो कोई पंगा नहीं होना चाहिए, इनमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, डायरेक्ट कर देंगे। अगर यहाँ से मान लो दस एम्पियर करंट जा रहा है, इनके रेजिस्टेंस आपको पता है, तो सीधा आपको I one I to निकालने के लिए I one के लिए आप क्या करोगे, R I net multiply by R two upon R one plus R two कर। आई टू के लिए क्या करोगे, I net R one upon R one plus R two, ये डायरेक्ट आप लगा सकते हैं। इनको कैसे निकालते हैं वो भी समझ लोगे, लेकिन डायरेक्ट फॉर्मूला आप याद रखोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। ये देखो पॉइंट पोटेंशियल मेथड। अभी देखो इसमें क्या है, इसमें से ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। एक्चुअल में क्या है कि ये बेसिकली किरचॉफ केसीएल लगा के इसको सॉल्व कराया गया है, ठीक है, केसीएल लगा के सॉल्व कराया गया। वैसे क्वेश्चंस में अपन देख लेंगे केसीएल लगा के कैसे सॉल्व करा गया कि यहाँ पे अगर मान लो जीरो पोटेंशियल है, मैंने बोला था कि कोई भी किसी भी तरह की सर्किट दे रखी है आपको, तो आपको पहले ये देखना पड़ेगा क्या आपको रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकाल पा रहे हो, रजिस्टर्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकाल पा रहे हो तो आप उनमें से पास होने वाला करंट भी निकाल सकते हो। यहाँ पे अगर आपने जीरो वोल्ट मान लिया तो यहाँ रजिस्टर लगा हुआ है, आप यहाँ मूव नहीं कर सकते हो। यहाँ बैटरी लगी हुई है तो यहाँ तो पता लग जाएगा, यहाँ अगर जीरो है तो यहाँ पे टेन वोल्ट हो जाएगा, लेकिन यहाँ से आगे नहीं जा सकते हो क्योंकि रजिस्टर लगा हुआ है। रजिस्टर में करंट पता नहीं है आपको, करंट नहीं पता तो आपको यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस पता लगेगा नहीं, ठीक है। ऐसे ही यहाँ से यहाँ भी नहीं जा सकते आप, तो आपको ये ऐसा पॉइंट मिलेगा जिसका पोटेंशियल निकालना पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसका पोटेंशियल मैंने एक्स मान लिया। अब इसमें मैं किरचॉफ करंट लॉ लगाऊंगा, इधर की तरफ जाने वाला करंट I one मान लो, इधर की तरफ जाने वाला करंट कितना मान लो आई टू मान लो, और इधर की तरफ जाने वाला करंट कितना मान लो I three मान लो। समझ में आई? अब इसमें करंट लॉ कैसे लगाएंगे कि भाई I one plus I two plus I three का सम क्या होगा, जीरो होगा। अब बस आपको क्या करना है, ध्यान से समझो कि ये I one यहां से इधर पास होके आएगा I one, ये I one इसमें भी जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे x potential है तो यहाँ पे बैटरी की अगर प्लस से मैं माइनस जा रहा हूं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा x minus two, क्योंकि प्लस से जब मैं माइनस शिफ्ट होता हूं तो पोटेंशियल डिफरेंस सब्ट्रैक्ट होता है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, सब्ट्रैक्ट होता है। ऐसे ही यहाँ पे अगर x है तो यहाँ से प्लस से मैं कहां जा रहा हूं माइनस, तो पोटेंशियल डिफरेंस सब्ट्रैक्ट होगा, यहाँ पे x minus four हो जाएगा, यहाँ पे x minus four और यहाँ पे कितना है जीरो, तो इसमें जाने वाला करंट कितना लिखेगा I three, I three लिखेगा x minus four minus zero upon two, तो x minus four minus zero upon two. ऐसे ही आपका आई टू कितना लिखोगे, आई टू लिखोगे x minus ten upon two, तो x minus ten upon two. ऐसे ही I one कैसे लिखोगे, x minus two minus zero upon four, x minus two upon माइनस ज़ीरो अपॉन फोर, और इससे एक्स की वैल्यू सिक्स वोल्ट आ गई, और जैसे ही सिक्स वोल्ट आ जाती है तो वैसे ही करंट की value I one I two I three निकल आएगा। अगर I one I two I three में से कोई पॉजिटिव है तो इसका मतलब यह है कि जो डायरेक्शन हमने मानी थी वही सही है। अगर इनमें से कोई वैल्यू नेगेटिव आ जाती है इसका मतलब यह है कि जो डायरेक्शन हमने मानी है वो सही नहीं है, उसके ऑपोजिट में करंट फ्लो होगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे केसीएल लगा के ये डिस्ट्रीब्यूशन सीख लिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट एनालिसिस है। यहाँ पे देखो कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर्स में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में हमने आपको बता ही दिया, सीधा का सीधा रेजिस्टेंस को क्या कर दो, ऐड कर दो। अगर आपको सीरीज कॉम्बिनेशन में देखना है तो करंट की वैल्यू क्या होती है, सीरीज कॉम्बिनेशन में सेम होती है। अगर करंट की वैल्यू सेम होती है, और दूसरी चीज अगर मैं आपसे ये कहूँ सीरीज कॉम्बिनेशन में कि भाई साहब मुझे करंट की वैल्यू तो ठीक है सेम है, अगर मुझे ये बताओ कि नेट करंट अगर बैटरी से पास करने वाला निकालना है, कि अगर मान लो इसको मैंने किससे अटैच कर दिया, एक बैटरी से अटैच कर दिया, और नेट करंट कितना पास होगा ये अगर मुझे निकालना है तो सीधा का सीधा मैं कैसे लगा सकता हूँ, I is equal to V upon R equivalent लगा सकता हूँ। यहाँ से नेट करंट आ जाएगा, और जैसे ही नेट करंट आ जाएगा आपका, और उसमें सीधा का सीधा आप क्या कर सकते हो, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस भी निकाल सकते हो, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस भी निकाल सकते हो। ये मैं लिख चुका हूँ लास्ट के केस में, ठीक है। पैरेलल कॉम्बिनेशन में ये तीन अरेंजमेंट्स हैं, इनमें पैरेलल कॉम्बिनेशन में ही सेटिंग बनती है। आर वन आर टू अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन में तो उनका आर इक्विवेलेंट निकालने का तरीका है one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, अगर आर थ्री तक है तो। और वैसे मैं कहूँगा कि आर इक्विवेलेंट का ये फॉर्मूला आप याद रखें, R one R two upon R one plus R two, ठीक है। इसमें ये तीनों पैरेलल में क्यों है, क्योंकि देखो यहाँ का पोटेंशियल कितना ए है, तो यहाँ का पोटेंशियल भी क्या होगा, ए होगा। ये कनेक्टिंग वायर है तो यहाँ का पोटेंशियल बी होगा, यहाँ का भी पोटेंशियल कितना होगा, बी होगा, यहाँ का भी पोटेंशियल कितना होगा, बी होगा। मतलब R one R two R three तीनों के तीनों किसमें है, दोनों के तीनों के तीनों लगे हुए हैं ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में। इसका मतलब तीनों के तीनों किसमें है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। इसमें बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करो कि अगर मुझे ए और बी के बीच में लिखना है, किसके बीच में लिखना है भाई साहब, ए एंड बी के बीच में अगर मैं लिखना चाहता हूं तो ए और बी के बीच में देखो कैसे लिखूँगा वो समझो। ए एंड बी के बीच में लिखना चाहता हूं तो आप समझो ए एरा बी एरा। अब इसका पोटेंशियल हमें पता नहीं इसलिए हमने एक्स मान लिया, इसका पोटेंशियल हमें पता नहीं इसलिए एक्स मान लिया। ये क्वेश्चन मैंने क्लास में भी कराया है, इफ यू रिमेंबर, अगर आप लोगों ने क्लास मेरी अटेंड की हो तो उसमें भी कराया है, ठीक है। तो अब देखो ये ए और बी के बीच में एक लगा है तो ए और बी के बीच में एक लगा दिया। अभी देखो ये ए और एक्स के बीच में लगा है तो ए एक्स के बीच में एक लगा दिया। अब यहाँ पे ध्यान से समझो ये ए सॉरी बी और एक्स के बीच में एक लगा है तो बी एक्स के बीच में एक, बी एक्स के बीच में एक और, और ए एक्स के बीच में, ए एक्स के बीच में, तो यहाँ पे ए एक्स के बीच में और ए एक्स के बीच में दो लगे हैं। तो इस तरह से ये कॉम्बिनेशन बनेगा। ये दोनों पैरेलल में तो आर आर का कितना हो जाएगा, आर बाई टू, ये कितना आर बाई टू, और आ, ये फिर आपस में सीरीज में हो जाएँगे, फिर उसके साथ ये भी पैरेलल में हो जाएगा। तो इस तरह के अरेंजमेंट्स है। अगर मान लो कि अगर दो पॉइंट्स हैं, एन इक्वल रजिस्टर्स हैं, एन इक्वल रजिस्टर्स, रजिस्टर्स, रजिस्टर्स और उनकी रेजिस्टेंस है आर। तो अगर ये सीरीज में लगा दिए, सीरीज में लगा दिए तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू हो जाएगी एन इंटू आर। लेकिन अगर पैरेलल में लगा दिए, पैरेलल में लगा दिए तो इसकी आर इक्विवेलेंट की वैल्यू हो जाएगी आर बाई एन। ये आपको बस याद रखनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट आप समझने की कोशिश करें व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है। व्हीटस्टोन ब्रिज में हम बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज पढ़ेंगे। मतलब व्हीटस्टोन ब्रिज होता है ये arrangement, this arrangement is called Wheatstone bridge. ये अरेंजमेंट बैलेंस कब बनता है? बैलेंस तब बनेगा जब आमने सामने के रजिस्टर्स की जो रेजिस्टेंस है उसका मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। आर वन आर थ्री इक्वल हो जाए किसके, आर टू आर फोर के अगर इक्वल हो जाता है तो ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाएगा। बैलेंस्ड में आर फाइव में कोई करंट नहीं जाता, इसलिए इसको हम क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं और ये कहानी ऐसी बन जाती है, ठीक है। और उस केस में हम इन दोनों को सीरीज में मान के, इन दोनों को सीरीज में मान के और आपस में पैरेलल में मान के आर इक्विवेलेंट इजीली हम निकाल सकते हैं। ये अल्टरनेटिव फिगर्स मतलब ऐसे दे रखे होते हैं कभी-कभी कि ये फिगर भी दे रखा हो सकता है आपको, और ये भी व्हीटस्टोन ब्रिज का फिगर, फिगर है जिसमें ये पांच ओम जो है वो क्या है, बीच वाला रजिस्टर है। इसको किस तरह से कर सकते हैं, इसको इस तरह से लिख सकते हैं। इसको कई बार कराया इसलिए ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, आप खुद एनालिसिस इसका कर सकते हैं। आप समझ रहे हो, इस तरह का फिगर दे रखा है, इसका मतलब क्या है कि ये किसमें दे रखा है, ये व्हीटस्टोन ब्रिज का फिगर है, ये व्हीटस्टोन ब्रिज का फिगर है। जब पांच रजिस्टर्स लगे हुए हैं और इस तरह से कॉम्बिनेशन है तो इसका मतलब ये व्हीटस्टोन ब्रिज है। अब बात करते हैं क्यूब के रजिस्टर्स। मान लो एक क्यूब दे रखा है आपको, और क्यूब के, बहुत ध्यान से समझना मेरी बात, क्यूब में क्या लगा हुआ है, यहाँ पर रजिस्टर्स लगे हुए हैं। क्यूब की जो साइड्स है ना, इन साइड्स में इक्वल रजिस्टर्स लगे हुए हैं। क्यूब की साइड्स में क्या लगे हुए हैं भाई, इक्वल रजिस्टर्स लगे हुए हैं। क्यूब की साइड्स में हमारे इक्वल रजिस्टर्स लगे हुए हैं। क्यूब की साइड्स में हमारे इक्वल रजिस्टर्स लगे हुए हैं। आपको तीन चीजें पूछी जा सकती हैं, वो देखो ध्यान से कि क्या तीन चीजें पूछी जा सकती हैं। एक और लगा यहाँ पे भूल गए, हाँ, आपको या तो पूछा जा सकता है साइड के, आपका या तो पूछा जा सकता है जैसे कि ए बी के अक्रॉस पूछे, ए ये रहा पॉइंट और बी ये रहा, इसको बोलते हैं बॉडी डायगोनल। क्या बोलते हैं, बॉडी डायगोनल। बॉडी डायगोनल के अक्रॉस अगर आपको, अगर बी और ए के अक्रॉस बैटरी लगाते हैं तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी होगी, फाइव आर बाई सिक्स होगी बॉडी डायगोनल के अक्रॉस। अगर ए और सी के अक्रॉस लगाते हैं तो ध्यान से समझो, ए ये रहा और सी ये रहा, ये क्या है, ये एक साइड है, साइड के अक्रॉस अगर लगाएंगे, एज के अक्रॉस अगर लगाएंगे तो ये होती है भाई सेवन आर बाई ट्वेल्व। तो इसको याद रखना है seven R by twelve. R equivalent अगर ए और डी के अक्रॉस लगाएंगे, ध्यान से समझो, ए ये रही और डी ये रही, डी ये क्या है, ये फेस डायगोनल है, फेस डायगोनल, तो फेस डायगोनल के अक्रॉस लगाएंगे तो थ्री आर बाई फोर। इसको याद करने का तरीका ये है भाई साहब, आ, आपका Electric formula for box, electric formula for box, electric formula for box, जहां पे ई से एज, एफ से फेस डायगोनल, बी से बॉडी डायगोनल। बस आपको क्या लिखना है, गिनतियां लिखनी है। देखो कैसे लिखनी है, मैं आपको बता देता हूं, समझे। ये देखो यहां से वन से शुरू करो, one two one two three four five six, ठीक है, और बस यहां पे मल्टीप्लाई कर फाइव सिक्स सेवन, और यहां पे आर का मल्टीप्लाई कर दो, तो आपका ये फॉर्मूला बनके तैयार हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं electric formula for box one two three four five six seven और आर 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 मल्टीप्लाई कर दो, तो एज के अक्रॉस कितना हो गया seven R by twelve, face के across three R by four, body diagonal के अक्रॉस, फेस डायगोनल के अक्रॉस ये, बॉडी डायगोनल के अक्रॉस ये। तो इस तरह से आप फॉर्मूला याद रख सकते हैं। इनफाइनाइट लेडर्स में अगर दे रखा है तो आप बहुत ध्यान से समझें, इनफाइनाइट लेडर्स का फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। यहाँ पे आर वन लगा हुआ है, यहाँ पे are to, यहाँ पे आर वन, यहाँ पे are to, यहाँ पे आर वन, यहाँ पे are to. ध्यान से समझें, आपका ये जो आर ए और बी के अक्रॉस जो आपका क्या आएगा आर इक्विवेलेंट, वो ये आएगा R one plus X R two upon X R two. और यहाँ पे बहुत ध्यान से समझें, ये एक्स जो है वो कुछ और नहीं है, R equivalent across A B है। अगर मान लो R one R two R two R one R two same हो जाते हैं, आर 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 हो जाते हैं, तो यहाँ पे आर रखिए, यहाँ पे आर रखिए, यहाँ पे आर रखिए, और इस आर ए बी को भी क्या रखिए, एक्स रखिए, और एक्स की वैल्यू फाइनली निकालनी है। दो लेडर प्रॉब्लम्स और भी मेरे पास हैं जिनमें हम फॉर्मूला आपको रटा देंगे, तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये ऐसा क्यों रखा गया है, उसके पीछे रीजन ये है कि ये अगर ए बी के अक्रॉस देखें तो इधर इनफाइनाइट रजिस्टर्स लगे हुए हैं। अब ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे एक सी और डी पॉइंट ले लेता हूँ, तो सी और डी के बाद में जो सर्किट है वो एग्जैक्टली सेम है ए और बी के बाद की सर्किट से, क्योंकि ए और बी के इधर जो डिजाइन है इनफाइनाइट रजिस्टर्स लगे हुए हैं। ऐसे सी और डी के बाद में यहां पे देखें तो यहां पे भी इनफाइनाइट रजिस्टर्स लगे हुए हैं, तो जो ए बी के अक्रॉस आर इक्विवेलेंट होगा वही सी डी के अक्रॉस होगा, इसलिए सी डी के अक्रॉस जो आगे वाली पूरी सर्किट है उसको एक्स रख दिया है, और ए बी के अक्रॉस भी आपका जो आर इक्विवेलेंट है वो कितना एक्स है, तो एक्स इज इक्वल टू क्या कर दिया है भाई यहाँ पे R one plus R two X upon X plus R two. समझ में, इससे आपका एक्स की वैल्यू आपको निकालनी है। ये अलग अलग केसेस होते हैं, उनको आगे डिस्कस करेंगे, इसलिए यहीं पे इसको मैंने छोड़ दिया है, ठीक है। थर्मल इफेक्ट ऑफ करंट, बहुत ध्यान से समझा, हम एनर्जी एंड पावर की बात करने वाले हैं यहाँ पे। जूल्स हीटिंग इफेक्ट, अब देखो ध्यान से, अगर मैं कांस्टेंट करंट फ्लो करा रहा हूं एक रजिस्टर में, तो अब ध्यान से समझो, आई अगर करंट जा रहा है इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है वी, किसके रजिस्टर के, उसकी रेजिस्टेंस कितनी है, आर है। तो आप मुझे एक चीज बताएं भाइयों और बहनों, एक चीज बताएं, कलर अच्छा सा ले लेते हैं भाई, कौन सा ले लें, कुछ भी ले लो यार। ओहो, यहाँ पे तो कलर भयंकर वाले हैं।
ये ले लेते हैं। अभी देखो जो पावर होती है, पावर, पावर किसी भी रजिस्टर में जो पावर कंज्यूम होती है, पावर का मतलब होता है energy consumed by the resistor per unit time, energy consumed by the resistor per unit, पर सेकंड या पर यूनिट टाइम, ठीक है। इसको हम आई स्क्वायर आर और वी स्क्वायर बाई आर या फिर वी आई लिख सकते हैं, ठीक है। यूनिट होती है वॉट। अगर मुझे हीट लिखना है, हीट, हीट कितनी कंज्यूम हुई, तो सीधा I square R into T कर देंगे या V square by R into T कर देंगे या वी आई टी कर देंगे जूल्स में, ठीक है। दूसरी चीज, आप अगर बैटरी दे रखी है आपकी बैटरी, तो बैटरी का अगर मुझे पावर लिखना है कि बैटरी में I करंट इधर जा रहा है, बैटरी के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वी है, तो यहाँ पे बैटरी की पावर लिखी जाएगी भाई पावर ऑफ द बैटरी सीधी V into आई। यहाँ पे बैटरी की पावर V इंटू आई तब लिखी जाएगी जब बैटरी सोर्स की तरह बिहेव करेगी, जब बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ करंट जाएगा। समझ में आई? अगर उल्टा केस हो गया कि भाई साहब बैटरी की इस तरह से करंट फ्लो हो रहा है, बैटरी के प्लस से माइनस, तो बैटरी की जो पावर लिखी जाएगी, इसमें करंट आई जा रहा है, तो बैटरी की जो पावर लिखी जाएगी वो लिखी जाएगी आपकी माइनस वी इंटू आई। ये बात आप याद रख लें। बैटरी अगर लोड की तरह बिहेव करेगी तो पावर कंज्यूम्ड, पावर कंज्यूम करेगा बैटरी, बैटरी पावर देगा नहीं। समझ में आई? ये पावर बैटरी की इस तरह से हम लिख सकते हैं वी इंटू आई। समझ में आई? इस तरह से आपको इस चीज को आपको याद रखना पड़ेगा, ज्यादा घबराने की इसमें जरूरत है नहीं। इस तरह से आप लिख सकते हैं। अभी देखो ध्यान से, टाइम वेरिंग करंट अगर आपको दे रखा है, क्या दे रखा है भाई साहब? टाइम वेरिंग करंट अगर आपको दे रखा है तो क्या करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये तो पावर लिखी है मैंने, अगर आपको वर्क डन लिखना है ना बैटरी का, तो आपको Q into, Q into V work done by the battery हो जाएगा, इसमें minus Q into V work done by the battery हो जाएगा। समझ में आई? तो अगर चार्ज ऐसे फ्लो कर रहा है तो इसका मतलब वर्क डन अगर लिखना है तो माइनस क्यू इंटू वी हो जाएगा, यहाँ पे वर्क डन हो जाएगा माइनस नहीं प्लस क्यू इंटू वी, लेकिन पावर लिखनी है तो क्यू की जगह आई आ जाता है बस। टाइम वेरिंग में क्या होगा, हीट जनरेटेड अगर लिखनी है तो सीधा I square R D T का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा फ्रॉम टी वन से टी टू। अगर एवरेज लिखनी है तो एवरेज के लिए आप integration I square R D T upon integration T कर सकते हैं। एग्जाम्पल ये है, तो ये लगा के अगर सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू कुछ एवरेज की वैल्यू कुछ तो आ जाएगी, अब चेक कर लेना, समझ में आ रही है। इससे कहानी के ट्विस्ट अब देखो ध्यान से, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम, ये एक कहानी कि भाई साहब मैक्सिमम पावर कब ट्रांसफर होगी, वो तब होगी जब कैपिटल आर की वैल्यू स्मॉल आर के इक्वल हो जाएगी, ठीक है। For maximum power transfer external resistor must be equal to the internal resistor. मतलब कहने की बात यह है कि अगर मैं चाहता हूं कि मैक्सिमम पावर इसको मिले, किसको मैक्सिमम पावर, हम मैक्सिमम पावर एक्सट्रैक्ट कर सकें, कहां से मैक्सिमम पावर एक्सट्रैक्ट कर सकें, रजिस्टर से, रजिस्टर मतलब ये जो रजिस्टर बाहर लगाया आ, उससे हम मैक्सिमम पावर एक्सट्रैक्ट, मतलब ये बैटरी जो है ना, बैटरी से हम मैक्सिमम एनर्जी एक्सट्रैक्ट कर सकें, मैक्सिमम पावर एक्सट्रैक्ट कर सकें, तो उसके लिए कैपिटल आर को स्मॉल आर के इक्वल होना पड़ेगा। इसके लिए अगर मैं आपको एक ग्राफ बनाना चाहता हूं भाई साहब, वो ग्राफ किस चीज का है वो आप बात समझें, बहुत ध्यान से समझें।
तो देखो भाई साहब एक चीज समझें, अगर हम्म, मेरी पावर आर का हम्म, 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 अगर मैं एक ग्राफ बनाना चाहता हूं आपके लिए, और वो क्या बनाना चाहता हूं वो समझने की कोशिश करें। ये पी आउटपुट मतलब पावर जो आउट निकल रही है, पावर इससे जो एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं वो P out versus capital R, इसमें ग्राफ बनाना चाहता हूं। तो आपकी जो बनता है वो इस तरह से बनता है भाई साहब। मतलब यह है कि यहां पे कैपिटल आर की वैल्यू क्या है, आर। जब कैपिटल आर की वैल्यू आर हो जाएगी तो मैक्सिमम पावर आपको क्या मिलेगी, बाहर मिलेगी। एक होता है एफिशिएंसी, एफिशिएंसी का और ग्राफ होता है भाई। एफिशिएंसी का ग्राफ देखो कैसे होता है। अगर मैं देखना चाहता हूं एफिशिएंसी क्या है, तो एफिशिएंसी का ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, मतलब 100% एफिशिएंसी आपको जो मिलती है यहाँ पे 100%, यहाँ पे 100% एफिशिएंसी, 100% एफिशिएंसी, एफिशिएंसी मतलब जितना ज्यादा आप रजिस्टर लगाओ, तो ये एफिशिएंसी वर्सेस कैपिटल आर का ग्राफ है, ठीक है। ये एफिशिएंसी वर्सेस कैपिटल आर का ग्राफ और ये भाई पावर आउटपुट वर्सेस आर का ग्राफ। अब ये यहाँ तक ये याद है। अब इसलिए आपको अगर कोई ग्रा-, ग्राफ पूछ ले कि भाई जो एफिशिएंसी है, मतलब बैटरी को जो एफिशिएंट बना पा रहे हो, एफिशिएंट का मतलब काम की। अब आप सोचो बड़ी बैटरी लेके आ गए और आपने इतना चुल्लू सा बल्ब लगा दिया उससे, तो एफिशिएंसी क्या होगी, एकदम कम होनी चाहिए उसकी एफिशिएंसी। समझ में आ रही है? और मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट, कि जब हमारी capital R is equal to small R होती है, उस केस में जो एफिशिएंसी निकलती है वो 50% के आसपास निकलती है, जहां तक मुझे याद है। समझ में आई? एफिशिएंसी 50% क्यों निकलती है? जब कैपिटल आर स्मॉल आर के इक्वल हो जाएगा तब आ, जो बैटरी का जो खुद का इंटरनल रजिस्टर है वो आधी एनर्जी खा जाएगा और ये आधी एनर्जी खाएगा, तो 50% एफिशिएंसी आएगी। समझ में आ रही है? और एफिशिएंसी अगर अच्छी करनी है आपको, एफिशिएंसी अच्छी करनी है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैपिटल आर बढ़ाना पड़ेगा। समझ में आ रही है? अगर यूटिलाइज अच्छे से करना चाहते हो आप किसको, आ, बैटरी को, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैपिटल आर को बढ़ाना पड़ेगा। तो ये कंडीशंस हैं, ठीक है। Now next is concept of power rating. Power rating का मतलब हुआ कि जब गांव, आ, किसी दुकान से आप बल्ब खरीद के लाते हो, एक बार मैं चेक कर लूं भाई साहब कि अपना सही तो चल रहा है ना मामला,
उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैपिटल आर को बढ़ाना पड़ेगा। तो ये कंडीशन है, ठीक है।
क्या बात है, कोई है क्या?
Concept of power rating.
Okay,
Power rating का मतलब हुआ कि जब किसी दुकान से आप
सईद उजैर सर कोई देख नहीं रहा है, आई फीड बैल दो। अरे भैया साढ़े चार बजे कौन आ जाएगा? पीडब्ल्यू कश्मीर प्रेजेंट सर, खाली मैं हूँ अकेले, आज भी खड़ा हूँ सर। <laughs> भाई साहब कोई बात नहीं, आप सो जाइए, इस टाइम पे सोने का टाइम है, I know कि जागना मुश्किल है, ठीक है,
देख नहीं रहा।
क्योंकि अभी साढ़े चार बजे सुबह के कौन देखेगा, आप सो रहे होंगे ना, ठीक है,
सर कोई देख नहीं रहा है, आई फील बेल दो। अरे भैया साढ़े चार बजे कौन आ जाएगा?
चलो ठीक है,
खाली मैं
चलो भाई मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है, पढ़ाना ध्यान देते हैं पढ़ाई पे। देखो क्या है कॉन्सेप्ट ऑफ पावर रेटिंग का मतलब ये हो, कोई बल्ब है, आप बल्ब खरीद के मार्केट से लेके आओगे तो इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग ये होता है कि स्पेसिफिकेशंस क्या होती हैं कि ये भाई 220 वोल्ट पे अगर इस बल्ब को लगाओगे तो 50 वॉट एनर्जी कंज्यूम करेगा ये। अगर 220 से कम वोल्ट पे लगाया तो 50 वॉट का उजाला नहीं करेगा, 50 वॉट से कम उजाला करेगा, 50 वॉट से कम उजाला करेगा। ये रेटेड वोल्टेज है, मतलब ये कहेंगे कि ये मार्किंग होती है, बल्ब जब खरीद के लाते हो तो उस पर मार्किंग होती है कि 220 वोल्ट पे चला तो 50 वॉट ये खर्च करेगा, 50 वॉट ये खर्च करेगा। यहां से अगर बल्ब का रेजिस्टेंस अगर आपको निकालना है तो रेजिस्टेंस निकालने के लिए वी जो मार्क्ड है उसका square divided by power marked, इस तरह से आप रेजिस्टेंस बल्ब का निकाल सकते हो। समझ में आई? रेजिस्टेंस यहां से बल्ब का निकाल सकते हो कितना है। Mean bulb will consume 50 watt if 220 volt is across it. Resistance of bulb निकालना है तो जो मार्किंग पावर का स्क्वायर अपॉन पी, यहां पे 968, आ, ओम के आसपास आपका क्या आ गया, इसका रेजिस्टेंस आ गया। इफ वी अगर हम बढ़ाएंगे is across the bulb it will fuse, मतलब बल्ब खराब हो जाएगा। 220 वोल्ट से ज्यादा आप इस पर नहीं लगा सकते हो। मोर पावर मोर ब्राइटनेस, अगर आप दो मान लो 100 वोल्ट लगा दिया, 100 वोल्ट इसके अक्रॉस लगा दिया, तो 100 वोल्ट पे अगर मैं पूछूं कि 100 वोल्ट पे ये कितना पावर कंज्यूम करेगा, एट 100 वोल्ट पावर कंज्यूम बताओ, पावर कंज्यूम्ड, कंज्यूम्ड कितना होगा, पावर कंज्यूम्ड, पावर कंज्यूम्ड हो जाएगा P power consumed is equal to V square by R. अब ध्यान से देखो, वी स्क्वायर, वी कितना, वी कितना लगा रहे हो आप, 100 वोल्ट लगा रहे हो, 100 वोल्ट का स्क्वायर अपॉन रेजिस्टेंस कितना निकाला था, रेजिस्टेंस ये निकाला था आपने 968, तो ये वॉट आपकी पावर कंज्यूम आ जाएगी। आपको ध्यान रहे रेजिस्टेंस आपको वहीं से निकालना है जो मार्किंग पावर है, समझ में आ रही है, क्योंकि रेजिस्टेंस बेसिकली रेजिस्टेंस मटेरियलिस्टिक चीज है जो कि मार्किंग पावर से ही निकाल सकते हो, जब आपको पता है दोनों चीजें कि 220 पे लगाने पे 50 वॉट ये खर्च करेगा, समझ गए। तो इस तरह से कहानी चलेगी इसकी कि अगर आप ये निकालना चाहते हो तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, galvanometer to ammeter and voltmeter. अगर गैल्वेनोमीटर से मुझे एमीटर बनाना है, गैल्वेनोमीटर से एमीटर बनाना है तो आप बहुत ध्यान से समझें।
यहाँ पे मुझे कनेक्टेड इन सीरीज, देखो ध्यान से समझो, मैं एमीटर अगर बनाना चाहता हूँ, ideal ammeter has zero resistance. अब देखो पहली बात तो ये समझो भाई कि जो एमीटर लगाया जाता है वो सीरीज में लगाया जाता है करंट चेक करने के लिए। मान लो कि यहाँ पे आपका ये एमीटर लगा रहा है, एमीटर हमेशा लगाया जाएगा सीरीज में, क्यों? क्योंकि इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है, करंट, करंट चेक करने के लिए, किसी रेजिस्टर में करंट चेक करने के लिए हमेशा एमीटर कहाँ लगाया जाता है, सीरीज में लगाया जाता है। ये बात आप दिमाग में बिठाएँ। आइडियल एमीटर का क्या होगा, है जीरो रेजिस्टेंस, क्योंकि अगर इस एमीटर का कोई रेजिस्टेंस हो गया तो वो पता क्या प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, वो ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा भाई साहब कि यहाँ पे ये सही रीडिंग नहीं देगा, क्योंकि एक्चुअल में इसमें करंट है वी बाई आर, लेकिन अगर एमीटर का खुद का रेजिस्टेंस हुआ तो अपना जो करंट का रीडिंग है वो बदल जाएगा। तो इसलिए आइडियल एमीटर के लिए इसका रेजिस्टेंस जीरो के पास होना चाहिए, लगभग जीरो होना चाहिए, ठीक है। Practically it has a very low resistance, मतलब प्रैक्टिकली जीरो रेजिस्टेंस तो पॉसिबल है नहीं, लेकिन बहुत ही लो माइन्यूट रेजिस्टेंस इसका होता ही है। अगर इसको बनाना है गैल्वेनोमीटर से तो इस तरह से बना सकते हैं कि मान लो नेट करंट इस तरह से इस आर में एंटर कर रहा है और ये जो इसको एमीटर को हमने क्या किया, जूम किया, जूम करके देखो ये दिख रहा है कि भाई साहब इधर ये गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है, ये गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर में करंट कितना है भाई साहब, आईजी। गैल्वेनोमीटर में करंट कितना, आईजी। इसका रेजिस्टेंस कितना है गैल्वेनोमीटर का, आरजी है, आरजी, ठीक है। और यहाँ पे करंट कितना गया, इधर कितना गया, इधर ये लगा दिया हमने शंट रेजिस्टेंस लगा दिया, शंट, ये शंट रेजिस्टेंस लगा दिया, ठीक है। इस शंट में कितना करंट गया, I minus I G current shunt में चला गया। I G is max current that can pass through galvanometer for full deflection. I G क्या है, वो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट है जिससे इसमें फुल डिफ्लेक्शन आ जाए। किसमें, गैल्वेनोमीटर में। ध्यान रहे आईजी कम होना चाहिए क्योंकि गैल्वेनोमीटर ज्यादा बड़े करंट्स को मेजर नहीं कर पाता, ठीक है। तो आईजी की वैल्यू कम होने के लिए हमको शंट की वैल्यू को कम करना पड़ता है, मतलब शंट की value less than less than galvanometer का रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। और इस तरह से भाई साहब एक काम किया जाता है, शंट के across potential difference is equal to, uh, galvanometer के across potential difference. What is the potential difference across the shunt? इसमें जाने वाला करंट मल्टीप्लाई बाय इसका रेजिस्टेंस, इसमें जाने वाला करंट कितना I minus I G multiply by उसका रेजिस्टेंस कितना एस है, और I G into R G is the potential difference across the galvanometer. तो ये करने के बाद हमको आई की वैल्यू मिलती है, पता है क्या, कि भाई I net is equal to I G one plus R G upon S. ये फॉर्मूला बहुत अच्छे से याद रखना। आपको क्वेश्चन पूछेगा बताओ what is the limit of this ammeter if the current Passes current passing, current is passing through the galvanometer is, uh, 1 milli ampere. IG दे रखा है आपको और आरजी दे रखा होगा आपको, शंट दे रखा होगा आपको, मैक्सिमम लिमिट ऑफ एमीटर पूछा होगा तो वो यहाँ से निकालेंगे। या फिर आप ये बोलेगा वो कि 10 एम्पियर का मुझे एमीटर बनाना है और जो गैल्वेनोमीटर है उसमें जो करंट पास कर सकता है वो 0.1 एम्पियर कर सकता है और आरजी की वैल्यू ये है, तो बता शंट कितना और कहां लगाऊं। तो आप बोलोगे गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में शंट लगा और उसकी वैल्यू यहां से कैलकुलेट करेगा, आई पता होगा, आईजी पता होगा, आरजी पता होगा, तो शंट की वैल्यू यहां से कैलकुलेट तू कर सकता है। तो यहां पे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि भाई शंट कहां लगाया जाता है, बोलो शंट कहां लगाया जाता है। शंट लगाया जाता है पैरेलल में, शंट लगाया जाता है पैरेलल में, और उसके साथ साथ में शंट लगाया जाता है पैरेलल में लगाने के साथ साथ में शंट की वैल्यू क्या होगी, very small, very small value होती है। इसके वेरी स्मॉल होने की वजह से अगर एस बहुत बहुत कम होगा आरजी से, तो आरजी और एस जब पैरेलल में लगे हैं तो इनका इक्विवेलेंट भी क्या आता है, एस से छोटा आता है। मतलब दो रजिस्टर्स अगर पैरेलल में लगे हैं, मान ले एक है एक ओम और एक है 1000 ओम, और दोनों को पैरेलल में लगा देते हैं तो जो आर इक्विवेलेंट आता है वो 1 ओम से छोटे वाले से भी कम आता है। समझ में आई? इस वजह से यहां से जो एमीटर का जो रेजिस्टेंस आ जाता है, जो कि होता है आपका कितना, R G S upon R G plus S, ये क्या आ जाता है, ये वेरी स्मॉल आ जाता है। ये भी क्या आ जाता है, वेरी स्मॉल आ जाता है। और यहां तक कि इसकी वैल्यू, एमीटर के रेजिस्टेंस की वैल्यू लेस देन एस आती है, और एस ऑलरेडी क्या था, S already less than less than R G था। इस तरह से हम एक आइडियल एमीटर को अप्रोच कर पाते हैं। अगर एस की वैल्यू जितनी कम लेंगे उतना आपका आइडियल एमीटर को ये अप्रोच करेगा। नेक्स्ट, अगर वोल्टमीटर में कनेक्ट करना है तो वोल्टमीटर हमेशा हम रजिस्टर के क्या लगाते हैं, पैरेलल में लगाते हैं। वोल्टमीटर हमेशा रजिस्टर के किस में लगाते हैं, पैरेलल में लगाते हैं, ठीक है। आइडियल वोल्टमीटर क्या है, has infinite resistance, practically it has very, uh, very, uh, it has very, practically it has very high resistance, ठीक है। इसको बनाने के लिए क्या किया जाता है, यहीं पे सारा अरेंजमेंट किया जाता है। ये देखो, ये वोल्ट मीटर को हमने जूम किया तो इसके इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है कि गैल्वेनोमीटर के साथ में सीरीज में एक शंट लगा दिया जाता है एस, लेकिन यहाँ का शंट की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है। शंट की वैल्यू यहाँ की क्या होती है, बहुत ज्यादा होती है। और शंट की वैल्यू जब बहुत ज्यादा होती है तो उससे फायदा क्या होता है कि इधर करंट कम से कम जा पाता है, इधर करंट आईजी जाता है जो कम से कम जा पाता है, क्योंकि अगर शंट की वैल्यू बहुत ज्यादा होगी तो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा हो जाएगा, और ज्यादा जहां पे बाधा होगी, ज्यादा ज्यादा जहां पे प्रॉब्लम्स होंगी उधर करंट की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, और इधर करंट सारा का सारा लगभग I minus I G current इधर की इधर पास करेगा। समझ में आई? और जितना आई जी कम होगा उतना फायदेमंद होगा, क्योंकि सारा का सारा करंट यहां से पास करेगा, तो ये अच्छे से आइडियल वोल्टमीटर बन पाएगा। तो पहली बात तो कंडीशन क्या है, आइडियल वोल्टमीटर क्या मेजर करेगा, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस। इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा बोलो, इसमें इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा और इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा। इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा भाई जो इसके देखो यहां पे V यहां पे जीरो, तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस वही इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस। अब इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना निकालेंगे, इसमें करंट कितना जा रहा है आईजी, इसका रेजिस्टेंस नेट कितना हो जाएगा आरजी प्लस एस, तो यहां पे V is equal to आपका क्या आ जाएगा IG into R G plus S. आपको बोलेगा कि भैया मुझे वोल्ट मीटर बनाना है 10 वोल्ट का और करंट जो आई जी है वो है आपका 0.1 एम्पियर, तो बताओ कितने का शंट लगाऊं जिससे कि मुझे 10 वोल्ट का वोल्ट मीटर मिल जाए। तो आप 10 वोल्ट यहां रखो, 0.1 यहां पे रखो, आर जी की वैल्यू जो दे रखी है वो यहां रखो, एस की वैल्यू निकाल लो। समझ में आ रही है? और कहां पे लगाएं, तो पहली बात तो शंट इसका कहां लगाया जाता है, बोलो शंट कहां पे लगाया जाता है? शंट को सीरीज में लगाते हैं। शंट को कहां पे लगाते हैं? सीरीज में। जब कन्वर्जन होता है तो शंट को सीरीज में। और शंट की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है? वेरी हाई, वेरी हाई। और जब शंट की वैल्यू वेरी हाई होगी तो रेजिस्टेंस ऑफ वोल्ट मीटर भी क्या होगा? वेरी हाई। समझ में आई? वेरी हाई, समझ गए? तो इस तरह से ये आइडियल वोल्ट मीटर को अप्रोच करेगा। तो इस चीज को आप समझ लो, इस तरह से आप कहानी को समझेंगे। अब फाइनली बचता है आपका मीटर ब्रिज। अब मीटर ब्रिज में क्या है? मीटर ब्रिज में आप एक बात समझने की कोशिश करें, मीटर ब्रिज में यहां पे क्या होता है, एक ये एक वायर होता है और ये वायर होता है रेजिस्टेंस वायर। ये क्या होता है भाई? ये रेजिस्टेंस वायर होता है, ये होता है रेजिस्टेंस वायर, रेजिस्टेंस वायर। और एक होता है जनरली 100 सेंटीमीटर का होता है। 100 सेंटीमीटर का मतलब 1 मीटर, तभी इसको मीटर ब्रिज बोला जाता है। इसमें कहानी क्या होती है कि यहां से ए से बी से तक बैटरी को अटैच कर दिया जाता है। यहां पे एक हम लगा देते हैं भाई एक रेजिस्टेंस आर, आर वन, या तो ये जो आर वन होता है वो होता है भाई नोन, मतलब इसको हम जानते हैं, और ये मान लो क्या है आपका अननोन, जिसको हम नहीं जानते, ठीक है, जिसको हमको मान लो कि कभी-कभी लैब में कुछ ऐसे रजिस्टर्स पड़े होते हैं जिनको हम जानते नहीं है कि क्या है, तो इसको चेक करने के लिए भाई इसकी रेजिस्टेंस कितनी है हम यूज करते हैं मीटर ब्रिज को। ये आर वन जो पता होता है उसको हम लगाते हैं कहाँ पे, ये रेजिस्टेंस बॉक्स से लगाते हैं जो हमें पता होता है एक्चुअल में कि ये कितना है। अब यहाँ से एक कनेक्शन लेते हैं गैल्वेनोमीटर में, गैल्वेनोमीटर में कनेक्शन लेके ये जॉकी के साथ अटैच कर देते हैं। अब इस जॉकी को यहाँ से यहाँ तक घुमाते हैं। अब जॉकी को जब यहाँ से यहाँ तक घुमाते हैं तो कहानी पता क्या होती है, जब जॉकी को हम यहाँ से यहाँ तक घुमाते हैं तो कहानी ये होती है कि जब यहाँ से यहाँ तक ऐसे ऐसे घुमाना शुरू करते हैं तो एक पॉइंट ऐसा आता है जब डिफ्लेक्शन गैल्वेनोमीटर में नल आ जाता है, मतलब इसमें करंट की वैल्यू कितनी आ जाती है, जीरो। इसको बोलते हैं नल डिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? नल डिफ्लेक्शन। जब नल डिफ्लेक्शन आता है तो यहाँ पे कहानी ये होती है, कैसी बन जाती है कहानी कि देखो ये R1, ये R2 और इधर ये वाला जो हिस्सा एपी वाला हिस्सा, इसमें इसका एक रेजिस्टेंस हो जाता है और ये जो पीबी वाला हिस्सा ये एक रेजिस्टेंस हो जाता है। कहानी ये होती है कि ये एक तरह से व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाता है। ये R1, ये RAP, RAP और ये R, R B P, R B P, R B P, ये R2, समझ में आई? और गैल्वेनोमीटर में एक टाइम पे क्या हो जाता है, डिफ्लेक्शन जीरो, मतलब करंट जीरो, तो ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाता है। क्या बन जाता है? Balanced, balanced Wheatstone, Wheatstone bridge. और बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज जब बनेगा, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज जब बन जाता है तो कहानी सीधी है, R one into R B P is equal to R A P into R two. तो यहाँ से आर वन और आर टू का जो रेशियो हो जाता है वो किसके इक्वल आ जाता है, R A P upon R B P के। अब आर ए पी कितना होगा, आर ए पी के लिए बहुत ध्यान से समझें, यहाँ से ए से पी तक की लेंथ है मान लो एल वन वायर की, और बी से बी तक की लेंथ है मान लो एल टू वायर की। अब यहाँ पे जो लैम्डा होता है ना, लैम्डा, लैम्डा होता है रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ। क्या होता है? Resistance, resistance per unit, per unit length. तो आप बताइए मुझे कि अगर मैं रेजिस्टेंस निकालना चाहता हूँ किसका, एपी का, आर ए पी, तो आर ए पी आपका होगा लैम्डा इंटू एल वन। अगर रेजिस्टेंस बीपी का निकालना चाहता हूँ तो बीपी का होगा लैम्डा इंटू एल टू। समझ में आई? अब यहाँ पे R A P upon R B P का जब रेशियो लेते हैं तो वो L one upon L two आ जाता है, लैम्डा से लैम्डा कट जाता है, यहाँ से आपका are to का वैल्यू कैलकुलेट होके आ जाता है कि नोन रेजिस्टेंस, जिसको हमें पता है resistance, multiply by L two by L one. ठीक है, जनरली, जनरली होता है L one plus L two hundred centimetre होता है, जनरली ये होता है, हमेशा ऐसा नहीं होता, हमेशा कुछ चीजें चेंज हो जाती हैं। यहाँ पे एंड करेक्शन भी दे रखा होता है कि मान लो लेफ्ट में ऐसे बोला कि left side end correction one centimetre है, right side end correction two centimetre है, तो आपको क्या करना है भाई, लेफ्ट साइड में एल वन में आप ऐड कर दीजिए प्लस वन सेंटीमीटर और राइट साइड में अगर टू सेंटीमीटर है तो प्लस टू सेंटीमीटर ऐड कर दो एंड करेक्शन के टाइम पे। किस पे? एंड करेक्शन, एंड करेक्शन दे रखा है तो एंड करेक्शन, एंड करेक्शन अगर दे रखा है, एंड करेक्शन मान ले आ, लेफ्ट में दे रखा है, लेफ्ट में दे रखा है आपका वन सेंटीमीटर, तो आप सिंपली एल वन प्लस क्या कर दोगे वन सेंटीमीटर। ठीक है, अगर एंड करेक्शन आपको दे रखा है एंड करेक्शन आपको दे रखा है राइट में, राइट में मान लो दे रखा है आपको दो सेंटीमीटर, तो आपको एल टू प्लस दो सेंटीमीटर कर दो, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। तो इस तरह से हमारा ये भाई कंप्लीट हुआ थियोरेटिकल पार्ट। नाउ हम क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चन थोड़े से ज़्यादा हैं, चालीस से पचास क्वेश्चंस हैं, तो इसलिए मैं पाँच मिनट का या दस मिनट का ब्रेक लेता हूँ, ठीक है। ओनली यहाँ पे मैं आपका सेवन मिनट्स का ब्रेक ले रहा हूँ, ठीक है, सेवन मिनट्स का ब्रेक, और फिर उसके बाद में मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ, ठीक है।
हेलो हेलो हेलो, हाँ गाइस, सो हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अब, और क्वेश्चंस आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इन क्वेश्चंस को करने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि NEET का क्वेश्चन इन्हीं में से किसी में से आने वाला है, तो आप बात ध्यान से समझ लो। 2024 का NEET का क्वेश्चंस मैं क्लेम कर रहा हूं कि इन्हीं में से आएगा, तो आप घबराएं नहीं। तो the resistance of discharge tube वो नॉन ओहमिक होगा, सीधी सी बात है, ये याद कर लो, ठीक है, ओहमिक नहीं होगा, उसमें रेजिस्टेंस चेंज होता है, तो डिस्चार्ज ट्यूब का नॉन ओहमिक याद रखेंगे, वहां पर रेजिस्टेंस की वैल्यू वेरी कर सकती है, ठीक है। Next is from the graph between current I and voltage, I and voltage का graph, identify the position corresponding to the negative resistance. देखो यहां से जो स्लोप निकलेगा वो निकलेगा D I by D V, ठीक है, D I by D V होगा वन अपॉन रेजिस्टेंस के इक्वल, ठीक है, वन अपॉन रेजिस्टेंस के इक्वल। तो आप एक बार बताओ, स्लोप जो है बेसिकली ये होगा slope of this curve, slope of this curve. अब दूसरी चीज, एक चीज और बता देता हूं इसमें, अगर सेमीकंडक्टर के केस में भी पूछा जाए तो उसमें भी नॉन ओहमिक आता है और डिस्चार्ज ट्यूब के केस में भी नॉन ओहमिक आएगा, तो इन चीजों को आप याद रखें, ठीक है। चलो खैर, सी पॉइंट पे अगर देखूं मैं तो सी पॉइंट पे हमारा क्या आ जाएगा, सी जीरो के आसपास आ रहा है, ठीक है। डी पॉइंट पे अगर मैं देखूं तो डी पॉइंट पे भी जीरो के आसपास आ रहा है। बी पॉइंट पे जो स्लोप आ रहा है वो पॉजिटिव आ रहा है। ई पॉइंट पे जो स्लोप आ रहा है वो क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। तो आप ध्यान से समझो, ये सेगमेंट पूछ रहा है वैसे, तो किस सेगमेंट में, अच्छा सेगमेंट में पूछा है कि किस सेगमेंट में, किस पोर्शन में, पोर्शन में, तो पोर्शन में तो बहुत कोई दिक्कत ही नहीं है। अब देख, बी से अगर सी के सेगमेंट में देखूं तो जो स्लोप होगा किसी भी पॉइंट पे वो पॉजिटिव होगा। स्लोप पॉजिटिव का मतलब हुआ, ये देख ऐसी लाइन बन रही है, ऐसी लाइन बनेगी आ, आ, किसी भी टेंजेंट की, ठीक है। तो ये टेंजेंट स्लोप पॉजिटिव देगी, मतलब D I by D V की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव, तो वन अपॉन आर क्या आएगा, पॉजिटिव, तो आर भी क्या आएगा, पॉजिटिव। तो इसमें तो आएगा बी से सी में पॉजिटिव। अगर मैं सी से डी में देखूं, सी से डी में, तो सी से डी में क्या आएगा, नेगेटिव, क्योंकि यहां पे अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करना चाहूंगा तो वो नेगेटिव स्लोप की टेंजेंट बनेगी। किसकी बनेगी, नेगेटिव टेंजेंट, नेगेटिव स्लोप की ऐसे टेंजेंट बनेगी, किससे, सी से डी में, सी से डी में नेगेटिव स्लोप की टेंजेंट बनेगी। तो D I by D V क्या होगा, नेगेटिव, तो वन अपॉन आर नेगेटिव, तो रेजिस्टेंस क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। डी से ई में भी क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, वन अपॉन आर, तो आर भी पॉजिटिव आएगा। तो आंसर होना चाहिए आपका सी से डी, जिसमें आपका नेगेटिव रेजिस्टेंस आने की संभावनाएं हैं।
अब बात करते हैं अपन, अच्छा यहाँ से ए से बी में भी पूछा था, तो ए से बी में भी पॉजिटिव होगा वन अपॉन आर, इसलिए ए से बी की कैटेगरी भी नहीं आएगी। Now next question is this, there is a wire of resistance R and have length I and area of cross section A. Find its resistance if length becomes 4I and area becomes 3A. तो रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है आपकी रो एल बाई ए, ठीक है। अगर मैं कहूं कि लेंथ को हमने क्या कर दिया, 4 टाइम्स कर दिया, 4 टाइम्स कर दिया, और एरिया को मैंने क्या कर दिया भाई, 3 टाइम्स कर दिया, 3 टाइम्स कर दिया, तो नया रेजिस्टेंस आर डैश जो आ जाएगा वो आ जाएगा rho into four L upon three A. तो इसका मतलब ये आ जाएगा four by three into rho L by A. तो इसका मतलब जो इनिशियल रेजिस्टेंस थे से ये, आ, फोर बाई थ्री टाइम्स हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। Next is if the length of the wire increased by 3% by stretching, इस पे स्ट्रेच करो भाई, अपना दिमाग भी घु-, घुसाओ इसमें, स्ट्रेचिंग, ठीक है। आ, 3% से लेंथ स्ट्रेच करके बढ़ा दी गई है, तो if find the percentage change in resistance. मैंने आपको बताया था कि जब, आ, स्ट्रेच करके जब हम चेंज करते हैं लेंथ को, मैंने अभी बताया थियोरेटिकल पार्ट में, अगर आपको याद हो मैं आपको दिखा भी देता हूं, ठीक है। तो ये देखो, मैंने ये दो पॉइंट्स आपको कराए थे, ये देखो ये वाला स्लाइड आपको काम देगा ऐसे क्वेश्चंस में, ठीक है। ये वाला स्लाइड आपको ऐसे क्वेश्चंस में काम देने वाला है, ठीक है। तो आपका हम आ गए यहाँ पे। अब देखो तो यहाँ पे क्लियर हम क्या बोले थे, बोलो। यहाँ पे सीधा हम बोला था कि delta R upon R into hundred is equal to two into delta L upon L into hundred. Stretch करने पे जब हुआ है तो ये इस हिसाब का कहानी है। तो अगर इंक्रीज 3% से हो गया तो ये टू इंटू थ्री परसेंट ये बन गया आपका 6%। तो आंसर हो गया आपका भाई परसेंटेज चेंज इन रजिस्टर, तो रेजिस्टेंस में सॉरी परसेंटेज चेंज 6% हो गया, तो कहेंगे increased by 6%, increased by 6%, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा हो, ये क्वेश्चन समझ में आ रही है। एक बार मैं क्रॉस चेक कर लूं कि मेरी आवाज टकाटक आ रही है या नहीं आ रही है, ठीक है। हम्म, हम्म, हम्म। अ, Amita Sharma, Sharma no good morning guys, I am also B S S sir, अभी उठा हूँ, ठीक है। चलिए गाइज, तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर रहा हूँ। अब देखिए, तो अभी देखिए कहानी ये है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाते हैं। There is a wire of resistance R stretch, यहाँ पे भी स्ट्रेच आ रहा है, to double the length find the new resistance. क्या हो जाएगा न्यू रेजिस्टेंस, बोलो।
आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, एल स्क्वायर होता है। समझ में आई? अगर डबल कर दिया लेंथ को, क्या कर दिया, स्ट्रेच करके डबल कर दिया, तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस बोलो कितने टाइम्स हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। आर की वैल्यू फोर आर हो जाएगी। समझ में आई? क्योंकि लेंथ को अगर डबल कर दिया तो डबल का टू एल का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर एल स्क्वायर, तो इसका मतलब रेजिस्टेंस फोर टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, अगर रेजिस्टेंस को डबल कर दिया तो, सॉरी, लेंथ को डबल कर दिया तो रेजिस्टेंस चार गुना हो जाएगा, क्योंकि स्ट्रेच करने के बाद resistance directly proportional to L square होता है। ठीक है, half length of the wire of resistance R is stretched to make full length, uh, length twice of initial length, find the new resistance. ध्यान से देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो इसका ये मान लो कि लेंथ है, अ, आपकी ये एल बाई टू और ये है बाई एल बाई टू। अब इसमें क्या किया जा रहा है कि आर रेजिस्टेंस है इसका, ठीक है, अब full length to make full length twice the initial length. अब बेसिकली जो ल-, इसको आधे पार्ट को इस तरह से स्ट्रेच किया जा रहा है कि भाई साहब इसकी जो टोटल लेंथ हो जाती है वो हो जाती है टू एल। तो ये जो एल बाई टू था वो एल बाई टू तो एज इट इज था, लेकिन अब ये जो हो गया वो कितना हो गया, वो हो गया थ्री एल बाई टू। मतलब इस एल बाई टू को कितने से स्ट्रेच कर दिया है, थ्री एल बाई टू बना दिया है। मतलब एल बाई टू को कितना बना दिया है, थ्री एल बाई टू बना दिया है। समझे, ये अब समझ लो, ये कर दिया है। इसका रेजिस्टेंस कितना था, आर बाई टू, और इसका रेजिस्टेंस कितना, आर बाई टू। तो इसका रेजिस्टेंस तो भाई अभी भी आर बाई टू रहेगा, ठीक है, लेकिन इसका रेजिस्टेंस आर बाई टू से कितना बन जाएगा, अगर लेंथ को हमने three times L by two को हमने थ्री एल बाई टू कर दिया है, इसका मतलब रेजिस्टेंस जो आर बाई टू है वो हो जाएगा nine L by nine R by two, क्योंकि अगर ये तीन गुना कर दिया, ये लेंथ हमने तीन गुना कर दी, तो इसके रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, नाइन टाइम्स, क्योंकि हमें पता है resistance directly proportional to L square होता है। तो नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा nine R by two plus R by two, तो ये हो जाएगा आपका फाइव आर। तो ये याद आप रखें। तो new resistance, new resistance becomes five R, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। नाउ ये देखो, find the resistance across the ends in shown. तो सिंपल है, यहाँ पे क्या है कि ये सिलेंडर क्या है, हॉलो सिलेंडर है जिसमें आर वन रेडियस की कैविटी है। तो आपका रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है रो एल बाई ए। अब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या लेंगे इसमें, इसमें एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन लेंगे pi R two square minus pi R one square, ठीक है। तो आपका ये बन जाएगा रो एल बाई ए, ए बनेगा pi R two square minus R one square, ठीक है। ये कहानी आपकी बन जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट इज, इसका फॉर्मूला बस याद रखेंगे अपन रेजिस्टेंस का। इसका रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होगा rho L by pi A B. इसका रेजिस्टेंस, इसका जो रेडियस है आर वन, इसका आर टू, तो आर वन आर टू। बस इसको इस तरह से आप याद रख लेंगे। ये फ्रस्टम होता है, ये क्या होता है, फ्रस्टम, तो फ्रस्टम का रेजिस्टेंस इस तरह से बस आप याद रख लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखो, the plot represents the flow of current through a wire at three different, uh, times. एक तो ये टाइम है वन से टू, एक है थ्री से फाइव, एक है आपका सिक्स से एट, ठीक है। The ratio of charges flowing through the wire in different time is, तो अब भी बेसिकली आई टी जब ग्राफ दे रखा है तो area under I T graph will give you, will give you the charge flown. समझ में आई? तो सीधी बात है, चार्ज जो फ्लो होगा वो basically area under IT graph से आप क्या निकाल सकते हो, चार्ज फ्लो निकाल सकते हो। तो बहुत ही सिंपल है। पहले आपको पहले सेगमेंट में, इसको हम पहला सेगमेंट में मान सकते हैं, इसका दूसरा सेगमेंट मान सकते हैं, इसको तीसरा सेगमेंट मान सकते हैं, ठीक है। तो अपन का क्यू वन कितना लिखूंगा मैं, क्यू वन इस, इस रेक्टेंगल का एरिया, तो वन इंटू टू, तो कितना हो जाएगा, ये टू हो जाएगा। अगर मैं क्यू टू निकालना चाहता हूं तो क्यू टू हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा पांच माइनस तीन कितना, दो, दो इंटू वन कितना हो जाएगा, ये भी दो हो जाएगा। और क्यू थ्री जो होगा, क्यू थ्री कितना होगा, ये होगा हाफ इंटू इसका एरिया कितना हो जाएगा, हाफ इंटू बेस, बेस कितना है टू, इंटू हाइट, हाइट कितनी है इसकी दो, तो आंसर हो जाएगा दो, तो इसका भी दो। रेशियो निकालेंगे तो one is to one is to one आ जाएगा। Q one Q two Q three का रेशियो कितना, one is to one is to one. आगे, if a wire of resistance R is melted and recast to half of its length, uh, recast करा गया है और इसकी लेंथ हाफ कर दिया, देन द न्यू रेजिस्टेंस, सीधा है resistance is directly proportional to क्या, मैंने बोला था मेल्ट करके आप कर दो या फिर कैसे भी, वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है, समझ में आई, वॉल्यूम सेम है, तो उस केस में फिर से R is directly proportional to, तो लेंथ क्या कर दी हाफ, तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा भाई, अगर लेंथ आपकी क्या कर दी है, लेंथ एल से एल बाई टू कर दी है, तो इसका मतलब रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, आर से न्यू रेजिस्टेंस, आर से न्यू रेजिस्टेंस, आर से आर बाई फोर, तो A is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन ट्राई करो, नेक्स्ट एक क्वेश्चन ट्राई करो, आप लोग ही ट्राई किया करो भाई, पॉज करके ट्राई करो, मुझे पता है अभी लाइव में तो देखोगे नहीं, लेकिन इसमें देखोगे आप रिकॉर्डिंग में। तो if the resistance of a conductor is five ohm at fifty degree Celsius, seven ohm at hundred degree Celsius, then the mean temperature coefficient of resistance. सीधी सी बात है, हमको पता है R at T two temperature is equal to R at T one temperature is equal to one plus alpha, जो कि हमें पूछा है, और T two minus T one, समझ में आई? तो सिंपल है, आर एट टी टू कितना है भाई, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, समझ में आई?
सॉरी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे कितना है? सेवन। तो सेवन इज इक्वल टू ये फाइव और वन प्लस अल्फा हंड्रेड माइनस आपका पचास। तो आप देखिए कितना आ गया, ये आ गया आपका कितना, seven minus five upon five into पचास। तो ये आपका आ गया अल्फा। तो अल्फा की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई भाई, यहाँ से आ गई दो डिवाइडेड बाई ढाई सौ, टू डिवाइडेड बाई टू फिफ्टी। अब इसमें मैं एक काम कर लेता हूँ आपके लिए जिससे कि आसान हो जाएगा। हज़ार का मल्टीप्लाई यहाँ पे कर लो और हज़ार का मल्टीप्लाई यहाँ पे कर लो, तो ढाई सौ से कितने बार, चार बार, तो ये हो गया आठ डिवाइडेड बाई वन थाउजेंड, जो कि हो गया आपका zero point zero zero eight पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना, जीरो एट पर डिग्री सेल्सियस। इस तरह से अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन रीड करो भाई, इसे भी सॉल्व करने की कोशिश करो, पॉज करके आप सॉल्व करने की कोशिश करो इसको, ठीक है। It is also very important question, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आए। हाँ भाई सॉल्व करो इसको। हाँ तो देखो, अ करंट ऑफ, ध्यान समझो, a current of two ampere flows through a two ohm resistor when connected across a battery, ठीक है। तो ठीक है भाई, टू ओम रेजिस्टर कितना, two ampere current. The same battery supplies a current of 0.5 ampere when connected to cross 9 ohm internal resistance. Simple है, ये देखो यहाँ पे एक टू ओम का क्या है और ये बैटरी है, बैटरी का कोई इंटरनल रेजिस्टेंस है आर और बैटरी का ईएमएफ है ई, समझ में आई? तो अब आप ये देखिए कि इसमें टू एम्पियर करंट फ्लो होता है, आ, तो यहाँ से I is equal to E divided by capital R plus small r. I two ampere है, E अपॉन कैपिटल R कितना नहीं पता, सॉरी कैपिटल R पता है कितना है टू और प्लस आर, तो यहाँ से आपका E is equal to four plus two R आ गया। तो ये पहली इक्वेशन होगी आपकी, ठीक है, ये हो गई फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। अब व्हेन कनेक्टेड अक्रॉस नाइन ओम, अब अगर टू की जगह नाइन ओम कर दिया, आ, रुको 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 रुको, आ, ये यहाँ से देखो, the same battery supplies a current 0.5 ampere when connected, जब कनेक्ट किससे कर देता है नाइन ओम से, तब कितना सप्लाई करता है 0.5। तो बहुत सिंपल है आपका ये, उस केस में जो जब नाइन ओम के केस में आपका करंट की वैल्यू कितनी हो जाती है 0.5 एम्पियर। तो सिंपल यहाँ पे जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी, 0.5 is equal to E upon nine plus small r. तो यहाँ से आप देखिए ये हो जाएगा आपका E is equal to zero point five nine plus R, ये हो जाएगी दूसरी इक्वेशन। अब आप देखो ई, ये ई इक्वल है, मतलब ये वाली टर्म इज इक्वल टू ये वाली टर्म, तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको सिंपली दोनों टर्म्स को इक्वल कर देना है, ठीक है। तो देखो क्या करोगे, यहाँ पे four plus two R is equal to one by two nine plus R, तो यहाँ से आप देखिए टू इधर मल्टीप्लाई करो, eight plus four R is equal to nine plus R, तो यहाँ से आपका ये आ गया three R is equal to one, तो R is equal to one by three, three R is equal to, हाँ तो वन बाई थ्री, तो one by three ohm is the correct option, ठीक है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट एक क्वेश्चन सॉल्व करो, ये क्वेश्चन सॉल्व करो भाई, कई टाइप के क्वेश्चन हैं हमारे पास, घबराओ मत आप, ये सॉल्व करो। A student measures a thumb, uh, terminal potential difference, uh, V of a cell of EMF E and internal resistance R, ठीक है, as a function of current I flowing through it, ठीक है। V is equal to V E और R के टर्म्स में, आ, ये, आ, मेजर करता है। The slope of intercept of, uh, graph between V and I respectively equal to, क्या पूछा है भाई, स्लोप एंड इंटरसेप्ट, मतलब V is equal to E minus I R अगर मैं कर दूं तो slope of V versus I graph में, V versus I graph में, V versus I graph अगर देखना चाहूं तो कैसा बनेगा, तो V versus I graph में स्लोप हो जाएगा माइनस आर और Y इंटरसेप्ट हो जाएगा कितना, E, तो E and माइनस आर, ठीक है। Measures terminal potential difference of a cell और एज अ फंक्शन ऑफ, तो सिंपल सी बात है, तो ये इस तरह से कहानी हो जाएगी भाई कि आपका E क्या हो जाएगा, Y इंटरसेप्ट, और, अ, स्लोप क्या हो जाएगा, अ, आपका माइनस आर, तो स्लोप होगा माइनस आर, स्लोप पहले लिखना है तो स्लोप माइनस आर और आपका वाई इंटरसेप्ट कितना, E, तो इसलिए B is the correct option, ठीक है। नाउ ये देखो क्वेश्चन, इसमें क्या निकालना है, करंट निकालना है। इसमें से यहाँ से कितना करंट पास करेगा, तो यहाँ से भाई करंट पास करेगा जीरो। कैसे पास करेगा जीरो के, मान लो, मान लो यहाँ पे जीरो वोल्ट आपने मान लिया, तो यहाँ भी कितना होगा जीरो वोल्ट, यहाँ भी कितना होगा जीरो वोल्ट, यहाँ भी कितना होगा जीरो वोल्ट, यहाँ कितना होगा भाई ट्वेंटी वोल्ट, समझ में आई, यहाँ कितना होगा जीरो वोल्ट। तो यहाँ पे तो करंट पता लग जाएगा कि भाई इसमें करंट अगर निकालना है तो सीधा कितना हो जाएगा दस एम्पियर, और ऐसे यहाँ पे जीरो तो यहाँ पे कितना दस वोल्ट, यहाँ पे कितना भाई, यहाँ पे भी जीरो, तो यहाँ पे भी करंट कितना जाएगा दस बाई फाइव कितना टू एम्पियर, समझ में आई। इस तरह से इनमें तो करंट जाएगा लेकिन यहाँ पे कोई करंट नहीं जाएगा क्योंकि इस वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है जीरो है। आपको ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे कोई करंट पास करेगा ही नहीं, ये करंट इसका इधर फ्लो करेगा और इसका करंट अपना इधर फ्लो करेगा, इन दोनों से कोई एक दूसरे से लेना देना नहीं होगा, तो ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं आपको, समझ में आई। तो ये कहानी है इस तरह से।
अब आगे बढ़ते हैं आप, find the potential at the junction point. यहाँ पे पोटेंशियल निकालना है आपको, तो कैसे निकालना है, बहुत ही सिंपल है। कैसे निकाल सकते हैं, यहाँ के पोटेंशियल को मान लो एक्स मान लो, और यहाँ से इधर जाने वाले करंट को मान लो I one, यहाँ से इधर जाने वाले करंट को मान लो आई टू, यहाँ से इधर जाने वाले करंट को मान लो I three, और जंक्शन लॉ लगा दो। जंक्शन लॉ में क्या है, I one plus I two plus I three is equal to क्या करोगे, जीरो। अब मुझे बताओ I one क्या लिखूंगा, एक्स माइनस एक सौ पचास अपॉन पाँच, x minus one fifty upon five, और प्लस आई टू क्या लिखूंगा मैं, बोलो, आई टू लिखूंगा मैं x minus hundred upon ten, x minus hundred upon ten, x minus hundred upon ten, समझ में आई, x minus hundred upon ten plus यहाँ पे क्या लिखूंगा, एक्स माइनस पचास अपॉन ट्वेंटी, तो एक्स माइनस फिफ्टी अपॉन ट्वेंटी और इज इक्वल टू क्या कर दूंगा, जीरो। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, हो गया काम। यहाँ पे एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे तो कितनी, बीसी ले लो, पाँच से चार बार, तो यहाँ पे आएगा फोर एक्स और यहाँ पे आएगा ये कितना, सिक्स हंड्रेड, और प्लस यहाँ पे आएगा ये two x minus two hundred और प्लस यहाँ पे कितना आएगा एक्स माइनस पचास is equal to zero. Four x plus two x six x, six x plus x कितना, सेवन एक्स, सेवन एक्स माइनस आठ सौ पचास माइनस आठ सौ पचास is equal to zero. X की वैल्यू कितनी आ गई, आठ सौ पचास डिवाइडेड बाई सेवन, तो आपका आंसर आठ सौ पचास डिवाइड बाई सेवन वोल्ट आ गया। समझ में आ रही है? इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे किरचॉफ करंट लॉ के सी एल लगा दिया हमने, समझ में आई। Next V A minus V B निकालना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। समझ में आई? ये थोड़ी सी अजीब और गरीब ये दिख गया है, इसमें कट गया है कुछ तो यार, हम्म, थोड़ा सा हमारे को कटा हुआ सा फील हो रहा है। इस क्वेश्चन को स्किप करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे कटा हुआ सा फील हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, इसको स्किप ही कर देते हैं क्योंकि ये उल्टा हो गया है, सब मिरर इमेज बन गई है और यहाँ पे कुछ चीज़ें कट गई हैं, ठीक है। तो इसको हम स्किप करते हैं। वैसे इस क्वेश्चन निकालना बहुत ईजी है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर ऐसा क्वेश्चन मैं दे दूं, चलो मैं ही दे देता हूं आपको ऐसा कुछ, तो ये देखो, अगर यहाँ पे टू एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, ये टू ओम है, ये मान लो, अरे यार छोड़ यार तुम कंफ्यूज होगे इसलिए अभी इसे छोड़ देते हैं, ठीक है। इस स्लाइड को डिलीट कर देते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया आप समझ ही रहे हैं। डिलीट डिलीट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, on which conservation KCL is based. KCL का मैंने लिखाया था, KCL is based on charge conservation, मैं लिखा चुका हूं ऑलरेडी, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट ये क्वेश्चन देखो, write the KVL in this loop. अब इस लूप में मुझे केवीएल लिखना है, तो केवीएल कैसे लिखूंगा बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करो। इस लूप में लिखना है, इसमें करंट कितना जा रहा है भाई साहब, I one. इसमें करंट कितना जा रहा है, I one minus I two, क्योंकि मैंने ये मान लिया कि आई टू इधर गया और इधर से कितना आ रहा था, I one आ रहा था, इसमें I one minus I two. तो किसी लिखने के लिए क्या करेंगे, केवीएल लिखने के लिए यहाँ पे जीरो वोल्ट मान लो, ये माइनस प्लस, तो यहाँ पे कितना बोलो, यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेंटी वोल्ट। यहाँ पे करंट ऐसे जा रहा है तो प्लस से माइनस, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा I one multiply by two, ठीक है, आई इंटू आर, और यहाँ पे कितना, यहाँ पे प्लस इधर माइनस इधर, और यहाँ पे हो जाएगा I one minus I two multiply by three. तो ठीक है, बस हो गया काम। यहाँ से शुरू कर लो, यहाँ से अगर शुरू करेंगे तो देखो जीरो वोल्ट, जीरो में हम माइनस से प्लस जाते हैं तो हमेशा प्लस करते हैं, तो प्लस कितना ट्वेंटी। अब यहाँ पे प्लस से माइनस जा रहे हैं तो प्लस से माइनस में माइनस करेंगे कितना, I one into two, I one into two, ठीक है। और यहाँ पे फिर यहाँ पे गए, यहाँ पे गए, यहाँ पे जाओ, तो प्लस से जब माइनस जाएंगे तो कितना लिखेंगे, माइनस, माइनस कितना थ्री, मतलब वही आपका I one minus I one minus I two into कितना थ्री, और फिर फाइनली किस पे आ गए, फाइनली हम जीरो पे ही आ गए क्योंकि यहाँ भी जीरो वोल्ट है, तो यहाँ पे फाइनली जीरो। तो ये पहली इक्वेशन बन गई, ठीक है। ये बस इतना ही पूछा है इस क्वेश्चन में वैसे, लेकिन दूसरी आप इसमें भी केवीएल लगाओगे, इसमें भी केवीएल लगा सकते हो, इसमें भी केवीएल आप इजीली लिख सकते हो, और इसमें जब केवीएल लिखोगे आप तो आपको फिर से आपको कैसे बनाना पड़ेगा वो मैं लिख देता हूँ। चलो क्लॉकवाइज अगर मैं केवीएल लिख रहा हूँ तो क्या लिखूंगा मैं, देखो ध्यान से, यहाँ पे करंट आई टू जा रहा है तो प्लस यहाँ पे माइनस यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, ये I two multiply by two, यहाँ पे माइनस यहाँ, यहाँ प्लस यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं ऐसे ही लिखना चाह रहा हूँ क्लॉकवाइज ही, तो यहाँ से शुरू कर रहा हूँ, तो ये देखो जीरो, जीरो से शुरू कर रहा हूँ, अब माइनस से प्लस जा रहा हूँ, माइनस से प्लस जाऊंगा तो प्लस लिखूंगा मैं I one minus I two और मल्टीप्लाई बाय थ्री, और फिर यहाँ से यहाँ गया, यहाँ गया, प्लस से माइनस जा रहा हूँ तो क्या लिखूंगा minus I two into two, और यहाँ से प्लस से माइनस लिख रहा हूँ तो माइनस फोर, और इज इक्वल टू कहाँ पहुंच गया फिर से जीरो पे, तो इज इक्वल टू जीरो। इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करके आप I one I to निकाल सकते हो ईजिली, ठीक है। लेकिन अगर के सी एल से निकालते हो तो और ईजी हो जाता है, इसलिए केवीएल से जनरली निकालते नहीं, लेकिन पूछता है NEET वाला, ठीक है, जैसे NEET वाले ने ये पूछा है। For the circuit given below the Kirchhoff's loop law, for the loop law का मतलब होता है केवीएल, लूप लॉ का मतलब केवीएल, ठीक है। फॉर द लूप बीसी, ध्यान से समझा, B C D E B, इसमें अपन को क्या लगाना है, केवीएल लिखना है, सॉरी केवीएल लगाना है। केवीएल कैसे लगाएंगे, अब आप समझो करंट इसमें I three इधर की तरफ आ रहा है तो इसका मतलब प्लस यहाँ माइनस यहाँ। अब I three multiply by क्या करना पड़ेगा आर वन, यहाँ पे करंट इधर की तरफ जा रहा है तो प्लस माइनस, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा I two into R two, यहाँ पे प्लस माइनस बैटरी का कोई मसला ही नहीं है, यहाँ पे माइनस प्लस कोई मसला ही नहीं है। तो अब लिखना शुरू करो, चलो बोलो कहाँ से लिखना शुरू करें, बोलो यहाँ से लिखना शुरू कर देते हैं। चलो यहाँ पे जीरो मान लेते हैं, चलो यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो मानेंगे तो आप यहाँ से यहाँ पहुंचो, बोलो माइनस से प्लस जा रहे हैं, क्लॉकवाइज चल रहे हैं, तो जीरो और प्लस, प्लस क्यों लगाया क्योंकि माइनस से प्लस जा रहे हैं, plus I three into R one, फिर प्लस से माइनस जा रहे हैं, प्लस से माइनस के लिए minus I two into R two, और फिर प्लस से माइनस गए तो माइनस ई टू, और फिर यहाँ पे माइनस से प्लस गए तो प्लस ई थ्री, और इज इक्वल टू कितना फिर से जीरो। तो आप मैच करा लो कौन सा ऑप्शन बैठ रहा है आपका।
I two R two, I two R two, पहले बताओ ई थ्री ई टू का दोनों का ऑपोजिट है, तो ई टू को अगर नेगेटिव, ई टू को पॉजिटिव, ई थ्री को अगर नेगेटिव, तो माइनस का एक भाग इसमें दे दो, ठीक है। माइनस का अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ पूरी इक्वेशन में तो क्या बनेगा, आई थ्री आर वन और plus I two R two और प्लस ई टू और minus E three is equal to zero. अब मैच करा लो तो बोलो my plus I two R two और plus E two minus E three minus I three R one और इज इक्वल टू जीरो, तो B is the correct option, ठीक है। इस तरह से केवीएल लिखने का पूछ सकता है ये। The potential difference V and V B पूछा है भाई NEET 2016 में। ये भी मैंने आपको अगर क्लासेस अगर चेक करोगे तो क्लासेस में ये चीज़ें मैंने कराई हुई हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे भी मैंने आपको समझा चुका हूँ, इधर से अगर करंट जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन डिसाइड करती है कि भाई रजिस्टर में पॉजिटिव साइन कहाँ आएगा, नेगेटिव साइन कहाँ आएगा। तो करंट कितना है, टू एम्पियर, टू उसका रेजिस्टेंस है, तो उसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो गया, फोर वोल्ट, टू इंटू टू। यहाँ पे प्लस माइनस ऑलरेडी डिफाइंड होता है, इसमें करंट ऐसे जा रहा है तो प्लस यहाँ पे माइनस यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन इंटू टू, तो इस पर हो जाएगा टू वोल्ट। अब निकालना क्या है, वी ए माइनस वी बी, ठीक है। तो देखो वी ए से शुरू हो जाओ, वी ए, वी ए प्लस से माइनस जा रहे हैं तो माइनस फोर, और प्लस से माइनस जा रहे हैं तो माइनस थ्री, प्लस से माइनस जा रहे हैं तो माइनस टू, और इज इक्वल टू कितना, वी बी, ठीक है। तो V A minus V B is equal to कितना आ गया, चलो जाता है नौ, नाइन वोल्ट। तो आंसर हो गया आपका नाइन वोल्ट। तो इस तरह से आप इजी क्वेश्चन हैं ये NEET में जो पूछे जाते हैं। अभी देखो, see the electrical circuit shown in the figure, which of the following equation is correct equation for it. अब देखो कौन सी इक्वेशन करेक्ट है, इसमें भी सेम टू सेम आपको क्या पूछा है भाई साहब, केवीएल लगाना है, केवीएल लगाना है तो इजीली आप कर सकते हो, ठीक है। अब सोचो यहाँ से करंट आई टू ऐसे आ रहा है तो आई टू ऐसे आएगा और यहाँ पे कितना जाएगा, I one भी जाएगा और आई टू भी जाएगा, समझ में आई। अब I one भी आई टू भी यहाँ पे कितना पास करेगा, I one I to, तो यहाँ पे प्लस और माइनस, तो ये देखो ये हो जाएगा R I one plus I two, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे कितना जा रहा है, I one इधर जा रहा है तो plus minus I one R one, ठीक है। और यहाँ पे कितना जा रहा है आई टू, तो यहाँ पे plus minus I two into R two, यहाँ पे माइनस, यहाँ प्लस, यहाँ पे माइनस, यहाँ प्लस। अब जिसमें भी लगाना चाहो उसमें लगा दो। कहाँ से पूछा है इसमें, ई टू भी इंक्लूड कह रहा है और ई वन भी इंक्लूड कह रहा है। पहले तो यार ई वन इंक्लूड इसमें है, ई टू इंक्लूड नहीं है, इसका मतलब पहले तो इसमें लगा दो, देखें मे बी आंसर आ सके। तो पहले शुरुआत कर लो यहाँ से, देखो भाई कहाँ से शुरुआत कर लो, यहाँ से। यहाँ पे मान लो जीरो वोल्ट, यहाँ जीरो वोल्ट होगा तो यहाँ भी जीरो वोल्ट होगा, यहाँ भी कितना होगा, जीरो वोल्ट होगा। अब यहाँ से शुरुआत करेंगे तो देखो जीरो जीरो के बाद प्लस से माइनस जाएंगे तो कितना होगा, minus I one R one, और माइनस से प्लस जाएंगे तो प्लस क्या होगा, ई वन, और फिर यहां से इधर आ, मुड़ो, मुड़ोगे तो फिर क्या मिलेगा, यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, तो minus R I one plus I two, और फाइनली कितने पे पहुंच गए, जीरो पे। तो ये देखो यहां से कितना आ रहा है, E one minus I one R, R two, I one I two into R और minus I one R one is equal to zero. तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो गया, ज्यादा कुछ करने की जरूरत है नहीं। करेक्ट इक्वेशन पूछी तो यही करेक्ट हो गया, तो इसमें हमने केवीएल लगा दिया, केवीएल लेके आंसर आ गया, ठीक है। और क्वेश्चंस और गलत हो सकते हैं मे बी, ये E two minus E one और प्लस ये माइनस आएगा और ये प्लस आएगा, लेकिन यहाँ पे ये माइनस दे रखा है, इसलिए ये क्वेश्चन गलत हो जाती है। तो इसलिए करके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कौन सी चीजें कौन सी कैसे जाएंगी। Consider the following two statements. देखो Kirchhoff junction law follows from conservation of charge. हाँ भाई, जंक्शन लॉ किसको फॉलो करता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को। Kirchhoff loop law follows from the conservation of energy, exactly सही है, दोनों करेक्ट ऑप्शन हैं भाई, दोनों करेक्ट ऑप्शन है, तो D is the correct option. भाई कंजर्वेशन मैंने लिखा भी चुका हूं, ये चीज शॉर्ट नोट्स में भी लिखा चुका हूं, यहां पे भी आ रहा है, ठीक है। Next is find the current I through the ten ohm resistor. Ten ohm resistor में से करंट I find करना है, इसमें से पास करने वाला रजिस्टर में से टेन ओम रजिस्टर में से कितना करंट पास होगा वो निकालना है आपको in the network shown in the figure. अब यहाँ पे दो बैटरीज लगी हुई हैं, बहुत ध्यान से समझो। इसका पहले ई इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा आपको। ई इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या है, दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है, यहाँ पे इसका प्लस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे इसका प्लस, यहाँ पे माइनस। तो देखो फॉर्मूला लगेगा E one upon R one plus E two upon R two upon one upon R one plus one upon R two. ये भाई ई इक्विवेलेंट निकालने का फॉर्मूला है। तो देखो दस डिवाइडेड बाई टू प्लस पाँच divided by one upon one upon two plus one upon one. भाई साहब ये आंसर आ गया आपका पाँच और पाँच दस, दस divided by three by two, तो ये आ गया भाई ट्वेंटी बाई थ्री वोल्ट। तो भाई ई इक्विवेलेंट आ गया थ्री ट्वेंटी। आर इक्विवेलेंट की अगर मैं वैल्यू देखूं तो आर इक्विवेलेंट आ जाएगा, दो है भाई, two into one upon two plus one, तो two into one upon two plus one, ये आ गया भाई टू बाई थ्री। तो घबराने की जरूरत नहीं है। अब आपकी सर्किट इस तरह से बन गई है कि एक बैटरी है ये और ये उसका इंटरनल रजिस्टर है और ये आपका टेन ओम का है रजिस्टर, तो ये टेन ओम हो गया, ये कितना हो गया, ये टू बाई थ्री ओम हो गया। और ये बैटरी कितने की होगी भाई, बैटरी होगी बीस बाई थ्री की। तो अब आप निकाल लो सीधा करंट कितना हो जाएगा, बताओ मुझे। अगर मुझे करंट की वैल्यू निकालनी है तो कितना हो जाएगा, तो ये देखो करंट की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो किस तरह से होगी, तो देखो करंट यहां पे निकाल दो, करंट इज इक्वल टू सीधा बीस by three upon ten plus two by three, समझ में आई? तो यहां से आ जाएगा तीस और ये तो बत्तीस, बत्तीस तो बीस डिवाइडेड बाई थर्टी टू, तो ये हो जाएगा पाँच डिवाइडेड बाई एट, तो ये इतना ampere, five by eight ampere is the value. समझ में? इस तरह से आपको ई इक्विवेलेंट निकालने का भी कॉन्सेप्ट मैंने सिखा दिया, ठीक है। इसका हमने फॉर्मूलाज भी लिखाए थे और इसका इस तरह से हमने देखा भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे, आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ये सॉल्व करेंगे। सॉल्व करिए मेरे लिए, इस क्वेश्चन को ट्राई करो, ठीक है। और मैं देख लेता हूं कि हम कहाँ पहुंचे हैं, क्या हमारा लाइव अब तक एक्टिवेट है क्या।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे, आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ये सॉल्व करिए मेरे लिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को ट्राई करो, ठीक है। मैं देख लेता हूँ कि हम कहाँ पहुँचे हैं, हमारा।
अभी देखिए, हाँ भाई, तो अब समझने की कोशिश करो। Three cells of EMF 3, 4, 6 are connected in parallel. If their internal resistors are 1, 2, 3, find, uh, E effective, R effective and current in the external load 1.6. देखो मैं कराने वाला नहीं हूँ, इसको बस लिख देता हूँ, आपको सॉल्व खुद करना पड़ेगा। तो देखो भाई, ई इक्विवेलेंट मैं लिख रहा हूँ, ये होगा आपका थ्री बाई, किस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना है, इसकी इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लेते हैं अपन, ठीक है। तो देखो थ्री बाय थ्री बाय वन और माइनस, यहाँ पे माइनस इसलिए क्योंकि ये उल्टा डायरेक्शन में लगा हुआ है, तो माइनस फोर बाय टू, और ये क्या है, ये इधर है, तो प्लस सिक्स बाय वन और divided by one by one plus one by two plus one by one. यहाँ से आपको ये वैल्यू मिलेगी, आपको खुद कैलकुलेट करनी है। और अगर मुझे आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट करना है तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट या फिर R effective is equal to one upon one plus one upon two plus one upon one. यहाँ से आपको क्या मिलेगा, आर इक्विवेलेंट मिलेगा। जैसे ये मिल जाता है तो करंट के लिए आप क्या करोगे, ई इक्विवेलेंट या E effective upon R effective या R equivalent plus capital R, और कैपिटल आर आपका ये दे रखा है, तो आपको खुद सॉल्व करना है, ठीक है। इसमें डायरेक्शन का आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, find the current through ten volt battery. तो बहुत ही सिंपल है, इसमें देखो यहाँ पे अगर मैं जीरो वोल्ट मान लेता हूँ, यहाँ पे जीरो वोल्ट हो जाएगा, समझ में आई? अब देखिए, आ, हाँ यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, जीरो वोल्ट। यहाँ जीरो वोल्ट है तो यहाँ पे कितना, ये देखो माइनस से हम कहाँ आ रहे हैं, प्लस, तो जीरो वोल्ट से माइनस से प्लस आएंगे तो यहाँ टेन वोल्ट हो जाएगा। यहाँ पे ये देखो यहाँ जीरो वोल्ट है तो यहाँ पे माइनस से हम प्लस आ रहे हैं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिक्स वोल्ट। यहाँ पे कितना है, यहाँ पे है टेन वोल्ट। समझ में, कनेक्टिंग वायर जो होता है उसमें पोटेंशियल में कोई ड्रॉप नहीं आता, कनेक्टिंग वायर के थ्रू पोटेंशियल में कोई ड्रॉप नहीं आता। अब बताओ मुझे, यहाँ पे अगर जीरो है तो यहाँ पे माइनस से हम प्लस आ रहे हैं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर वोल्ट।
अब सिंपल आप देखिए, इस टू ओम में करंट किधर जाएगा? इस टू ओम में करंट इधर जाएगा। क्यों? क्योंकि करंट हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल जाता है। और करंट कितना जाएगा? Ten minus four upon two, मतलब सिक्स बाई टू, मतलब थ्री एम्पियर, ठीक है। यहाँ पे कितना करंट जाएगा? यहाँ पे भी भाई हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल करंट जाएगा, वो जाएगा ten minus six divided by two, ये आएगा फोर डिवाइडेड बाई टू, मतलब टू एम्पियर। अब ये टू एम्पियर किधर से आ रहा है? इधर से आ रहा है टू एम्पियर। ये थ्री एम्पियर भी किधर से आ रहा है? थ्री एम्पियर भी इधर से आ रहा है। तो ये देखो, ये टू एम्पियर इधर गया, ये थ्री एम्पियर किधर गया? इधर गया। तो थ्री एम्पियर आपका किधर गया? इधर गया। ये आ कहाँ से रहा है? आ यहाँ से रहा है। तो बेसिकली फाइव एम्पियर करंट ये बैटरी टेन वोल्ट की बैटरी से पास करेगा। तो आंसर आपका कितना हो जाएगा? फाइव एम्पियर, ठीक है। I hope आपको समझ में आया हो भाई और बहनों, ठीक है। आ रहा है समझ में या नहीं आ रहा है? अब देख next, in the network shown in the given figure find the current I1। I1 निकालना भाई साहब थ्रू द 10 वोल्ट बैटरी। देखो ये वाला I1 निकालना है, बहुत अच्छा फिगर है जिसको समझना होगा। I1 निकालना है आपको, ठीक है। तो देखो कैसे निकालेंगे अपन, थोड़ा सोचने की कोशिश करो इसमें, तुम खुद ट्राई करो पॉज करके, सब कुछ दे रखा है, इजीली निकाल सकते हैं भाई साहब। I1 कैसे निकाला है? अब एक बात बताओ मुझे पहले तो, यहाँ पे ये कितना है? मान लो यहाँ पे जीरो वोल्ट तुमने मान लिया, यहाँ जीरो वोल्ट तो माइनस प्लस, यहाँ पे कितना हो जाएगा बताओ? यहाँ पे हो जाएगा टेन वोल्ट, यहाँ पे टेन वोल्ट तो यहाँ पे भी कितना टेन वोल्ट, यहाँ पे भी कितना भाई था भाई साहब टेन वोल्ट। अब ध्यान से समझने की कोशिश करें कि अब ये जो ये जो रजिस्टर दिख रहा है टू ओम का, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल इसमें करंट ऐसे जाएगा, और ऐसे कितना जाएगा दस माइनस, हाँ ऐसे कितना जाएगा करंट दस माइनस, ध्यान से समझना, दस माइनस जीरो अपॉन टू मतलब पांच एम्पियर करंट जाएगा। मतलब आई टू की वैल्यू जो है वो आई टू की वैल्यू और कुछ नहीं है, वो माइनस पांच एम्पियर है। समझ में आई? आई टू जो इधर बता रखा है वो इधर नहीं है, वो एक्चुअल में इधर है, कितना पांच एम्पियर, ठीक है भाई। अब मुझे एक बात और बताओ भाई साहब, चलो इसमें पांच एम्पियर इधर की तरफ करंट है, ठीक है, I one इधर आ रहा है, आई इधर जा रहा है। अब इसमें और एक चीज और देख लो, यहां पे आपका कितना है जीरो, यहां पे जीरो हो तो यहां भी तो कितना होगा जीरो वोल्ट, यहां प्लस से माइनस, यहां पे कितना होगा, यहां माइनस ट्वेंटी वोल्ट, क्योंकि अपन जीरो से प्लस से माइनस जाएंगे तो यहाँ माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, इसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना है ट्वेंटी है, तो यहाँ पे ट्वेंटी। अब एक बात बताओ कि ये यहाँ कितना है, यहाँ टेन वोल्ट है। अभी देखो पांच और तीन कितना हो गया आठ, पांच और तीन आठ, ये हायर पोटेंशियल ये लोअर पोटेंशियल, तो करंट किधर जाएगा इधर, और कितना जाएगा, ये जो आई की वैल्यू आपको दिख रही है, ये आई की वैल्यू, ये आई की वैल्यू होगी कितनी, आई की वैल्यू होगी ten minus minus twenty divided by पांच प्लस तीन आठ, तो बेसिकली ये हो गई आपकी थर्टी डिवाइडेड बाई एट, ठीक है। तो थर्टी डिवाइडेड बाई एट की वैल्यू कितनी हो गई, जो भी कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। अब बस आपको एक चीज समझनी है, ये जंक्शन को समझो, यहां से कितना करंट आ रहा है, I one, इधर करंट कितना जा रहा है थर्टी बाई एट, इधर करंट कितना जा रहा है फाइव एम्पियर। बेसिकली ये जो I one है वही दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ है, एक आई में और एक इधर के आई टू में, समझ में आई? तो आपका I one is equal to मैं सीधा लिख सकता हूं five plus thirty by sorry thirty by eight, five plus thirty by eight, ये हो जाएगा आपका चालीस प्लस थर्टी बाई एट, मतलब सेवेंटी बाई एट एम्पियर, ठीक है। ये आपका करंट की वैल्यू हो जाएगी किससे, टेन, टेन वोल्ट बैटरी से, क्योंकि टेन वोल्ट से कितना जा रहा है, ये टेन वोल्ट से जा रहा है आपका I one. समझ में आ रही है? सिंपल है, इसमें घबराने की जरूरत ही नहीं है। समझ में आ रही है? मुझे लगता है आपको ये बात गहराई में समझ गए होंगे, ठीक है। ये कहानी है। अब नेक्स्ट ये क्वेश्चन सॉल्व करो, ट्राई करो, अच्छे क्वेश्चन हैं भाई, अच्छे क्वेश्चन हैं, मजा आएगा आपको, मजा आएगा भाई, सॉल्व कर, सॉल्व कर, सॉल्व कर, मजा आएगा। अच्छे क्वेश्चन हैं। दो घंटे तीन मिनट हो गए हैं, वैसे ज़्यादा नहीं हुए वैसे तो खैर। In the given circuit cells have zero internal resistance, जो सेल्स के इंटरनल रेजिस्टेंस है वो कितने हैं, zero. The currents in ampere passing through the resistor R one and R two, R one R two से पास करने वाले क्या निकालना है भाई, करंट निकालना है, बस कुछ नहीं है। तो सिंपल है भाई, ज़्यादा कुछ मानो मत। यहाँ पे कितना मान लो जीरो, यहाँ जीरो, तो यहाँ पे कितना होगा माइनस दस वोल्ट, क्योंकि प्लस से माइनस आ रहे हैं, हम इधर की तरफ शिफ्ट होंगे तो माइनस दस, यहाँ पे कितना माइनस दस, यहाँ भी कितना माइनस दस वोल्ट। अब यहाँ पे माइनस दस, तो ये देखो यहाँ जीरो है तो यहाँ भी कितना होगा, यहाँ भी कितना होगा माइनस दस वोल्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है आपको मेरी बात? देखो ना यहाँ जीरो है तो यहाँ पे प्लस से माइनस जाएंगे तो माइनस दस। अब बताओ यहाँ माइनस दस तो यहाँ भी कितना माइनस दस वोल्ट, समझ में आई? यहाँ भी कितना माइनस दस वोल्ट। अब मुझे एक बात बताओ कि इसके अक्रॉस कितना है पोटेंशियल डिफरेंस, जीरो, तो इसमें करंट जाने वाला कितना हो जाएगा, आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो। लेकिन यहाँ पे कितना होगा, कहाँ हायर पोटेंशियल कौन सा है, माइनस दस या zero, zero is the higher potential, तो करंट ऐसे जाएगा। और करंट की वैल्यू कैसे निकालेंगे यहाँ पे, यहाँ पे करंट की वैल्यू निकालेंगे जीरो माइनस ऑफ माइनस दस डिवाइडेड बाई बीस, तो ये आपकी आ जाएगी वन बाई टू एम्पियर, बोले तो जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। तो आपका आर वन में, ये किस में करंट है, आर वन में करंट है, तो आर वन में करंट आपका आ जाएगा कितना, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर, और are to में करंट की अगर मैं बात करूं तो वो आ जाएगा आपका जीरो। तो देखो zero point five and zero, A is the correct option. बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, आगे बढ़ो। Set of n equal resistors, the value of R each are connected in series to a battery of EMF E. ठीक है भाई, n equal resistors of value of R each, ठीक है, are connected in series to a battery of EMF. देखो तो अगर सीरीज में कनेक्ट की है तो सीधी बात है कि नेट कितना हो जाएगा उसका, n इंटू आर हो जाएगा, ठीक है। और बैटरी ईएमएफ कितना है उसका, हम्म, और इंटर रेजिस्टेंस भी आर है उसका, ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। तो इंटर रेजिस्टेंस भी क्या है, आर है, और ये बैटरी का ईएमएफ कितना है, मान लो ई है। द करंट ड्रॉन कितना है, आई, तो करंट कितना है भाई, आई, तो आई को क्या लिखेंगे, I is equal to E by N plus one into R, ये आ गया। अब देखो क्या बोल रहे हैं, if connected N resistors are connected in parallel, जब कनेक्टेड पैरेलल में हो जाएँगे तो आपका इनका बन जाएगा ये आर बाई एन, और आपका बैटरी का इंटर रेजिस्टेंस वही है आर। अब जो करंट हो जाता है वो कितना हो जाता है, then the current drawn from the battery becomes ten I, अब हो जाता है भाई टेन आई, तो ten I is equal to मैं लिखूँगा E E M F upon one plus one by N into R, ठीक है। अब आपको पूछा गया एन की वैल्यू, तो सिंपल है, यहाँ से बोलो ई बाई आर की वैल्यू कितनी आ गई, ई बाई आर की वैल्यू आ गई I into N plus one, रख दीजिए यहाँ पे I into N plus one upon N plus one upon N, समझ में आई क्या किया है, ई बाई आर की value I N plus one और इसको लिख दिया one plus one upon N को N plus one upon N, तो देखो एन प्लस वन से एन प्लस वन गई और ये आ गया भाई एन आई, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई दस, ज़्यादा घबराने की जरूरत है नहीं, तो C is the correct option, ठीक है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट, ये, ये तो बस मैंने ऐसे ही लिख दिए हैं भाई साहब कि भाई साहब ये एन टाइम्स है तो एन आर बन जाएगा, और ये पैरेलल में लगे हैं तो आर बाई एन बन जाएगा, दो हैं तो R one plus R two upon R one plus R two. ये कैपेसिटर्स का थोड़ा सा उल्टा हो जाता है सिनेरियो, तो आपको ये चीज़ें मैं ऑलरेडी डन करा चुका हूँ। Find the current in each, इसका मैं एक और तरीका बता चुका हूँ भाई कि मान लो यहाँ पे ये तरीका बता चुका हूँ अगर आपको याद हो तो, डायरेक्ट तरीका बता चुका हूँ अगर आपको याद हो तो। इसका तरीका यहाँ पे मान लो करंट है I one, यहाँ पे करंट है आई टू, तो I one का फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, I one का फॉर्मूला क्या बताया था, आई नेट मल्टीप्लाई बाय बोलो R two upon R one plus R two. तो बस सिंपली आई नेट कितना है सिक्स एम्पियर, आर टू क्योंकि I one ये है तो आर वन ये होगा और ये क्या होगा are to, ये होगा आपका are to, ये होगा आपका आर वन। तो सिंपल are to कितना दो अपॉन वन प्लस दो, तो ये हो जाएगा आपका कितना बारह डिवाइडेड बाई थ्री, तो ये हो जाएगा फोर एम्पियर, समझ में आई? और आई टू फिर कितना हो जाएगा टू एम्पियर, निकाल लो, सिंपल है, क्योंकि फोर एम्पियर इधर गया तो इधर कितना जाएगा टू एम्पियर, ठीक है। इसको निकालने का एक और तरीका होता है भाई कि अगर I one I to आपको नहीं पता तो आपको ये पता होना चाहिए कि I one is to I two का जो रेशियो होता है वो one upon R one is to one upon R two के रेशियो के इक्वल होता है। ये आप याद रख लो, समझ में आई? ये आप याद रख लो कि भाई साहब ऐसे कहानी होती है। अगर ऐसा होता है तो पहले I one और इस टू आई टू का रेशियो निकालो, ये हो जाएगा one by one is to one upon two. इसका सिंपल रेशियो अगर निकालना चाहूँ तो ये टू इस टू वन हो जाएगा। कैसे सिंपल रेशियो? एलसीएम लेके दोनों से मल्टीप्लाई कर दो। एलसीएम कितना हो जाएगा? टू, तो टू यहाँ से मल्टीप्लाई करो, टू यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, टू इस टू वन आ गया। अब ऐसा मान लो कि I one को आप मान लो टू इंटू आई नॉट और आई टू को मान लो आपका कितना वन इंटू आई नॉट, क्योंकि रेशियो इनका कितना आना चाहिए टू इस टू वन। तो ऐसा अब इन दोनों का सम कितना है, I one plus I two कितना दे रखा है, वो दे रखा है सिक्स एम्पियर। तो भाई two I naught plus I naught is equal to six, तो आई नॉट इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टू एम्पियर। और ये आई नॉट टू एम्पियर, तो I one कितना आ गया, I one आ गया फोर एम्पियर, और आई टू कितना आ गया, आई टू आ गया टू एम्पियर। सिंपल सी बात है। इस तरह से भी आप निकाल सकते हैं। ये एक और तरीका है, ये ऐसा तरीका है जिसमें अगर आपको यहाँ पे दो से ज़्यादा तीन वायर्स दे रखे हैं तो इस तरीके को फॉलो करके भी निकाल सकते हैं। It is also the simple method, ठीक है। ये और निकालिए भाई, बहुत ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, ये निकालिए। Find the resistance across A B, A B के अक्रॉस रेजिस्टेंस निकालना है। तो अब देखो ध्यान से क्या हो रहा है। पहले तो एक बार बताओ ए बी के अक्रॉस निकालना है ना, तो ये बताओ ये दोनों किस में है, ये दोनों किस में है, ये पैरेलल में है, और ये दोनों भी आपस में किस में है, पैरेलल में है। तो काम हो गया, इसमें क्या करना है, कुछ नहीं। बोलो दस और पंद्रह का कितना हो जाएगा, दस इंटू पंद्रह अपॉन दस प्लस पंद्रह, ठीक है, ये हो जाएगा भाई डेढ़ सौ डिवाइडेड बाई कितना, पंद्रह, तो ये हो जाएगा हाँ डेढ़ सौ बाई पच्चीस, सॉरी डेढ़ सौ डिवाइडेड बाई पच्चीस, अरे मर जा, तो one fifty divided by twenty five, तो सिक्स ओम आ गया। ऐसे ये दोनों भी किस में, पैरेलल में, क्योंकि ये इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, तो कितना हो जाएगा इनका, ये हो जाएगा twenty multiply by thirty upon twenty plus thirty, तो कितना हो जाएगा ये सिक्स हंड्रेड डिवाइडेड बाई फिफ्टी, तो ये हो जाएगा बारह ओम। अभी दोनों किस में, सीरीज में, ये दोनों किस में हो जाएंगे फिर आपस में, इनका इक्विवेलेंट इनका इक्विवेलेंट किस में हो जाएगा, सीरीज में। तो आर इक्विवेलेंट फाइनली आपका कितना मिलने वाला है, सिक्स प्लस बारह, that is called eighteen ohm. क्या मेरी बात समझ में आ रही है भाई साहब? एटीन ओम ये आ जाएगा। I hope मेरी आवाज़ वगैरह सब क्लियर हो। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये लेक्चर मज़ेदार और आपके एग्जाम ओरिएंटेड होगा। Equivalent resistance across A B, ये पॉज करके आप जरूर निकालो इसको, क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। अगर इसको निकालोगे मैं खुश होऊंगा, ठीक है। मैं क्या होऊंगा, मैं खुश होऊंगा, मैं खुश होऊंगा। भाई साहब जल्दी निकालो इसको। हाँ भाई साहब, भाई और बहनों निकालो जल्दी, ये अच्छा क्वेश्चन है। इसका अगर आंसर निकालोगे तो मज़ा आएगा, मज़ा तो आना ही है। तो ये निकालिए भाई।
होऊँगा, मैं खुश होऊँगा।
तो निकालो। तो ये देखिए ए और बी के अक्रॉस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, तो आप खुद ध्यान देखो, यहाँ पे पोटेंशियल अगर आपका ए है तो ये कनेक्टिंग वायर है, कनेक्टिंग वायर है, तो यहाँ का भी कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। मतलब कहने की बात यह है कि अगर करंट यहाँ से चल के आएगा तो इधर तो करंट जाएगा ही नहीं, यहाँ पे करंट जीरो जाएगा और सारा का सारा करंट इधर निकल जाएगा। तो इनका इफेक्टिवनेस क्या हो गई, जीरो हो गई, इनका इफेक्टिवनेस जीरो हो गई, इनका कोई इन्वॉल्वमेंट रहा ही नहीं। सीधी सर्किट में आपको बस क्या मिल गया पता है, ए ये पॉइंट है और ये ए और बी के बीच में एक तीस ओम लगा हुआ है बस। ए और बी के बीच में ओनली कितना लगा है, थर्टी ओम। इसमें करंट ही नहीं जाएगा क्योंकि ये दोनों के दोनों ये तीनों के तीनों शॉर्ट सर्किट हो गए हैं। समझ में आ रही है? तो शॉर्ट सर्किट हो गए तो इसकी वजह से इसमें, अ, करंट ही नहीं जाएगा, क्योंकि इन तीनों का इक्विवेलेंट अगर देखेंगे तो थर्टी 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 कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा, लेकिन नाइन्टी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, इसलिए इसमें करंट नहीं जाएगा। तो ये होना ना होना इनका बात बराबर है, ये खत्म है। समझ में आ रही है? तो इसलिए आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी ओम हो जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इफेक्टिव रेजिस्टेंस में A and B, A and B के बीच में इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकालना बहुत ही सिंपल है। ये देखो, ये दो पॉइंट्स देखो, ये दो पॉइंट्स, अगर यहाँ का पोटेंशियल मैं कह रहा हूँ आपका मान ले, अ, जीरो वोल्ट यहाँ कह रहा हूँ, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, जीरो वोल्ट। यहाँ का मान ले मैं कह रहा हूँ वी, तो आप ध्यान से देखो यहाँ पे जीरो तो यहाँ पे भी कितना जीरो, यहाँ पे भी कितना वी, यहाँ पे भी कितना, इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस वी, इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस वी, इसका मतलब ये दोनों किसमें, पैरेलल में। पैरेलल में थर्टी थर्टी का कितना हो जाएगा, थर्टी बाई टू कितना भाई, पंद्रह ओम। अब ये पंद्रह ओम ध्यान से समझना, पंद्रह ओम। अब इसका अरेंजमेंट मैं तुम्हारे लिए शो कर देता हूँ। यहाँ पे एक थर्टी लगा हुआ है, ठीक है, और इन दोनों का इक्विवेलेंट क्या हो गया, इन दोनों का इक्विवेलेंट हो गया भाई पंद्रह ओम। अब ध्यान से समझना भाई, और यहां पे लगा हुआ है आपका फोर ओम, और यहां से इसके साथ कनेक्शन यहां पे लगा हुआ है आपका कितना, नाइन्टी ओम। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में निकालना है ए और बी। अब बताइए मुझे खुद, तीस और पंद्रह कितना, पैंतालीस, और तीस और पंद्रह कितना हो जाएगा, पैंतालीस, और पैंतालीस और नब्बे भी किसमें, पैरेलल में। तो ये देख forty five multiply by ninety upon forty five plus ninety, तो यहाँ से भाई फोर्टी फाइव से देख मैं क्या कर रहा हूँ, इस फोर्टी फाइव से ये फोर्टी फाइव काट दिया वन टाइम, ये टू टाइम्स, तो ये आ गया ninety by three that is thirty. समझ में आई? अब मतलब इनका, इनका मिला मुलू के कितना आ गया भाई साहब, थर्टी ओम आ गया, और थर्टी के साथ में फोर ओम किसमें हो जाएगा, सीरीज में, तो thirty four should be the answer. ठीक है, इतना ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। देखो A I one I two निकालना है और find the potential difference across the resistors. तो देखो भाई आई वन आई टू तो सिंपल है, आई वन के लिए मैं क्या करूं, आई वन के लिए बोलो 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 जल्दी बोलो भाई जल्दी बोलो, ये कर चुके हैं ऑलरेडी, अभी कर चुके हैं। आर टू जो कि फोर है, पहले तो नेट करंट, नेट करंट कितना है बारह into R two upon R one plus R two, तो टू प्लस फोर, ये कितना हो गया एट एम्पियर आ गया। अगर एट एम्पियर ये आ गया तो आई टू कितना आ गया, आई टू आ गया फोर एम्पियर। और पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, पोटेंशियल डिफरेंस भाई साहब सेम होगा क्योंकि दोनों के दोनों किसमें, पैरेलल में। कितना होगा पोटेंशियल डिफरेंस, आठ इंटू छः सोलह वोल्ट। समझ में आई? तो उस समय कुछ नहीं करना है। पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ईच, तो दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा। इट्स वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। Current through three ohm is zero point eight, three ohm के अक्रॉस, थ्री ओम से करंट कितना जा रहा है, जीरो पॉइंट एट एम्पियर करंट जा रहा है थ्री ओम से, समझ में आई? थ्री ओम से इतना करंट जा रहा है। Then the potential drop across through four ohm resistor, four ohm के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो हमको निकालना है। फोर ओम के अक्रॉस भाई पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा वो हमें निकालना है। फोर ओम के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा वो निकालना है। तो बहुत ही सिंपल है, कैसे निकाला भाई साहब, बोलो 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 बोलो, ये तो सिंपल है। हाँ बताओ, यहाँ पे अगर करंट जीरो पॉइंट एट है तो बोलो यहाँ पे करंट कितना होगा। आपको पता है ना करंट का जो रेशियो है इन दोनों में, अगर इन दोनों में मैं करंट का रेशियो देखूं तो करंट का रेशियो किस हिसाब से होता है। मान लो यहाँ पे करंट है I one, यहाँ पे करंट है आई टू, तो I one is to I two अगर मैं देखूं तो कितना होगा, I one upon I two, one upon R one is to one upon R two, ठीक है। तो one upon R one, one by three is to one by six, मतलब इनका अगर एलसीएम लो तो सिक्स आएगा, सिक्स का यहाँ मल्टीप्लाई करो, सिक्स का यहाँ मल्टीप्लाई करो, तो I one is to I two is equal to कितना आ गया, I one is to I two आ गया भाई टू इज टू वन। मतलब I one को अगर मान रहे हो आप टू आई नॉट, तो आई टू क्या होगा, आई टू होगा भाई साहब आई नॉट। अब I one की वैल्यू दे रखी है जीरो पॉइंट एट, I one की वैल्यू जीरो पॉइंट एट दे रखी है, तो zero point eight is equal to two I naught, तो I naught is equal to आ गया जीरो पॉइंट फोर। तो बताओ आई टू कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा आपका आई नॉट के इक्वल, और आई नॉट कितना रहा है जीरो पॉइंट फोर। अब तो इसका मतलब यहां से आई टू की वैल्यू मुझे पता लग गई, कितना लग गई भाई, यहां से ये पता लग गई जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। तो बोलो यहां से नेट कितना करंट पास हो रहा होगा, यहां से हो रहा होगा one point two ampere net current, क्योंकि जीरो पॉइंट एट यहां से, जीरो पॉइंट फोर यहां से, तो नेट करंट कितना जीरो पॉइंट एट प्लस जीरो पॉइंट फोर कितना वन पॉइंट टू। तो पोटेंशियल ड्रॉप फोर ओम में कितना हो जाएगा, आ, जिसमें करंट कितना जा रहा है वन पॉइंट टू और इंटू फोर, तो कितना हो जाएगा अड़तालीस, फोर पॉइंट एट वोल्ट। तो फोर पॉइंट एट वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप यहाँ पे होगा, इसलिए C is the correct option. बहुत ही सिंपल। यहाँ पे वैसे भी निकाल सकते थे कि थ्री ओम में से करंट जा रहा है इतना, तो अगर सिक्स ओम क्या है, डबल है उसका, तो उसमें से करंट जाएगा आधा। ये डायरेक्ट भी याद रख सकते हैं ऐसी चीजें। अगर दो पैरेलल में लगे, इसमें करंट है जीरो पॉइंट एट, इसका ये रेजिस्टेंस दो गुना है, तो करंट इसमें से आधा पास करेगा। समझ में? इस तरह से भी आप देख सकते हैं। Potential difference across A B, A B के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है इन द नेटवर्क शॉन, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है, कैसे निकालना है पोटेंशियल डिफरेंस? पहले तो इनका आर इक्विवेलेंट बताइए भाई साहब, आर इक्विवेलेंट कितना हुआ? तीस तीस तीस, किसमें भाई साहब? ये पैरेलल में, तो इनका दस ओम हो जाएगा, दस ओम ये और पंद्रह ओम ये, और इसका कितना, ये पांच ओम ये, तो टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया भाई साहब? तीस ओम का टोटल रेजिस्टेंस हो गया आर इक्विवेलेंट। तो नेट यहां से करंट कितना जाएगा? नेट करंट आपका आई जाएगा थ्री डिवाइडेड बाई थर्टी, मतलब zero point one ampere net current जाएगा, ठीक है। पूछा क्या है? Potential difference across A B. अब ए बी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, तो ये तो सिंपल है, ए बी के अक्रॉस आर इक्विवेलेंट कितना था? दस, समझ में आई? तो potential difference across A B वो कितना हो जाएगा? आई इंटू इन तीनों का आर इक्विवेलेंट, किन का तीनों का आर इक्विवेलेंट बोलो, बोलो तीस, तीस और तीस का आर इक्विवेलेंट, समझ में आई? तो आई कितना है? जीरो पॉइंट वन और आर इक्विवेलेंट इनका कितना आया था? दस, तो आपका हो गया one ampere, sorry one volt, answer हो गया वन वोल्ट। तो वन वोल्ट पोटेंशियल ड्रॉप या पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा किसके? ए बी के अक्रॉस। तो इजी है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया हो ये क्वेश्चन, समझ में आई? आगे बढ़ते हैं। The reading of an ideal volt meter in the circuit shown. भाई साहब रीडिंग कितनी होगी आइडियल वोल्ट मीटर की, ये बता दो भाई। इन दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा ये बताना है बस, सिंपल। जब यहाँ का पोटेंशियल मान लो ए है, यहाँ का पोटेंशियल आपको बी है, तो ए और बी के पोटेंशियल में डिफरेंस कितना होगा ये आपको बताना है। तो ये तो सिंपल है, कैसे निकालूं भाई? यहाँ पे मान लो जीरो, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा जीरो, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दो, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दो वोल्ट, समझ में आई? अब बात इनके आर इक्विवेलेंट की, तो बीस और तीस कितना पचास, और बीस तीस और बीस कितना पचास, समझ में आई? अब आपको पता है कि तीस और बीस, तीस और बीस, पचास, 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 पचास का कितना पच्चीस, समझ में आ रही है? पचास और पचास का कितना हो गया पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। तो आर इक्विवेलेंट पूरी सर्किट का हो गया भाई ट्वेंटी फाइव ओम। करंट कितना होगा? करंट होगा टू डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फाइव। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये सौ चार आठ, हम्म, ये सौ पच्चीस, तो जीरो पॉइंट जीरो एट एम्पियर आएगा। Zero point zero eight ampere current आ गया। अब बात होती है कि भाई करंट जाएगा किधर, तो मैं आपको बता दूं करंट क्योंकि इधर भी ये पचास ओम लगा हुआ है, इधर भी पचास ओम लगा हुआ है, तो जीरो पॉइंट जीरो एम्पियर तो इधर जाएगा और 0.04 एम्पियर इधर जाएगा, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा करंट का, क्योंकि यहाँ से टोटल कितना निकल रहा है, 0.08 एम्पियर निकल रहा है, ठीक है। अब बताओ यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल में ड्रॉप कितना आएगा, बोलो यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल में ड्रॉप कितना आएगा, बताइए मुझे। यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल, या फिर ऐसे मानो यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल में ड्रॉप कितना आएगा ये बताओ। यहाँ से प्लस माइनस यहाँ पे कितना आएगा, करंट इसमें भी कितना है 0.4, 0.4 मल्टीप्लाई बाय 30 करो, 0.4 मल्टीप्लाई बाय 30 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका आ, आ, 1.2 वोल्ट। और यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल में ड्रॉप कितना आएगा, 20 मल्टीप्लाई बाय 0.4, तो ये आ जाएगा 0.8 वोल्ट। मतलब आपको क्या मिल गया, वी ए माइनस जीरो की वैल्यू कितनी मिल गई, 1.2 वोल्ट, और वी बी माइनस जीरो की वैल्यू कितनी मिल गई, 0.8 वोल्ट। तो आप बता दीजिए वी ए माइनस वी बी आपकी कितनी हो गई, 1.2 माइनस 0.8, that becomes 0.4 volt. समझ में आई? तो D should be the correct option. समझ में आई? इस तरह से ये क्वेश्चन करेंगे। Next, to convert a galvanometer into ammeter one needs to be low resistance in parallel. समझ में आ रही है? गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक शंट लगाते हैं, लेकिन शंट की वैल्यू क्या होनी चाहिए, लो होनी चाहिए, ये हम ऑलरेडी करा चुके हैं। समझ में आई? Next is find the voltmeter ammeter reading. Voltmeter ammeter इसलिए लिख दिया कि यहाँ पे ओनली वोल्ट मीटर है तो वोल्ट मीटर की रीडिंग बतानी है। अब पहली बात तो ये बताइए मुझे, वोल्ट मीटर आइडियल है या नहीं है? नहीं है आइडियल, नहीं है आइडियल तो बाहर में जाए, हमें क्या मतलब है, आइडियल नहीं है तो हमें क्या मतलब है। आइडियल क्यों नहीं है? आइडियल वोल्ट मीटर की क्या खास बात होती है, आइडियल वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है, बट इसका रेजिस्टेंस हाई नहीं है। मतलब ये मान लो कि यहाँ पे एक रेजिस्टर लगा हुआ है, उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले करंट निकाल लो। करंट कितना, सिक्सटी बाई सिक्सटी, जो कि हो जाएगा वन एम्पियर। सिक्सटी बाई सिक्सटी क्यों किया, क्योंकि आर इक्विवेलेंट चालीस प्लस बीस कितना हो जाएगा, साठ। अब इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा बोलो, आई करंट इनटू इसका रेजिस्टेंस, ठीक है। तो करंट कितना है वन एम्पियर, इसका रेजिस्टेंस कितना है फोर्टी, तो कितना हो जाएगा फोर्टी वोल्ट। तो रीडिंग कितनी हो जाएगी भाई, ये हो जाएगी रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर। क्या हो जाएगी, reading of volt meter, volt meter, volt meter, ठीक है। Next is, that is very important question in the, आप प्लीज ध्यान दें, यहाँ पर क्या है दे रखा है, in the electric circuit shown in the figure, A क्या है, ए है, ए एंड बी फिगर्स हैं, ये ए फिगर ये B figure. The instruments are ideal in figure A, इसमें आइडियल इंस्ट्रूमेंट्स लगे हुए हैं। इसमें क्या लगे हुए हैं, आइडियल इंस्ट्रूमेंट्स लगे हुए हैं। मतलब आइडियल का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस जो है वो है आपका इनफाइनाइट, और रेजिस्टेंस ऑफ एमीटर यहाँ पे है लगभग जीरो। समझ में आई, ये है भाई।
अब बात क्या है, इसमें क्या है, which there the marked B में क्या है, बी डिटरमाइन द रीडिंग्स, क्या है, while their resistance are marked in figure B. अब इनमें ऑलरेडी इनके रेजिस्टेंस मार्क्ड है। अब आपको क्या निकालना है, रीडिंग्स निकालनी है। तो सिंपल है, यहाँ पे रीडिंग क्या हो जाएगी, यहाँ पे टोटल करंट कितना फ्लो होगा बताओ, करंट यहाँ पे कितना फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा आपका 10 डिवाइडेड बाई 2 प्लस 0.5, तो 10 divided by 2.5, now it becomes 4 ampere. तो एमीटर की रीडिंग कितनी हो जाएगी, एमीटर की रीडिंग कितनी हो जाएगी, 4 एम्पियर तो एमीटर की रीडिंग होगी, 4 एम्पियर किसकी, एमीटर की रीडिंग होगी, एमीटर की रीडिंग होगी। और वोल्ट मीटर की रीडिंग, वोल्ट मीटर की रीडिंग के लिए इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस देखना है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा, इसमें करंट कितना पास कर रहा है, 4 एम्पियर, 4 इंटू 2 कितना, 8 वोल्ट। तो भाई 8 वोल्ट हो जाएगी आपकी वोल्ट मीटर की रीडिंग, वोल्ट मीटर की रीडिंग, वोल्ट मीटर। लेकिन यहाँ पे चेंजेस हैं, चेंजेस क्या हैं वो समझने की कोशिश करते हैं भाई। यहाँ पे आपके आइडियल नहीं है, आइडियल नहीं है तो क्या होगा, यहाँ 2 और 2 इसका इक्विवेलेंट निकालो, कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो 1 ये हो गया, 1 प्लस ये 0.5, 0.5, 1 प्लस 1 कितना, 2। तो यहाँ पे आर इक्विवेलेंट जो सर्किट का आता है वो भाई 2, अ, ओम आता है। 2 ओम होता है तो करंट कितना बैटरी से पास करेगा, बैटरी से करंट पास करेगा 5 एम्पियर, 5 एम्पियर करंट पास कर रहा है बैटरी से। अब बताओ मुझे इन दोनों के अक्रॉस यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा, ये 2 और 2 का कितना हो गया, 1 हो गया, 2 और 2 का कितना हो गया, 1 हो गया, 1 इसका आर इक्विवेलेंट है, इसमें करंट नेट कितना जाएगा इन दोनों में मिला के करंट 5 एम्पियर, तो 5 इंटू 1 तो ये हो जाएगा 5 वोल्ट। अब इसमें अगर मैं बात करूं करंट नेट कितना जाएगा, नेट इसमें जाएगा 5 एम्पियर। तो सीधी सी बात आप समझ लो, एमीटर की रीडिंग कितनी होगी यहाँ पे, एमीटर की रीडिंग होगी भाई 5 एम्पियर, और वोल्ट मीटर की रीडिंग कितनी होगी, वोल्ट मीटर की रीडिंग कितनी होगी, वोल्ट मीटर की रीडिंग होगी 5 वोल्ट। समझ में आई? इस तरह से यहाँ पे थोड़े से चेंजेस आ जाते हैं अगर हम आइडियल वोल्ट मीटर और आइडियल एमीटर नहीं लेते तो। समझ में आई? नेक्स्ट ये वाला केस बताइए, in the electric circuit shown in the instrument are ideal. Instruments क्या दे रखे हैं, आइडियल दे रखे हैं, इंस्ट्रूमेंट डिटरमाइन देयर रीडिंग्स। ये निकाल दोगे तो मुझे दिल खुश हो जाएगा। अब आप कहोगे सर यहाँ पे वोल्ट मीटर तो सीरीज में लगा दिया, लेकिन ध्यान रहे कुछ और पूछ रहा है, मजा आ जाएगा इस क्वेश्चन को करने के बाद में, मजा आ जाएगा, गिर गया, मजा आ जाएगा।
इंस्ट्रूमेंट आर आइडियल, इंस्ट्रूमेंट्स क्या दे रखे हैं, आइडियल दे रखे हैं, इंस्ट्रूमेंट डिटरमाइन देयर रीडिंग्स, ये निकाल दोगे तो मुझे दिल खुश हो जाएगा। अब आप कहोगे सर यहाँ पे वोल्ट मीटर तो सीरीज में लगा दिया, ध्यान रहे कुछ और पूछ रहा है, मजा आ जाएगा।
बताओ भाई, चल रहा है सही, रिकॉर्डिंग सही चल रही है? अब देखो, हाँ क्या है, वोल्ट मीटर जब आइडियल है तो इसका रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है। वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होगा तो यहाँ पे करंट कितना जाएगा? यहाँ पे करंट जीरो आएगा, मतलब टेन ओम का कोई काम रहेगा ही नहीं, ये टेन ओम का कोई काम रहेगा ही नहीं, समझ में आई? तो पहली बात तो टेन ओम का कोई काम रहेगा ही नहीं, टेन ओम का कोई काम नहीं रहेगा, इसमें करंट नहीं जाएगा, तो ये मेजर क्या करेगा वोल्ट मीटर? यहाँ ये मान लो ये टेन ओम तो है ही नहीं, ये टेन ओम तो एग्जिस्ट ही नहीं करता, बस वोल्ट मीटर इन दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करेगा। पहले बताओ पंद्रह और तीस का इक्विवेलेंट कितना होगा? पंद्रह इंटू तीस अपॉन पंद्रह प्लस तीस, तो कितना हो जाएगा ये? ये हो जाएगा फोर फिफ्टी डिवाइडेड बाई कितना, फोर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा दस ओम। अब ध्यान से समझना, दस ओम इनका नेट आर इक्विवेलेंट हो गया। अब दस प्लस चार चौदह, चौदह प्लस वन कितना पंद्रह, तो यहाँ पे नेट सर्किट का आर इक्विवेलेंट कितना होगा? नेट अगर मैं सर्किट का आर इक्विवेलेंट की बात करूं, आर इक्विवेलेंट पूरा सर्किट का नेट बात करूं, तो ये हो जाएगा दस प्लस फोर प्लस वन बोले तो पंद्रह ओम। अब मुझे करंट की वैल्यू चाहिए, करंट की वैल्यू कितनी? अब यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस तो जीरो है क्योंकि ये आइडियल है, तो इसका रेजिस्टेंस कितना है? एमीटर का रेजिस्टेंस जीरो, इसलिए इसको रेजिस्टेंस काउंट नहीं किया मैंने, समझ में आई? तो यहाँ पे करंट की वैल्यू हो जाएगी तीस डिवाइडेड बाई कितना, पंद्रह, जो कि हो जाएगा दो एम्पियर। आया समझ? अब दो एम्पियर करंट ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ये पंद्रह और तीस का कितना था, दस, तो अब बताओ इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा? ये दस है तो दस इसका रेजिस्टेंस हो जाएगा पंद्रह और तीस का, दस इंटू दो कितना, बीस वोल्ट, तो आंसर हो जाएगा बीस वोल्ट। वोल्ट मीटर की रीडिंग कितनी हो जाएगी? Reading, reading of volt meter, volt meter वो हो जाएगी आपकी, इसका पंद्रह और तीस का आर इक्विवेलेंट हो जाएगा कितना, दस, और दस मल्टीप्लाई बाय इन दोनों में मिला मिलू के करंट कितना जा रहा है, यहाँ पे करंट जा रहा है दो एम्पियर, मिला मिलू के करंट जाएगा दो एम्पियर इधर की तरफ, तो दो इंटू दस कितना, बीस, तो दो इंटू दस ये हो जाएगा आपका बीस वोल्ट। अब ये मत समझ लेना सर दस ये तो नहीं ले लिया, अरे ये, ये तो निकल गया, ये पंद्रह और दस, पंद्रह और तीस का क्या है, ये पंद्रह और तीस का आर इक्विवेलेंट दस है, समझ में आई? और उसमें करंट कितना जा रहा है दोनों में मिला के भाई दो एम्पियर, इस वजह से बीस वोल्ट उसकी रीडिंग। और एमीटर की रीडिंग कितनी हो गई, अगर एमीटर की बात करूं तो एमीटर की रीडिंग कितनी हो गई, एमीटर की रीडिंग हो गई भाई टू वोल्ट। आया समझ? नेक्स्ट आ जाओ, for the circuit shown in the figure, अब, अ, क्या निकालना है, आई की वैल्यू निकालनी है, करंट बहुत ही सिंपल है, इसमें क्या है कुछ नहीं, कितना हो जाएगा चार और दो छः, तो six divided by R equivalent कितना है चार और दो छः, तो वन एम्पियर हो जाएगी, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, वन एम्पियर, तो first is a correct option, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, फाइंड द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। अब इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने के लिए फॉर्मूला याद रखो, मतलब ये देखो ये दे रखा है आपका आर और ये दे रखा है आपका टू आर, ये दे रखा है आपका फोर आर, और ये दे रखा है आपका कितना, टू आर, ये दे रखा है आपका आर, ये दे रखा है आपका टू आर, ये दे रखा है आपका कितना आर। तो ये मान लो कि कुछ ऐसा दे रखा है circuit R R R, two R two R two R, four R four R four R, eight R eight R eight R, ऐसे इनफाइनाइट तक गया। तो इसका जो आर इक्विवेलेंट लिखना होगा आपको, तो इस तरह से लिख सकते हैं आप, five plus root forty one divided by four into R. ये याद रख सकते हैं, अगर आर की वैल्यू यहाँ पे वन डाल दी तो जो हमारा वैल्यूज थी वैसी आ जाती है। इसे याद रख लो और कुछ नहीं करना है अपन को, ठीक है। यहाँ पे बताइए equivalent resistance between A and B, हे, ये क्या करना है, कुछ भी नहीं। ये कितना हो गया, ये तीन इंटू आठ इंटू तीन कितना चौबीस, छः इंटू चार कितना चौबीस, तो इसका मतलब बैलेंस्ड है, इसको निकाल के बाहर फेंक दो। और जब इसको निकाल के बाहर फेंक दो, तीन और चार का कितना सात, और आठ और छः का कितना चौदह, तो सात into fourteen upon seven plus fourteen, ये हो जाएगा आपका फोर्टीन डिवाइडेड बाई थ्री, तो fourteen divided by three, third D is the correct option. तो ये तो ए आई पी एम टी और इनमें तो बहुत सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, not a big deal. The resistance of four P Q R S of a Wheatstone bridge are, these are the resistance, ठीक है ना। Uh, the EMF of internal resistance of cell is seven volt and five ohm, ठीक है। The galvanometer of resistance इतना, the current drawn from the cell is, बहुत ही सिंपल है, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। देखो भाई डायग्राम बना लेते हैं आपका, ये देख डायग्राम कैसे बनाई, आ, मोड़ सकते हैं क्या इसको? हाँ मोड़ लो, रुक जाओ, डिलीट मारते हैं। अब ये देखो टू डी शेप, अब ये देखो इसको मैं ऐसे मोड़ लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे बैटरी लगा दी, ठीक है। ये मान लो यहाँ पे लगा दिया आपका दस ओम, यहाँ पे लगा दिया आपका मान लो तीस ओम, और यहाँ पे लगा दिया आपका तीस ओम, दस तीस तीस रिस्पेक्टिवली, दस तीस तीस सत्ताईस नहीं, दस The EMF internal resistance current drawn from the cell. अब यहाँ से ऐसे मान लो यहाँ पे लगा दिया मैंने तीस ओम और फिर यहाँ पे लगा दिया आपका तीस ओम और यहाँ पे लगा दिया आपका नाइन्टी ओम और यहाँ पे लगा दिया आपका गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर के रजिस्टर का कोई काम नहीं है क्योंकि बैलेंस्ड हो जाएगा। नाइन्टी इंटू दस, तीस इंटू तीस, आपको बैलेंस बना के रखना है, ज़्यादा कोई घबराने की जरूरत नहीं है। इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, आ, क्या बोल रहा है, बैटरी कितने की है, सेल सात वोल्ट का है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, पाँच ओम है। तो पहली बात तो कि ये जो गैल्वेनोमीटर है वो तो हट जाएगा, उसको तो बात ही नहीं करेंगे उसके बारे में, ठीक है, उसको निकाल के फेंक दो। अब इसका हो जाएगा दस प्लस तीस कितना, चालीस, और ये नौ प्लस नाइन्टी ये हो जाएगा आपका चालीस इंटू एक सौ बीस अपॉन चालीस प्लस एक सौ बीस, ये हो जाएगा आपका एक सौ बीस डिवाइडेड बाई वन प्लस थ्री, मतलब एक सौ बीस डिवाइडेड बाई चार, मतलब थर्टी ओम। थर्टी ओम इसका आर इक्वलेंट आ गया। Thirty plus five, thirty five, thirty plus five कितना, थर्टी फाइव। तो करंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी बैटरी से, seven divided by thirty five, one by five बनेगा ये जीरो पॉइंट टू। तो जीरो पॉइंट टू एम्पियर बैटरी से ड्रॉन करना पड़ेगा करंट। ये मैं क्लास में भी करा चुका हूँ कई बार, इसमें करने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझ में आई। ये व्हीटस्टोन ब्रिज ही बनता है भाई साहब ए और बी के बीच में, समझ में आई। ये देख किस तरह से बनता है। ये पॉइंट को वैसे भी लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। मान ले ये आपका ए है और ये आपका बी है। अब मान ले एक चीज़ और मान ले भाई, सी और डी और मान ले, सी पॉइंट यहाँ मान ले और डी पॉइंट यहाँ मान ले। अब तू खुद ही लगा, ये देख ये किस किस के बीच में लगा है, ये लगा है आपका बी, ये बी, बी यहाँ मान ले, ठीक है ना, बी, और ये ए है तो ये भी क्या होगा, ये भी ए होगा, इसका भी पोटेंशियल। तो भाई बी और डी के बीच में एक लगा दे, बी और डी के बीच में एक लगा दे, कितना, आर। और आपका बी और सी के बीच में, बी और सी के बीच में एक लगा दे आर, और आपका सी और डी के बीच में एक लगा दे आर, ठीक है। और आपका ये भी हो गया, ये भी कवर हो गया। अब ये किस किस के बीच में, ए और सी के बीच में, ए और सी के बीच में एक लगा दे, कितना, आर। और ऐसे ही आपका ए और डी के बीच में एक और लगाए आर। तो आप खुद सोचो ए और बी के बीच में जो आर इक्विवेलेंट आएगा वो कितना आ जाएगा, ये तो निकल जाएगा, ये तो खत्म हो जाएगा। तो ये R R two R, two R two R का कितना आर, तो आंसर कितना हो जाएगा आर। तो अब पूछा क्या है, लेकिन फोर वोल्ट की बैटरी से अगर कनेक्ट कर दिया, फोर वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर दिया, इसका कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस दे रखा है, नहीं दे रखा, तो फोर वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर रखा है। आर इक्विवेलेंट की वैल्यू तो पहले तो कितनी आ गई बोलो, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आ गई आर, तो कुछ आप five equal resistance each R is shown in the figure, a battery of connected between A and B, the current flowing from, हाँ अब एक और बात, करंट किस किस में से फ्लो बता रहा है, ए एफ सी ई बी। अब ध्यान से समझना, ए एफ, हाँ मतलब ए एफ सी ई, ई किधर है, ए एफ सी ई था बी, तो करंट ऐसा कह रहा है कि यहां से कितना करंट जाएगा, ये क्योंकि बी जो था वो बी ई पॉइंट था, ए जो था वो ए एफ पॉइंट था, ए एफ सी ई से करंट कितना जाएगा ये पूछा है। पहले टोटल करंट बताओ, टोटल करंट कितना जाएगा, टोटल जाएगा फोर बाई आर इक्विवेलेंट जो कि आर आया था। अब ये टोटल करंट, ये देखो जितना इधर से जाएगा उतना ही इधर से जाएगा, तो सीधी बात है आंसर हो जाएगा two by R, two by R, समझ में आई, टू बाई आर यहां से जाएगा, टू बाई आर यहां से जाएगा, तो नेट कितना फ्लो करेगा फोर बाई आर। सिंपल है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये वाला, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ए और बी के बीच में निकालना, मैं कैलकुलेट नहीं करूंगा क्योंकि ये व्हीटस्टोन ब्रिज बनेगा, ठीक है। व्हीटस्टोन ब्रिज कैसे बनेगा, आर आर का कितना, बोलो आर और आर का कितना, टू आर, टू आर और आर कितने हैं पैरेलल में, तो इन तीनों का बेसिकली कुछ और नहीं बनेगा, टू आर बाई थ्री बनेगा, और ऐसे ही ये भी टू आर बाई थ्री, और ऐसे ही ये भी कितना टू आर बाई थ्री, और ऐसे ही ये भी कितना टू आर बाई थ्री। अब आप सोचो ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज हो गया, ये खत्म हो जाएगा, ठीक है, ये खत्म हो जाएगा, तो two R by three, two R by three, four R by three, और फोर आर बाई थ्री इधर बनेगा, फोर आर बाई थ्री इधर बनेगा, और दोनों पैरेलल में, तो कितना R equivalent, final R equivalent कितना आ जाएगा, two R by three final R equivalent आ जाएगा। समझ में आई, ये कैलकुलेट तुमको खुद करना है। आगे, two bulb of ten watt and चालीस watt are connected in series, which one will, uh, be brighter. अब देखो एक बल्ब है भाई दस वॉट का और एक बल्ब है आपका कितने का, चालीस वॉट का, ठीक है। ये सीरीज में लगा दिए, अब सीरीज में लगा दिए, बहुत ध्यान से समझना, इनको क्या लगा दिया, सीरीज में लगा दिया है। कौन सा बल्ब ब्राइटर जलेगा, तो करंट की वैल्यू क्या होगी, करंट की वैल्यू दोनों में सेम होगी। अब इनमें जो पावर आउटपुट होगी, पावर आउटपुट को हम लिखना चाहेंगे आई स्क्वायर आर। तो भाई साहब जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा उसकी पावर आउटपुट क्या होगी, ज्यादा होगी, उसकी जो ब्राइटनेस होगी, ब्राइटनेस होगी वो क्या होगी, वो ज्यादा होगी। अब इस पे जो मार्किंग पावर होती है वो मान लो 220 वोल्ट होती है, अगर 220 पे चलाया तो 10 वोल्ट चलेगा, और यहां पे भी 220 वोल्ट पे अगर चलाया तब 40 वोल्ट देगा। इसका रेजिस्टेंस आर वन, इसका रेजिस्टेंस आर टू, तो आर वन कैसे लिखूंगा, आर वन लिखूंगा मैं 220 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 10, और आर टू क्या लिखूंगा, आर टू लिखूंगा 220 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 40। ये चीज मैं पहले भी बता चुका हूं। रेजिस्टेंस के लिए हमको मार्किंग पावर चाहिए होती है, जो मार्क्ड होती है, समझ में आई, जो मार्क होती है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, बोलो किसका आर वन बड़ा है आर टू बड़ा है, तो आर वन यहां से क्या है, बड़ा है, तो इसलिए इसकी ब्राइटनेस क्या हो जाएगी, ब्राइटनेस भाई, ब्राइटनेस, ब्राइटनेस किसकी, bright, brightness of ten, uh, 10 watt is greater than brightness of, brightness of 40 watt. हमारे घरों में जो कनेक्शंस होते हैं वो पैरेलल कनेक्शंस होते हैं, इसलिए घरों में जो बड़ा बल्ब होता है वो ज्यादा उजाला करता है, लेकिन घरों में हमारे कनेक्शंस पैरेलल होते हैं, तो पैरेलल कनेक्शन में अगर इनको लगाते तो 40 वॉट का ज्यादा उजाला करता और 10 वॉट का कम उजाला करता, समझ में। लेकिन सीरीज में जब लगा दिए तो 10 वॉट का ज्यादा उजाला करेगा और 40 वॉट का कम उजाला करेगा। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट ये क्वेश्चन करिए। Six similar bulbs are connected and shown in the figure with a DC source, ठीक है, डीसी सोर्स से ये बेसिकली क्या है, कनेक्ट किए है, of EMF E and zero internal resistance, EMF E से सर, ठीक है। The ratio of power consumption by the bulb in first, all are glowing, इसमें पहले में सब ग्लो कर रहे हैं, तो पावर कंजम्पशन कितना होगा, पावर कंजम्पशन जो होगा ना, पावर आउट जो होगा वो सीधा मैं आई स्क्वायर आर लिख रहा हूं। अब मुझे पहले बताओ, मुझे आई स्क्वायर आर में आर, आई स्क्वायर आर नहीं, ऐसा करते हैं वी स्क्वायर बाई आर ले लेते हैं, क्योंकि यहां पे हमको वी दे रखा है, तो power out is equal to V square by R equivalent लिख लो। आर इक्विवेलेंट इनका क्या आएगा, ये देखो, ये आर, ये R two R, two R, two R, समझ में, two R, two R, two R parallel में, तो बताओ आपका कितना हो जाएगा। अरे देख रहे हो ना, ये, ये आर और आर किसमें बोल सकता हूं मैं, बोलो, या फिर ऐसा कर लो, चलो ये मान लो ये एक वायर जोड़ रखा है इन्होंने, तो ऐसा करो कि ये आर है, ये आर है, ये आर है, ये तीनों आर किसमें पैरेलल में, ये तीनों पैरेलल में, तो तीनों का कितना हो जाएगा आर बाई थ्री, इन तीनों का कितना आर बाई थ्री, और इनका कितना हो जाएगा आपस में टू आर बाई थ्री। तो कहने की बात यह है कि ये हो जाएगा V square upon two R by three. R equivalent पहले केस में, ये पहले केस की बात है, ये पहले केस में आर इक्विवेलेंट कितना होगा, टू आर बाई थ्री होगा पहले केस में, समझ, जिसमें सब बल्ब जल रहे हैं, सारे बल्ब जल रहे हैं, उस केस में क्या होगा R equivalent two R by three. तो पी आउट कितना होगा three V square upon two R. V कितना दे रखा है, ई दे रखा है, तो इसलिए इसको और भी अच्छे से लिख दें three E square upon two R. Second case में क्या है, सेकंड केस में, सॉरी सेकंड केस में क्या है, in the situation When two from one section, two from A section, A section से दो ग्लो कर रहे हैं, मान लो कि ये ग्लो कर रहा है और ये ग्लो कर रहा है, और ये ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब इसकी सर्किट लूज हो गई है। समझ में आ रही है? अब इसका मतलब one from the section B, अब जो सेक्शन बी से जो ग्लो कर रहा है वो एक ग्लो कर रहा है, समझ में आई, एक ग्लो कर रहा है सेक्शन बी से। तो इसका मतलब अब मेरे को एक बात बताओ, इसकी अगर सर्किट लूज हो गई तो यहाँ से कोई करंट नहीं जाएगा। एक ग्लो कर रहा है तो कोई भी एक ग्लो करा लो, दिक्कत क्या है, कौन सा एक ग्लो कराना है? मान लो कि ये ग्लो कोई भी करा लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तुम्हारी जो मर्जी है वो ग्लो करा लो। मान लो ये ग्लो कर गया और ये ग्लो नहीं कर रहा, ये भी ग्लो नहीं कर रहा। अब बताओ ये दोनों किसमें, पैरेलल में, तो इनका आर इक्विवेलेंट कितना होगा, आर बाई टू, और आर बाई टू के साथ में ये किसमें हो जाएगा, ये सीरीज में चला जाएगा, तो R by two plus R, second case में आर इक्विवेलेंट हो जाएगा थ्री आर बाई टू, और इस केस में अगर पावर आउट देखूँगा तो वो हो जाएगा भाई E square upon R equivalent, जो कि आएगा थ्री आर बाई टू। अब बस आपको पावर आउट फर्स्ट केस और सेकंड केस का क्या करना है, रेशियो देखना है। समझ में आई? ये फर्स्ट केस और ये क्या है, सेकंड केस, इन दोनों का जब रेशियो निकालेंगे, power out in first case and second case का रेशियो देखो, power out in first case upon power out in second case, तो देखो ये कितना हो जाएगा, three E square divided by two R और upon two E square divided by three R, three R ऊपर जाएगा, तो यहाँ से आपका ये नाइन बाई फोर आ जाएगा, मतलब नाइन इज टू फोर आ जाएगा। तो A is the correct option. करके देखना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है भाई, ज़्यादा टफ नहीं है, आप इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। Next, the change, the charge flowing through the resistance R varies with time as, तो भाई साहब चार्ज का जो दे रखा है वो दे रखा है A T minus B T square, where A B are positive constant, the total heat produced in R. बहुत सिंपल है, आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आई की वैल्यू हो जाएगी डी क्यू बाई, आई की वैल्यू हो जाएगी D Q by D T, जिसकी वैल्यू आएगी A minus two B T. अब ये देखो, तो अब हीट प्रोड्यूस कितनी होगी, हीट प्रोड्यूस होगी I square R D T, I square R D T. तो आई स्क्वायर, इसका स्क्वायर करो, A minus two B T का स्क्वायर इंटू आर और डी टी। अब इंटीग्रेशन की लिमिट कहाँ से लगाएँ, इंटीग्रेशन की लिमिट लगानी पड़ेगी t is equal to zero से उस टाइम तक जिस टाइम में करंट जीरो हो जाए। अब करंट जीरो किस टाइम पे हो रहा है, करंट की वैल्यू जीरो किस टाइम पे हो रही है, उसे जीरो करो भाई। A minus two B T को जीरो के इक्वल रखो तो ये हो जाएगी t is equal to A upon two B. इसलिए जो हाँ तक करंट की वैल्यू जीरो हो जाएगी उसके बाद तो कोई कहानी नहीं रहेगी, उसके बाद तो हीट प्रोड्यूस ही नहीं होगा। हीट प्रोड्यूस कहाँ तक होगा, जब तक करंट फ्लो होगा, जब तक करंट फ्लो होगा तब तक हीट प्रोड्यूस होगा, समझ में आई? इसलिए लिमिट लगाएँगे जीरो से ए अपॉन टू बी तक, सिंपल। अब यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन जो हो जाएगा वो हो जाएगा a minus two B T इसका क्यूब अपॉन थ्री, ठीक है, और अपॉन में आएगा माइनस टू बी, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक, यहाँ पे R B limit is a zero से जीरो से ए अपॉन टू बी तक, ठीक है। तो यहाँ पर ही आ गया minus R upon six B, पहले लिमिट रखो ए अपॉन टू बी रख दो, ए अपॉन टू बी रखेंगे तो ये भाई जीरो हो जाएगा, ए अपॉन टू बी पे कितना हो जाएगा जीरो, तो पहले तो ये जीरो माइनस जीरो रखो, पहले जीरो जैसे ही रखोगे तो ये आएगा ए क्यूब, सिंपल। तो यहाँ से आंसर कितना आएगा, यहाँ से आएगा R A cube upon six B, R A cube upon six B, R A cube upon six B, R A cube upon six B. So this should be the answer, ठीक है। नेक्स्ट, अ फिलामेंट बल्ब, मार्किंग इतनी हो रखी है, मार्किंग इतनी होने का क्या मतलब हुआ भैया, मार्केट से जब तुम खरीद के लाए तो इतना मार्किंग है, इतना मार्किंग है तो सीधा रेजिस्टेंस तो निकाल ही सकते हो। कितना रेजिस्टेंस कैसे निकालते हैं भाई, हंड्रेड का स्क्वायर डिवाइडेड बाई पाँच सौ। वैसे मैंने ऐसे ही निकाल दिया आपकी खुशी के लिए, मुझे नहीं पता क्वेश्चन में क्या पूछा है, ठीक है। तो यहाँ से ये आ गया भाई बीस ओम इसका रेजिस्टेंस आ गया। Is to be used in a 230 volt main supply, 230 volt की मेन सप्लाई में इसको यूज करना है, ठीक है। When a resistance R is connected in series, मतलब कहने की बात यह है ये बल्ब है और इसके अक्रॉस इसके सीरीज में एक रेजिस्टेंस आर लगा दिया है और ये बल्ब का रेजिस्टेंस कितना है बीस ओम, और इस पे मैक्सिमम पोटेंशियल कितना हो सकता है हंड्रेड वोल्ट इस पे मैक्सिमम हो सकता है। अगर इससे ज्यादा हुआ हंड्रेड वोल्ट से इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस तो ये फुक जाएगा, फ्यूज हो जाएगा। समझ में आई? बैटरी कितने की लगा दी है, दो सौ तीस वोल्ट की बैटरी लगा दी है। पूछा क्या है, इट वर्क्स परफेक्टली। अगर ये वर्क परफेक्टली कर रहा है मतलब इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हंड्रेड से कम ही आ रहा है। समझ में आई? It works perfectly and the bulb consumes 500 volt. इसका तो क्लियर मतलब हो गया कि अगर बल्ब 500 वॉट अगर कंज्यूम कर रहा है इसका मतलब क्लियरली उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ रहा है, हंड्रेड वोल्ट आ रहा है। कितना आ रहा है उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, हंड्रेड वोल्ट उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है। पाँच सौ वॉट से अगर कम कंज्यूम करता तो पोटेंशियल डिफरेंस कम आता, समझ में आई? और पाँच सौ वॉट से कम कंज्यूम करता तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कम आता 100 से, समझ में आई? लेकिन 500 वॉट से ज्यादा ये कंज्यूम कर नहीं सकता, क्योंकि जैसे ही इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 100 वॉट से ज्यादा जाएगा, 100 वोल्ट से ज्यादा जाएगा, वैसे ये फ्यूज हो जाएगा। लेकिन ये क्या कह रहा है, परफेक्टली काम कर रहा है और 500 वॉट ये कंज्यूम कर रहा है, इसका मतलब इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस हमें पता लग गया कितना है भाई, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है भाई 100 वोल्ट। आया समझ? अब मुझे एक बात बता कि इसमें करंट कितना जा रहा होगा, इसके अक्रॉस 100 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस है, इसका रेजिस्टेंस कितना है 20, तो इसमें करंट कितना जाएगा 100 डिवाइडेड बाई 20, मतलब ये आ गया 5 एम्पियर। क्या 5 एम्पियर करंट ही इसमें जा रहा होगा? एग्जैक्टली 5 एम्पियर। और इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस प्लस इसके across potential difference is equal to क्या, 230। मतलब अगर मैं 100 plus V two is equal to क्या कर सकता हूं मैं, 230, तो V two is equal to कितना आ गया 130 वोल्ट। अब सिंपली V2 को क्या लिख सकता हूं मैं, V2 को लिख सकता हूं इसमें जाने वाला करंट इंटू रेजिस्टेंस। V2 कितना है 130, I कितना है 5, और इंटू रेजिस्टेंस R निकालना है तो R is equal to 130 divided by 5, तो कितना हो जाएगा 5 दुन्ना छः, समझ में कितना हो गया 5 टू कितना 10 और 3 5 6 कितना 26, तो C is the correct option. ठीक है, इस तरह से आप इसको निकाल सकते थे। ये देखिए ध्यान से, इसमें क्या है, two cities are 150 kilometre apart, electric power sent from one city to another city through copper wires. The fall of potential per kilometre is 8 volt. Fall of potential per kilometre कितना है भाई, 8 वोल्ट। 150 किलोमीटर दूर हैं दो सिटीज, पर किलोमीटर कितना 8 वोल्ट, तो 150 किलोमीटर पे पोटेंशियल में जो ड्रॉप हो जाएगा, यहाँ वी ए है यहाँ वी बी है, तो बोलो वी ए माइनस वी बी कितना हो जाएगा, बोलो 8 इंटू एक सौ पचास, बारह सौ वोल्ट। अब बोलो क्या बोल रहा है, the average resistance per kilometre, तो आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, 0.5 इंटू डेढ़ सौ मतलब 75 ओम। अब पूछा क्या भाई, the power loss in the wire, simple सी बात है भाई, पावर लॉस कितना हो जाएगा बोलो, पावर लॉस निकालना है तो पावर लॉस कितना हो जाएगा, P is equal to V square by R. V कितना है 1200, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाई 75, हम्म, एक सौ चौवालीस zero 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 divided by seventy five, तो ये हो जाएगा आपका कितना आएगा, 3 से ये 25, 3 से ये डिवाइडेड बाई पच्चीस और ये हो जाएगा forty eight hundred multiply by चार, ये आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो, तो ये हो जाएगा आपका nineteen point two kilo watt. Nineteen point two kilo watt is the answer. Simple है भाई, चेक कर लो। आगे, a voltage across a bulb rated, rated मतलब जब भी ये मार्क्ड या रेटेड लिखा हो इसका मतलब यह है कि हंड्रेड वॉट पे चलाओगे तो दो सौ बी-, सॉरी, दो सौ बीस वोल्ट पे चलाओगे तो सौ वॉट ये खाएगा। Drops two point five percent of its rated value, ठीक है भाई। The percentage of rated value by which the power would decrease is, तो क्या है, वोल्टेज टू पॉइंट फाइव परसेंट से क्या हो जाती है भाई साहब, डिक्रीज हो जाती है, तो पावर में डिक्रीमेंट क्या आएगा, तो सिंपल है। पी पहले बताओ मुझे, ध्यान से समझो, रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी होगी, रेजिस्टेंस की वैल्यू साहब इतनी होगी, ठीक है। रेजिस्टेंस क्या रहता है, सेम रहता है, रेजिस्टेंस में कोई चेंज नहीं है। अब अगर मुझे निकालना है कि भाई पावर डिक्रीज क्या होगी, अब देखो पावर इज इक्वल टू क्या होगा, पावर हम लिखते हैं वी स्क्वायर बाई आर, लेकिन रेजिस्टेंस चेंज नहीं होता। अगर तुम वी की वैल्यू चेंज करोगे तो भाई पावर कंजम्पशन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। हम यहां पर सीधा ऐसे लिखेंगे delta P upon P into hundred, resistance में कोई चेंज नहीं आता, तो यहां पे two into delta V upon V into hundred. अब यहां पे आपको जो ड्रॉप दे रखा है वो किसमें दे रखा है, ड्रॉप दे रखा है वोल्टेज में, तो यहां पे ड्रॉप कितना परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट ड्रॉप किसमें आ जाएगा, ड्रॉप आ जाएगा पावर कंजम्पशन में। समझ में आई? तो C should be the correct option. समझ में आई? इस तरह से ये आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन करिए। If the power dissipated in nine ohm resistor of the circuit is thirty six watt, nine ohm में कितना है, थर्टी सिक्स वॉट का पावर कंजम्पशन है, ठीक है। The potential difference across two ohm, potential difference across two ohm बताना है, सिंपल। अब पावर इसमें कितना है भाई, पावर इसमें कंजम्पशन आपका थर्टी सिक्स वॉट है। मुझे एक बात बताइए, V square by R is equal to thirty six watt है, लेकिन किसके लिए ये, नाइन ओम के लिए। तो नाइन ओम के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, मान लो यहां वी है और यहां पे जीरो है, तो कितना है वो, तो V square upon nine is equal to thirty six, तो V is equal to यहां पे सिक्स इंटू थ्री, 18 वोल्ट आ जाएगा। अब 18 वोल्ट यहाँ पे क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस, तो इसके अक्रॉस भी कितना होगा पोटेंशियल डिफरेंस 18 वोल्ट। अब इसके अक्रॉस 18 वोल्ट है, इसके अक्रॉस भी 18 वोल्ट है। पूछा क्या है भाई, potential difference across 2 ohm resistor, तो कितना हो जाएगा बोलो मुझे। हम्म, 2 ओम के अक्रॉस कितना हो जाएगा, 9 और 6, तो ये तो सिंपल है, करंट निकालो भाई, बोलो यहाँ पे कितना हो गया, यहाँ पे 18 वोल्ट और यहाँ पे कितना 0, तो यही हो गया। 9 और 6 का कितना हो गया, nine into six upon nine plus six, fifty four divide by, भाई रुक जा रुक जा रुक जा, हाँ कितना हो गया 18 है ना, तो 9 और 6 का कितना हो जाएगा, पहले तो ये देखो 9 और 6 का हो जाएगा nine into six upon nine plus six, तो 54 डिवाइड बाई 15, तो ये हो जाएगा 3 से कितना बार 18 टाइम्स डिवाइडेड बाई 3 से कितना 5 टाइम्स, इतना वो, आ, इतना रेजिस्टेंस हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा आर इक्वलेंट। अब मुझे बताओ इन दोनों का आर इक्वलेंट आ गया आपका कितना 18 बाई 5, तो यहाँ से करंट कितना जा रहा होगा इनमें बोलो, इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 18 वोल्ट, तो करंट की वैल्यू हो जाएगी 18 डिवाइडेड बाई आर इक्वलेंट जो कि क्या है 18 बाई 5, तो ये हो जाएगी 5 एम्पियर। अब ये 5 एम्पियर करंट यहाँ से ट्रेवल कर रहा होगा, 5 एम्पियर नेट करंट है, 5 एम्पियर, 5 एम्पियर। अब सोचो 5 एम्पियर इसमें जाएगा तो कितना हो जाएगा, 5 इंटू टू, दस वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा अक्रॉस 2 ओम। समझ में आ रही है? तो 10 ओम पोटेंशियल डिफरेंस 2 ओम के अक्रॉस हो जाएगा। सिंपल है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप ट्राई तो करो पहले। अब देखो नेक्स्ट इज ये वाला देखिए, electric kettle takes 4 ampere current at 220 volt, how much time will it take to boil 1 KG of water from temperature 20 degree Celsius. पहली बात तो बताओ कितनी हीट चाहिए पानी को, ये क्यू नेट है, ये क्या भाई, ये क्यू नेट है, तो क्यू नेट कितनी चाहिए पानी को कितने से 20 डिग्री से बॉइलिंग तक पहुँचाने के लिए, मतलब 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचाने के लिए। मास कितना है उसका 1000 इंटू स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हम जूल में ले रहे हैं तो 4.2 जूल और मल्टीप्लाई बाय, अ, टेम्परेचर चेंज जो कि 100 माइनस 20, तो आपका ये हो गया, अ, 80, ये हो गया 4200 मल्टीप्लाई बाय 80, तो ये हो गया आपका 0 0 0 इतना इतना जूल। अब बात बताओ मुझे, इलेक्ट्रिक केटल को 4 एम्पियर करंट है और पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? 220 वोल्ट। तो बताओ एनर्जी कितना डिलीवर करेगी वो टी टाइम में? पावर कितनी होगी इलेक्ट्रिक केटल की? 220 मल्टीप्लाई बाय मतलब V into I, V into I, V into current, 220 multiply by 4, ये पावर है। तो टी टाइम में कितनी एनर्जी डिलीवर करेगी? एनर्जी इन टाइम टी, तो सिंपली आप 220 मल्टीप्लाई बाय 4 मल्टीप्लाई बाय टाइम और इसको इक्वल कर दो आप 336000 से, समझ में आई? तो सिंपल आपका आंसर आ जाएगा। तो टी इज इक्वल टू कितना आ गया? जल्दी अब कैलकुलेट कर लो भाई। तो टाइम की वैल्यू कितनी आ गई? 336 डिवाइडेड बाई 880, ठीक है। तो अब ये कितना आ जाता है? 0 से 0 गया, ये आ गया 3 3, 8 से कुछ काटा पीटी हो रही है क्या? हाँ हो रही है। तो 8 से हो गया 4200 डिवाइडेड बाई 1100, ठीक है। तो ये हो गया आपका पॉइंट एट, कुछ ऐसा आ गया। और इसमें बस 6 का डिवाइड करना है आपको क्योंकि ये सेकंड्स में आया है। तो टाइम आपका टाइम कितना आ गया? 381.8 सेकेंड्स। अगर इसको डिवाइड कर दूं मैं किससे? 60 से, सॉरी 60 से डिवाइड कर दूं तो 60 से डिवाइड करने के बाद ये मिनट्स में आ जाएगा। तो कितना आ रहा है? 6 पॉइंट समथिंग आएगा, 6.63, this should be the answer. समझ में आई? तो A is the correct option. ये क्वेश्चन करो, the total power dissipated in watt in the given circuit shown, कितना पावर हो जाएगी? ये तो सिंपल है, ये 6 और 3 का कितना 2 और 2 और 4 का कितना 6, तो 6 तो रेजिस्टेंस हो गया और पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 18, तो वी स्क्वायर बाई आर, तो 18 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 6, तो भाई 18 इंटू कितना बच गया ये 3, तो 54 वॉट आ गई। C is the correct option. अरे आर इक्विवेलेंट निकालना है, ये देखो ये दोनों पैरेलल में, उसके साथ ये सीरीज में, 6 और 3 का कितना, 2 हो गया, ठीक है, और 2 प्लस 4 कितना, 6। नाउ ये देखिए 5 ampere fuse wire can withstand maximum power of 1, uh, watt in the circuit. The resistance of the fuse wire is, तो resistance of the fuse wire कितना हो जाएगा भाई, V square by R, नहीं I square R, sorry I square R is equal to 1, तो आई कितना, 5 का square into R is equal to 1, R is equal to 1 by पच्चीस। हमने कुछ गलत तो कर दिया क्या, नहीं, 0.4 ओम, तो आपका ये आंसर आ गया, ठीक है। आगे बढ़ो, ये वाला करो। When 3 identical bulb 60 watt 200 rating connected in series to a 200 volt supply, uh, the power drawn by them will be. अब 3 बल्ब हैं, किसमें लगा दिए, सीरीज में लगा दिए भाई। 60 एक बल्ब है और एक बल्ब ये रहा और एक बल्ब ये रहा, और ये 200 वोल्ट की सप्लाई से लगा दिए, 200 वोल्ट की सप्लाई से ही लगा दिए। नेट पावर ड्रॉन बतानी है, ठीक है ना, पावर नेट कंज्यूम कितनी होगी, मेरे हिसाब से तो 60 आनी चाहिए, लेकिन देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पहली बात तो इसको कितना मिलने वाला है, इसको क्योंकि तीनों इक्वल रेजिस्टेंस के होंगे तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा twenty by three, two hundred by three, ठीक है, और इसके अक्रॉस 200 बाई 3 और इसके अक्रॉस भी कितना, 200 बाई 3। इसका रेजिस्टेंस भी मान लो आर, इसका भी मान लो आर, इसका भी मान लो आर। अब बताओ पावर ड्रोन कितना हो जाएगा, सीधा सीधा कर दो, कुछ नहीं करना भाई। I square R one plus R two plus R three, I square R plus R plus R, और आई की वैल्यू क्या लिखोगे तुम, आई की वैल्यू लिखोगे सीधा, ये कितना है V, V upon three R, समझ में आई? तो वी कितना है 200 अपॉन थ्री आर, और इसका क्या कर दो स्क्वायर और इंटू थ्री आर. अरे तो सेम आ गया, ये क्या चक्कर चल रहा है, हाँ कुछ नहीं है। ये कितना हो गया, ये तो डायरेक्ट भी लिख सकते हैं अपन इसको वी स्क्वायर बाई आर भी कर सकते हैं, V square by R equivalent, V square by R equivalent. तो ये कितना हो गया, वी कितना है 200 और आर इक्वलेंट कितना है भाई थ्री आर, समझ में आई? तो बस आर की वैल्यू निकालनी है, आर की वैल्यू कितनी होगी, आर की वैल्यू होगी आपकी, वो तो मार्किंग पावर से ही आती है, वी स्क्वायर अपॉन सिक्सटी, ठीक है। यहाँ पे 220 नहीं है, सॉरी ये 200 है, 200 ही है, ठीक है। कितना है 200 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना अरे भाई बोलो, अरे ये मिटा दिया क्या? ये कितना है, ये 200 इसका आर है, हाँ ये कितना 60, तो बस यहाँ रख दो, कितना हो जाएगा भाई 200 डिवाइडेड बाई 3 और ये 200 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 60, 200 से एक 200 गई, ये 60 डिवाइडेड बाई 600, ये 0 पॉइंट, ऐ, गड़बड़ हो गई, कुछ तो गड़बड़ हो गई भाई, क्या गड़बड़ हो गई, क्या गड़बड़ हो गई, वैसे क्या गड़बड़ हो गई, 60 वॉट आनी चाहिए ना आंसर, वी स्क्वायर है, सॉरी यहाँ पे हम गड़बड़ कर गए, ये देख यहाँ पे स्क्वायर है, ये 200 का क्या है भाई, स्क्वायर है, तो बस 200 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई थ्री आर, अब देख 200 का स्क्वायर लास्ट में आते आते ना मेरा दिमाग काम करना बंद कर जाता है, इंटू थ्री आर, आर की वैल्यू कितनी है, वो है 200 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 60, तो ये आपकी आ गई कितनी, 20 वॉट आ गई, 20 वॉट आई है, ठीक है। तो this should be the answer. V square by R equivalent, R equivalent कितना है, थ्री आर, ठीक है। अब आपका आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर की वैल्यू हो जाएगी, एक रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी, 200 डिवाइड 200 का स्क्वायर डिवाइड बाई 60, तो then you can get the value as 220 watt, 20 watt is the value. Okay now अब मैं थोड़ा सा रेस्ट ले लेता हूँ, क्योंकि तुम्हें भी पता है मेरा दिमाग अभी थोड़ा सा काम नहीं कर रहा। चार पांच क्वेश्चंस रह गए, 78 स्लाइड पे पहुंच गए, 84 स्लाइड पे पहुंचना है बस, समझ रहे हो ना। तो कितना बचे हैं आप, बस कुछ नहीं है बचे, चार पांच क्वेश्चंस बचे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं बचे, ठीक है। एमीटर पे बेस्ड बचे हैं, आ, मीटर ब्रिज पे बेस्ड बचे हैं क्वेश्चंस। ये एक क्वेश्चन लास्ट है, इसके बाद मीटर ब्रिज के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो मुझे बस पाँच मिनट का ब्रेक दो जिससे कि मेरा दिमाग रिफ्रेश हो सके, ठीक है। पाँच मिनट का ओनली ब्रेक है। ओके गाइज।
हाय गाइस, सो शुरू कर रहा हूँ मैं और ये ख़त्म करते हैं, बस पाँच छः मिनट और लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा, ठीक है। तो देखिए कहानी एक बार मैं क्रॉस चेक कर लूँ क्या आवाज़ आ रही है क्या। हेलो, तो देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब देखिए, an electric kettle has two heating coils. When one of the heating coil is connected to an AC source, then the water in the kettle boils in 10 minutes. ठीक है, when the other heating coil is used तो उसमें 40 मिनट लगता है। If both the coils are connected in parallel, the time taken by the same quantity of water to boil. Simple है भाई, ज़्यादा टाइम नहीं लगना है। मतलब हीट जो लेगा, हीट बॉयल होने में वो तो मान लो एच लग रही है। अब जब एक कॉइल यूज कर रहे हैं तो एक कॉइल का रेजिस्टेंस मान लो आर वन और दूसरी कॉइल का रेजिस्टेंस मान लो are to. तो चालीस दस मिनट कब लग रहा है? जब पहले कॉइल को यूज करते हैं, ठीक है। One of the coils is used and connected to AC source. तो पोटेंशियल डिफरेंस तो देखो हमारे घरों में सेम होता है 220 वोल्ट, तो उसको V is equal to हमारा कितना होता है 220 वोल्ट, उसका तो टेंशन है ही नहीं। V square by R one into time लग रहा है आपका कितना, 10 मिनट्स, ठीक है भाई। और सेम हीट बॉईल करने में और रेजिस्टेंस है मान ले are to, time लग रहा है आपका 40 मिनट। और जब दोनों को पैरेलल में लगा दिया तो भाई V square upon R equivalent time लगेगा मान ले टी, तो टी निकालना है तो सिंपल है, ये देख एच इज इक्वल टू, इसे लिख सकता हूं मैं V square one upon R equivalent और इनटू टाइम। अब मुझे बता H is equal to V square, अगर पैरेलल में कनेक्ट कर रहे हैं तो आप बताइए मुझे वन अपॉन आर इक्वलेंट को मैं क्या लिख सकता हूँ, one upon R one plus one upon R two और इनटू टी। अब यहाँ पे आप खुद ही देखो V square by R one की वैल्यू कितनी होगी, एच बाई दस, तो V square by R one की वैल्यू हो गई एच बाई दस, और V square by R two की वैल्यू कितनी हो गई एच बाई फोर्टी, तो ये हो गई भाई एच बाई फोर्टी और मल्टीप्लाई बाय टाइम टी और इज इक्वल टू एच। देखो एच से एच कट गया और जो टाइम की वैल्यू आ गई आपकी वो आ गई आपकी कितनी, forty multiply by ten upon forty plus ten, तो आपका ये हो गया फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाई फिफ्टी, तो ये आ गया आपका एट मिनट्स। तो eight minutes should be the answer, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, नेक्स्ट को अभी स्किप करते हैं, इसको देखो। The metre bridge is shown in balance position, P और क्यू का रेशियो। पहले मीटर ब्रिज के एक खास बात बता देता हूं जो मैंने शॉर्ट नोट्स में अभी कराई है। तो देखो शॉर्ट नोट्स में आपको मीटर ब्रिज के बारे में क्या कराया है वो आप देखें। मीटर ब्रिज के बारे में ये लास्ट में ये स्लाइड थी मीटर ब्रिज के बारे में कि सबसे पहली बात तो ये जो रेजिस्टेंस आर वन और आर टू लगा होता है, इस आर वन और आर टू का रेशियो जो होता है R one upon R two, वो यहाँ पे लेंथ एल वन नल पॉइंट यहाँ पे पी पे मिल रहा है तो L one upon L two के इक्वल होता है। तो ये हमेशा याद रखना कि R one upon R two is equal to L one upon L two, ठीक है। अब दूसरी चीज मैं आपको एक चीज और समझाऊंगा, वो नीचे क्वेश्चन के टाइम पे ही समझा देता हूं। मैं आपको एक चीज बताऊंगा, ये देखो इसी के टाइम पे एक चीज समझा देता हूं, वो क्या है वो समझो। मान लो आपका एक दे रखा है आपका क्या, व्हीट स्टोन ब्रिज। देखो व्हीट स्टोन ब्रिज दे रखा है, ये मान लो व्हीट स्टोन ब्रिज है एक्चुअल में, ऐसे मान लो कुछ यहां पे, ये मान लो आपका व्हीट स्टोन ब्रिज दे रखा है, ये मान लो आर वन है और ये मान लो आपका आर टू है और ये मान लो आपका आर थ्री है और ये मान लो आपका आर फोर है, और यहां पे लगा हुआ है आपका कुछ गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है जी, और यहां लगा हुआ है आपका बैटरी। तो पहले मुझे एक बात बताओ, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज मतलब गैल्वेनोमीटर का, गैल्वेनोमीटर में से करंट जीरो जाए उसकी कंडीशन क्या है, आमने सामने के रजिस्टर्स का क्रॉस मल्टीप्लाई क्या होना चाहिए, इक्वल। तो R one multiply by R four should be equal to R three या R two multiply by R three होना चाहिए ना। अब मैं ये कह रहा हूं कि ये जो बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है, अगर इसमें एक काम कर दूं मैं, क्या कि अगर बैटरी को गैल्वेनोमीटर से और गैल्वेनोमीटर को बैटरी से स्विच कर दूं, मतलब इन दोनों पॉइंट्स के बीच में गैल्वेनोमीटर लगा दूं, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में मैं बैटरी लगा दूं, तो देखो क्या चेंजेस आते हैं, उसको समझो। अगर मैंने ऐसे कर दिया कुछ, यहां पे क्या लगाया आपका आर वन, यहां पे क्या लगाया आपका आर थ्री, यहां पे क्या लगाया आपका are to, यहां पे क्या लगाया आपका आर फोर। अगर बैटरी को यहां लगा दिया, ठीक है, और गैल्वेनोमीटर को यहां लगा दिया, तो पहले मुझे बताओ क्या यहां पे नल डिफ्लेक्शन आएगा या नहीं आएगा? पहले मुझे बताइए क्या यहां पर नल डिफ्लेक्शन आएगा या नहीं आएगा? तो नल डिफ्लेक्शन के लिए इसका इसका मल्टीप्लाई, इसका इसका मल्टीप्लाई क्या होना चाहिए? इक्वल होना चाहिए। क्या इक्वल है? यस होगा, क्योंकि पहले भी R one R four is equal to R two R three. मतलब कहने की बात यह कि अगर बैटरी को गैल्वेनोमीटर से रिप्लेस कर दिया जाए तो भाई साहब आपका किस में कोई चेंज नहीं आएगा, आपका नल डिफ्लेक्शन में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर पहले बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज था तो बाद में भी बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज ही होगा। समझ में आई? तो बैलेंसिंग भाई आपकी होनी ही होनी है, कोई मसले वाली बात नहीं है कि बैलेंसिंग में कोई प्रॉब्लम आपकी नहीं होगी। समझ में आई? पहला पॉइंट तो आप ये समझ लो कि इसमें कोई बैलेंसिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बैलेंस्ड ये होगा। अब बात समझो यहां पर इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है तो भाई क्या कह रहा है, we now interchange position of galvanometer and cell, cell मतलब पोजीशन गैल्वेनोमीटर और बैटरी की हम चेंज कर देते हैं। Will the bridge work? हाँ भाई वर्क करेगा, यस वर्क करेगा। What will be the balancing conditions? Balancing conditions भी सेम ही होंगी। कैसे भाई? ये देखो ध्यान से, ये मान लो क्या था, मान लो यहां पे जो आएगा वो लेमडा इंटू एल वन आएगा और यहां पे क्या आएगा, लेमडा इंटू एल टू आएगा। बैलेंसिंग कंडीशन सेम होती हैं, मतलब ये देखो इसका और इसका मल्टीप्लाई, इसका और इसका मल्टीप्लाई पहले क्या था, सेम था, और अभी भी सेम कंडीशन ही वैलिड होंगी। मतलब P इंटू, ध्यान से सुनो, मतलब P into lambda into L two should be equal to Q into lambda into L one, ये वैलिड होगा पहले जैसा ही। मतलब P upon Q is equal to L one by L two valid होगा। मतलब जो कंडीशंस आपकी इंटरचेंज से पहले थी वही कंडीशन इंटरचेंज के बाद होंगी बैलेंसिंग के लिए। So there is no issue, इसलिए P upon Q is equal to क्या होगा, R one upon, sorry L one upon L two. There is no change at all. आप समझ, लेमडा क्या है, lambda is the resistance of unit length. L one length का resistance lambda into L one हो जाएगा, एल टू लेंथ का resistance lambda into L two हो जाएगा। समझ में आई? तो देयर इज नो चेंज, मतलब बैलेंस वर्क करेगा ब्रिज, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज होगा, और दूसरी बात बैलेंस कंडीशन सेम रहेंगी। समझ में आई?
The resistance in two arms, resistance दो आर्म्स में दे रखे हैं, पांच और आर, ठीक है, respectively. When the resistance R is shunted with an equal resistance R, मतलब भाई when resistance R क्या कर दिया, शंट कर दिया है इक्वल रेजिस्टेंस R से, ठीक है। New balancing point is 1.6 L1, 1.6 L1 new क्या है भाई आपका बैलेंसिंग पॉइंट है 1 पॉइंट, तो इसका मतलब शंट करने का मतलब ये हुआ कि इसमें एक और पैरेलल में आर लगा दिया है, समझ में आई। पहले ही कंडीशन को देखते हैं, पहली कंडीशन क्या होगी, फाइव अपॉन, मैंने आपको अभी भी बताया था क्या, R one upon R two is equal to L one upon L two होता है, ये बताया था नहीं बताया था। ये आपकी मीटर ब्रिज की बैलेंसिंग कंडीशन होती है। पहले क्या था, पहले था पांच divided by R is equal to कितना, L one divided by L two की वैल्यू कितनी थी, हंड्रेड माइनस एल वन, समझ में आई। दूसरे, ये तो पहले केस में हो गया, ये तो पहली कंडीशन होगी, पहला इक्वेशन, ठीक है। दूसरा इक्वेशन बनेगा five upon R by two, R by two क्यों हो जाएगा, क्योंकि भाई आर आर कितना हो जाएगा, आर बाई टू, क्योंकि पैरेलल में, समझ में आ रही है। इज इक्वल टू भाई आपका हो जाएगा one point six L one upon hundred minus one point six L one, one point six L one. ये हो गई आपकी दूसरी कंडीशन। तो आपको आर की वैल्यू चाहिए, तो कैसे निकालें भाई, आम, आप कैसे निकाल सकते हैं, तो आ, ऐसा करो एल वन की वैल्यू यहाँ से निकाल के यहाँ पे रखेंगे, थोड़ा सा टफ हो जाएगा, हम्म, नहीं करना तो पड़ेगा, आप कुछ भी नहीं कर सकते। यहाँ से ऐसा करो फाइव बाई आर की वैल्यू यहाँ पे रख दो, पहले फाइव बाई आर की वैल्यू रखोगे तो two upon L one upon hundred minus L one, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ से आपका एल वन से तो एक एल वन कट जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 200 और minus three point two L one is equal to one sixty minus one point six L one. अब इसे इधर पहुंचाओ, इसे इधर, तो इधर होगा चालीस is equal to one point six L one. यहाँ से एल वन की वैल्यू आ गई forty divided by one point six, तो ये हो गया पच्चीस। तो एल वन की वैल्यू पच्चीस आ गई। तो बस यहाँ से कितना हो जाएगा ये, यहाँ से कलर चेंज कर लेते हैं जिससे कि five upon R is equal to पच्चीस अपॉन हंड्रेड माइनस पच्चीस, हंड्रेड माइनस पच्चीस, तो ये हो गया वन बाई थ्री। तो भाई आर की वैल्यू यहाँ से आ गई पाँच इंटू तीन कितना, पंद्रह ओम। तो B is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये सॉल्व करो।
इसमें कुछ नहीं है। A meter bridge a balancing from left end, balance left end से कर रहा है। Standard resistance 1 ohm is right gap found 20। सीधी बात है, आपको अननोन रेजिस्टेंस लेफ्ट में लगा हुआ है, तो R one upon R two is equal to L one upon L two करना है। तो भाई is in the right gap is found 20, तो लेफ्ट एंड से भाई ऐसी कहानी है, ये लगा हुआ है आर वन, ये लगा हुआ है आर टू, आर टू लगा हुआ है जो कि कितना दे रखा है आपको 1 ओम राइट गैप में। आर वन आपको पूछा है, यहाँ पे गैल्वेनोमीटर, ठीक है, और यहाँ से आपको किधर से, लेफ्ट गैप से 20 सेंटीमीटर, कहाँ से, left end, length, balancing length from left end when standard resistance 1 ohm is in right gap is found 20 centimeter। ये 20 तो ये कितना 80 सेंटीमीटर। तो सीधी बात है आर वन की वैल्यू निकालनी है, R one upon one is equal to twenty by कितना 80, ये हो गया वन बाई फोर, तो ये हो गया 0.25 ओम। तो simple A is the correct option, not a big deal. Next is shown in the figure adjacent setup null deflection हो रखा है, the unknown resistance R. Simple कितना करेंगे, 55 divided by R is equal to 20 by कितना 80, तो सिंपल वन बाई फोर, आर की वैल्यू कितनी आ गई भाई 55 मल्टीप्लाई बाय फोर, पाँच चौक बीस, दो सौ बीस ओम। तो सिंपल ये बी। अब देखो एक क्वेश्चन रह गया है ना, एक क्वेश्चन अपना ये रह गया, इसमें भाई दिमाग ज़्यादा मत लगाओ, तो आप तुम खुद कर लेना इसको। देखो 10 ओम का रेजिस्टेंस दे रखा है, उसकी इनिशियल लेंथ दे रखी है 100 सेंटीमीटर। 10 ओम की कितनी दे रखी है 100 सेंटीमीटर, मीटर में देखें तो 1 मीटर, तो 1 ओम की कितनी हो जाएगी वन बाई टेन, बोले तो one ten raise to minus one metre, इतनी लेंथ हो जाएगी। अब ये कह रहा है कि if the length of the resistance wire 1.5 metre, अगर लेंथ तुमने रेजिस्टेंस वायर की चेंज की है, रेजिस्टेंस वायर की लेंथ चेंज कर दोगे लेकिन यूनिट लेंथ का रेजिस्टेंस थोड़ा ना चेंज हो जाएगा, समझ में आ रही है? तो आप ये बात समझने की कोशिश करें कि 1 ओम का जो लेंथ होगा वो तो उतना ही रहेगा, समझ में आई? तो इसमें थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन A is the correct option given by the NEET, ठीक है। ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं है, सिंपल क्वेश्चंस आएंगे। इस तरह से हम अपने 85 स्लाइड्स कंप्लीट करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को इससे पूरा फायदा मिलेगा। 90% प्रोबेबिलिटी है आपके, 90% से ऊपर प्रोबेबिलिटी कि हमारे इन्हीं नोट से क्वेश्चन आपका CurrentElectricity में पूछ लिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं magnetism. So guys I hope आप लोग रेडी हैं नेक्स्ट मैग्नेटिज्म पढ़ने के लिए मेरे से, ठीक है। सो गाइज चलो see you in the next video magnetism, ठीक है। So thank you so much, I am down.